Hello everyone, this is Rahul Vishwakarma and I am back again with another video. So इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं साइंस Information Technology यानी कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का। ऑलराइट, तो ये जो चैप्टर मैं करा रहा हूँ ये है आपका कॉमर्स और साइंस। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर क्या ये कॉमर्स के लिए है या, या फिर सिर्फ साइंस के लिए। तो ये जो चैप्टर मैं कराने वाला हूँ Advance Web Designing, ये कॉमन है साइंस और कॉमर्स दोनों के लिए। ऑलराइट गाइस, तो ये एक चैप्टर कॉमन है तो दोनों के लिए ये चैप्टर अगर आप देखोगे तो बेनिफिशियल होगा। तो हम पूरा का पूरा चैप्टर प्रैक्टिकली जाएंगे क्योंकि ये Advance Web Designing है, यानी कि इसमें सारे HTML के टैग्स पढ़ने वाले हैं। Alright guys, so please confirm in chat box कि मेरा आवाज़ प्रॉपरली आ रहा है आपको। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना chapter web advance web designing का। सर थोड़ा प्रोग्रामिंग भी सिखा देना। यस, मैं ऐसा सिखाऊंगा कि सारे प्रोग्राम्स आप खुद से ही कर लोगे। ओके, तो फिर से मैं आपको बता दूं ये चैप्टर जो है कॉमन है, आपका साइंस हो या फिर कॉमर्स हो। ऑलराइट, तो चलिए शुरू करते हैं। यस, थोड़ा थोड़ा धूप आवाज आ रही है। Okay, proper voice. Okay guys, तो मतलब अब आवाज एकदम सही आ रही है, अपना एकदम जो स्टेज है एकदम सज चुका है। तो हम स्टार्ट करते हैं। Light, camera and action. Alright, so what is advance web designing? आपने 11th standard में इसका एक छोटा भाई पढ़ा रहेगा, छोटा वर्जन पढ़ा रहेगा, राइट। उसके अंदर आपने HTML, JavaScript ये दोनों मिला के पढ़ा रहेगा। उसके अंदर आपने Forms पढ़ा रहेगा, राइट। Forms, Forms क्या, उसमें Forms के अंदर आपने input box, check box, radio and all जो इनपुट टाइप के अलग अलग टाइप्स है, राइट। इसमें हम थोड़ा एडवांस, इसका नाम ही एडवांस, यानी कि इसके अंदर हम Advance Web Designing पढ़ने वाले हैं और वन शॉट में पूरा का पूरा ये जो चैप्टर है वो मैं खत्म करने वाला हूँ। आपके सारे डाउट्स इस चैप्टर के क्लियर हो जाएंगे और आपको कुछ भी ऐसा नहीं होगा कि समझ में नहीं आएगा। और ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर जो है वेब डिज़ाइनिंग, ये मैं इस फील्ड में हूँ, मैं इसी फील्ड में काम भी करता हूँ। मेरा जो जॉब है वही है, मैं 8 से 9 घंटे रोज का सिर्फ HTML, CSS, JavaScript पे बिताता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो अगर आपको HTML, CSS and JavaScript आता रहेगा तो आप अर्निंग भी कर सकते हो। सोचो ये चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सर जावा से डर लगता है। जावा नहीं गाइस, जावा एंड जावास्क्रिप्ट अलग चीज़ है। जावा एक अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और जावास्क्रिप्ट एक अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ओके, तो जावास्क्रिप्ट में भी टेंशन नहीं लेना, उसमें भी मैं आपको बता दूंगा, वो सारी चीज़ें क्लियर होंगी। सारे चैप्टर्स में क्लियर करने वाला हूँ। सर एट्रीब्यूट्स लर्न नहीं होते हैं, एट्रीब्यूट्स लर्न नहीं किया जाता है, एट्रीब्यूट्स प्रैक्टिस किया जाता है या एट्रीब्यूट्स के नाम से उसको याद रखा जाता है। ऑलराइट, तो स्टार्ट करते हैं। पहला तो देखोगे तो Advance Web Designing आपने पढ़ा रहेगा, कहाँ पे? Advance Web Designing ऑलरेडी आपने पढ़ा रहेगा इलेवेंथ स्टैंडर्ड में, जिसमें आपने पहली चीज़ तो पढ़ी रहेगी वो है HTML। Okay, HTML का जो फुल फॉर्म है वो क्या है? Hyper text markup language. ये आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है, तो याद रखना HTML का फुल फॉर्म है hyper text markup language. Alright, तो HTML का यूज़ क्या होता है? HTML का यूज़ होता है आपका वेबसाइट का स्ट्रक्चर बनाने के लिए। फॉर एग्जाम्पल HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट में क्या-क्या फ़र्क है? तो HTML और CSS और जावास्क्रिप्ट में ये फ़र्क है कि सपोज करो आपका जो बॉडी है, ओके, वो एक वेबसाइट है। ऑलराइट, अब जो आपका जो स्केलेटन है यानी कि जो हड्डियां हैं वो क्या है, आपके बॉडी का एक स्ट्रक्चर बना के रखती है, राइट। आपकी हड्डियां ना होंगी तो आपका स्ट्रक्चर बॉडी, आप खड़े नहीं हो पाओगे, आप हाथ हिला नहीं पाओगे, राइट। तो आपका जो स्ट्रक्चर है वो किसके ऊपर टिका हुआ है? आपके हड्डियों के ऊपर, आपके बोन्स के ऊपर। तो वो हो, यहाँ पे HTML का जो वेबसाइट बनाते हैं तो HTML भी क्या होता है, वेबसाइट का एक स्ट्रक्चर होता है, बोन होता है, जो वेबसाइट के स्ट्रक्चर को मेंटेन करता है। ऑलराइट, तो HTML का यूज होता है आपके वेबसाइट को स्ट्रक्चर्ड करने के लिए, उसको क्या करने के लिए, आपको वेबसाइट को बोन्स देने के लिए आप। ऑलराइट, उसके बाद आता है आपका CSS। CSS का काम होता है आपको, जैसे कि आप एकदम ब्यूटीफुल दिखते हो, हैंडसम दिखते हो, राइट, वैसे ही CSS भी क्या करता है, वेबसाइट को ब्यूटीफुल या हैंडसम बनाने के लिए, यानी कि वेबसाइट में कलर भरना हो या वेबसाइट को और भी ब्यूटीफुल बनाना हो अलग अलग वे से, तो CSS काम आता है। उसके बाद जावास्क्रिप्ट का काम क्या है? जावास्क्रिप्ट का काम यह है कि जैसे आप हाथ हिला रहे हो, चल रहे हो, बोल रहे हो, तो ये सब क्या है, एक्शंस है, ये सारे क्या इवेंट्स है, एक्शंस है जो आप कर पा रहे हो। तो जो वेबसाइट होती है उसके अंदर भी जावास्क्रिप्ट का काम वही होता है, वेबसाइट को लाइव बनाना, यानी कि आप किसी बटन पे क्लिक करोगे तो कुछ होता है, राइट। आप किसी के टेक्स्ट पे क्लिक कर रहे हो तो एक जगह से दूसरे वेब, वेब पेज पे जाता है। तो ये सब काम कौन करता है? आपका जावास्क्रिप्ट करता है। HTML और CSS के थ्रू ये नहीं हो सकता है। यानी कि वेबसाइट में जान डालने का काम करता है आपका जावास्क्रिप्ट। आपके वेबसाइट किसी बटन पे क्लिक करना है, उस पर कुछ होना चाहिए क्लिक करने के बाद, तो वहां पे आता है आपका जावास्क्रिप्ट। तो गाइस कॉमर्स के लिए आई थिंक जावास्क्रिप्ट चैप्टर नहीं है। ऑलराइट, ये जो चैप्टर है Advance Web Designing, इसके अंदर क्या क्या है मैं बता देता हूँ। इसके अंदर आपको पढ़ना पड़ेगा HTML के कुछ एडवांस फॉर्म के टैग्स, कुछ एडवांस टैग्स भी पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे CSS, ओके, और CSS के बाद हम पढ़ेंगे वेब होस्टिंग। ऑलराइट, ये पूरा कंप्लीट पैकेज है, यानी कि अगर आपको वेबसाइट बनाना है तो आपको एक होस्टिंग की जरूरत पड़ेगी, CSS की जरूरत पड़ेगी, उसके बाद HTML की जरूरत। अगर इतना आता है तो आप किसी की भी वेबसाइट एटलीस्ट बना सकते हो।
सर मुझे पाइथन सीखना है after twelfth. Yes, after twelfth आप बस कनेक्टेड रहिए, सब कुछ सिखाऊंगा। फिलहाल हम लोग फोकस करते हैं यहाँ पे इस चैप्टर पे। तो आपने समझ लिया कि यहाँ पे जो Advance Web Designing है वो पूरा पैकेज क्या है। तो हमने समझ लिया कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप यानी कि HTML का काम क्या होता है, राइट। ऑलराइट, तो HTML का अलग अलग वर्जन है। जैसे आपके मोबाइल के अलग अलग वर्जन आते हैं। क्यों अलग अलग मोबाइल के वर्जन आते हैं? क्योंकि आपका जो मोबाइल का क्या होता है, अलग अलग वर्जन इसलिए निकाला जाता है क्योंकि उसमें अलग अलग फीचर्स ऐड किया जाता है। जब मोबाइल में और भी फीचर्स ऐड किया तो उसका नया वर्जन निकाल दिया जाता है, राइट। सैमसंग गैलेक्सी 5, 6, 7, उसमें हर एक हर एक वर्जन में नए नए फीचर्स ऐड होते हैं। वैसे ही HTML के भी अलग अलग वर्जन है। जो लास्ट और स्टेबल वर्जन है HTML का वो है HTML5। आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि HTML का करंट वर्जन क्या है, तो आप बोलोगे HTML5। ये आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आएगा। ऑलराइट, और HTML5 क्या सपोर्ट करता है? मोबाइल टेक्नोलॉजी, यानी कि अगर आपने वेबसाइट को बनाया है सिर्फ अपने डेस्कटॉप के लिए तो वेबसाइट क्या होगा, फिर भी सपोर्ट करेगा आपका मोबाइल, क्योंकि मोबाइल में आपका वेबसाइट अलग दिखना चाहिए, क्योंकि मोबाइल की स्क्रीन क्या होती है, छोटी होती है, तो उसके हिसाब से आपका जो वेबसाइट है वो एडजस्ट होना चाहिए, यानी कि आपकी वेबसाइट रिस्पॉन्सिव होना चाहिए एज पर डिवाइस, डिवाइस के हिसाब से रिस्पॉन्स करना चाहिए और उसका look and look and feel भी चेंज होना चाहिए। तो ये फीचर्स कहाँ पे आपको मिलता है, HTML5 के अंदर, राइट। और HTML5 mostly कौन कौन से ब्राउजर सपोर्ट करते हैं, तो जितने भी मोस्टली ब्राउजर्स है आज के नए वाले सारे सपोर्ट करते हैं, यानी कि Google Chrome, Mozilla Firefox, फिर Microsoft Edge, Safari, Opera, okay, ये सारे ब्राउजर्स आपको सपोर्ट मिलता है किसका, HTML5 का। तो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कोई भी एक ब्राउजर या फिर ये सारे ब्राउजर आपको एग्जाम में कभी कभी पूछ सकता है। तो ये सारे फिलिंग द ब्लैंक्स में आ सकते हैं आपको, या मल्टीपल चॉइस में भी आ सकते हैं। कितने दिन में साइंस IT का बुक कंप्लीट हो करोगे? आपके एग्जाम के पहले तक सब कुछ खत्म कर दूंगा मैं। उसके बाद आता है H T forms in HTML5। Already already आपने पढ़ा रहेगा forms in HTML5। HTML के Forms पढ़े रहेंगे जिसके अंदर हम लोग क्या क्या बनाते हैं, थे रेडियो बटन बना सकते थे, check box, submit button, reset button, select, text area, ये सारी चीज़ें हम लोग बनाते थे, राइट। बट यहाँ पे थोड़े एडवांस Forms पढ़ने वाले हैं, थोड़े एडवांस फॉर्म के कंपोनेंट्स पढ़ने वाले हैं, ऑलराइट। तो ये भी एग्जाम में आता है कि Forms क्या करता है, Forms का यूज़ क्या है पहले बताओ। Forms का यूज़ आप रोज करते हो, आपने कभी Facebook यूज़ किया, Instagram यूज़ किया, तो वहाँ पे क्या होता है, पहले Facebook या Instagram यूज़ करने के पहले आपको क्या करना पड़ता है, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, या फिर आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया तो आपको क्या करना पड़ता है, लॉगिन करना पड़ता है। अब यहाँ पे लॉगिन करने के लिए आपको एक फॉर्म दिया जाता है जहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, यूजर नेम पासवर्ड भरना पड़ेगा। तो तो इनडायरेक्टली फॉर्म क्या कर रहा है, आपका डेटा कलेक्ट करता है, राइट।
जैसे गूगल Forms आते हैं तो वो भी क्या करता है, आपका डेटा कलेक्ट कर, करता है। वहाँ पे आप अपना नेम, आपके रोल नंबर या जो भी इंफॉर्मेशन वहाँ पे दिया रहता है आप उसको भरते हो, राइट। तो Forms का यूज कभी कभी पूछते हैं कि Forms क्या करता है, तो Forms जो होता है यूजर का डेटा कलेक्ट करता है, right. These controls are used to collect different kind of user inputs such as contact details like name, address, single or multiple option from group option, as well as clearing and submitting data. तो ये जो होते हैं, ये जो कंट्रोल्स होते हैं Forms के, क्या होते हैं, कंट्रोल्स होते हैं। तो इनका काम क्या होता है, ये करते हैं क्या, collect different kind of user inputs. User के अलग अलग काइंड ऑफ जो डेटा होता है उनका इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, लाइक उनका नेम हो गया, एड्रेस हो गया, सिंगल और मल्टीपल ऑप्शंस, ओके, या मतलब मल्टीपल चॉइस ऑप्शन अगर रहेगा वो भी कलेक्ट करने का काम किसके थ्रू होता है, कंट्रोल्स। किसके, कौन से कंट्रोल, फॉर्म के। सर थर्टी फर्स्ट को एग्जाम है IT का, उसके पहले आपका खत्म हो जाएगा। थर्टी फर्स्ट के पहले मैं सब कुछ खत्म कर दूंगा, टेंशन मत हो। अब HTML ने क्या किया, जब HTML का नया वर्जन आया तो उसने नया फीचर घुसेड़ दिया, किसके, आपके इनपुट जो Forms के उसके अलग अलग और भी फीचर्स डाल दिए। पहले तो और क्या क्या थे, रेडियो, रेडियो बटन आप बना सकते थे इनपुट बॉक्स से, टेक्स्ट बना सकते थे, चेक बॉक्स बना सकते थे, सबमिट बटन बना सकते थे, रीसेट बटन, और भी इनपुट बॉक्स यहाँ पे डाल दिए गए हैं आपके लिए। तो ये सारे इनपुट बॉक्स आप देखोगे तो क्या है, कलर, नंबर। तो मैं इसके लिए आपके लिए एक चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पे, ओके, और राइट, नो प्रॉब्लम, यहाँ पे शायद सेव नहीं हुआ है, ठीक है चलेगा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो इनपुट एलिमेंट्स हैं Forms के वो देखेंगे।
Alright sir, Telegram link please. Telegram link description में आपको मिल जाएगा, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप देखो वहाँ पे मिल जाएगा आपको। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे देखो ये सारे जितने भी यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ये सारे क्या है, इनपुट टाइप है। आप यानी कि इन सिर्फ इनपुट टैग से आप क्या कर सकते हो, अलग अलग Forms के कंट्रोल्स बना सकते हो। यानी कि देखो अगर इनपुट टैग के अंदर आप टाइप डालोगे बटन, तो ये क्या बन जाएगा, एक बटन बन जाएगा। इनपुट टाइप के अंदर आप अगर चेक बॉक्स डालोगे तो चेक बॉक्स बन जाएगा वो। अगर इनपुट टाइप के अंदर कलर डालोगे तो वही क्या बन जाएगा, आपका कलर बन जाएगा। कलर पिकर आपको पता रहेगा वो। ऑलराइट, तो ये हम लोग एक एक करके एक एग्जाम्पल के साथ देखेंगे ताकि आपको ये सारी चीजें याद रहे। ओके, रट्टा मारोगे तो सब कुछ भूल जाओगे। सिर्फ नाम से याद रखना है कि अगर बटन दिया तो बटन बनेगा, चेक बॉक्स दिया तो चेक बॉक्स बनेगा, कलर दिया तो कलर पिकर बनेगा, यानी कि कलर नहीं बनेगा, कलर पिकर आपने यूज किया रहेगा कहीं ना कहीं, कलर पिकर, कलर पिक करते हैं ना हम लोग। डेट दिया तो डेट पिकर बनेगा, डेट टाइम लोकल दिया तो यहाँ पे डेट और टाइम दोनों आप दे सकते हो। ईमेल दिया तो वो क्या करेगा, सिर्फ ईमेल वहां पे इनपुट बॉक्स में डाल सकते हो। फाइल दिया तो यहाँ पे आप फाइल अपलोड कर सकते हो। ओके, तो ये सारे अलग अलग टाइप है विद एग्जाम्पल हम लोग जितने भी आपके यहाँ पे दिए हैं सारे टाइप्स के हम विद एग्जाम्पल पढ़ेंगे, नहीं तो आपके दिमाग में नहीं घुसेगा। चेक बॉक्स क्या होता है, चेक बॉक्स आप क्लिक करते हो ना, जैसे आप अगर आपने आ, क्या बोलते हैं Facebook का फॉर्म भरा रहेगा तो वहाँ पे देखो प्राइवेसी एंड पॉलिसी का आता है, राइट। तो प्राइवेसी एंड पॉलिसी का जब आता है तो क्या होता है, वहाँ पे आपको पूछा जाता है, राइट, कि यहाँ पे क्या आप एक्सेप्ट कर रहे हो, यहाँ पे एग्रीमेंट कर रहे हो, तो वहाँ एक चेक बॉक्स बन के आता है। तो सब एग्जाम्पल के साथ हम लोग देखते हैं, उसका टेंशन ना लो। Yes, box where you can check, very good. तो यहाँ पे देखो एक एग्जाम्पल दिया है, इनपुट टाइप टेक्स्ट। देखो जब आप इनपुट टाइप में तो कभी भी आपके जितने भी Forms के एलिमेंट रहेंगे, कोई भी Forms का एलिमेंट ले लो, वो सारे Forms के एलिमेंट जो होते हैं वो हमेशा फॉर्म टैग के अंदर लिखे जाते हैं, ये याद रखना। जितने भी फॉर्म टैग के एलिमेंट्स हैं सारे फॉर्म टैग के अंदर लिखना है, राइट। इससे ही आपका क्या होगा, एक फॉर्म जनरेट होगा, ऑलराइट। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा देखोगे तो यहाँ पे अपना जो टैग की बात हो रही है वो है इनपुट टाइप टेक्स्ट। ऑलराइट, अगर आप इनपुट टाइप टेक्स्ट देते हो तो क्या होगा, जब भी, भी आप इनपुट टाइप में टेक्स्ट डालोगे तो ऐसा कुछ टेक्स्ट बॉक्स जनरेट होके आएगा। कभी भी आपने Facebook पे देखा रहेगा, राइट, वहां पे पासवर्ड डाला जाता है या फिर यूजर नेम डाला जाता है, तो ऐसे ही चेक टेक्स्ट बॉक्स रहता है। तो ऐसा टेक्स्ट बॉक्स जनरेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक इनपुट टैग डालना पड़ेगा, उसके अंदर टाइप और उसके अंदर लिखना पड़ेगा टेक्स्ट, that's it. ये जनरेट कर देगा आपका ये टैग। ये बाकी की चीजें हम लोग आगे पढ़ेंगे कि क्या इसका यूजेस है।
उसके बाद यहाँ पे लेबल कुछ दिख रहा है, राइट। आपको ये थोड़ा है, मैं एक्स्ट्रा आपको बता रहा हूँ लेबल क्या होता है। लेबल जो होता है मोस्टली यहाँ पे देखोगे तो ये किस, ये इनपुट टाइप जो टेक्स्ट, ये टेक्स्ट बॉक्स है, इसमें क्या एंटर करना है वो बताता है। तो यहाँ पे लिखा है कि फर्स्ट नेम, मतलब आपको यहाँ पे फर्स्ट नेम आपका एंटर करना है। तो उसके लिए आप क्या क्या यूज़ करोगे, लेबल यूज़ करोगे। ऑलराइट, अब ये लेबल का यूज़ एक ज, एक जगह और होता है, क्या होता है देखो, जैसे ही मैं यहाँ पे लेबल में फॉर लिखा हूँ, फॉर के अंदर क्या लिखा हूँ, नेम लिखा हूँ। बट यहाँ पे, यहाँ पे भी देखो नेम में क्या लिखा हूँ, एफ नेम, यहाँ पे भी एफ नेम है, यहाँ पे भी एफ नेम है। ऑलराइट, तो जो ये फॉर होता है लेबल का, ये एट्रीब्यूट होता है। एट्रीब्यूट क्या होता है, जो भी टैग्स होते हैं उनको एक्स्ट्रा फंक्शनलिटी प्रोवाइड करता है क्या, एट्रीब्यूट। ऑलराइट, तो यहाँ पे फॉर के अंदर एफ नेम है और नेम के अंदर भी एफ नेम है। इससे क्या होता है कि ये रिलेट करता है कि ये जो इनपुट बॉक्स है ये लेबल के, ये लेबल से, इस लेबल से रिलेटेड है, यानी कि ये जो लेबल है फर्स्ट नेम इससे रिलेटेड है। इसका जो बेस्ट यूज होता है वो आता है आपका चेक बॉक्स के अंदर। जब आप चेक बॉक्स यूज करोगे उसके अंदर इसका बेस्ट यूज आता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे रेडियो बटन में ही देख लेते हैं। तो रेडियो बटन में आप अगर इसका एग्जाम्पल देखोगे तो यहाँ पे देखो इनपुट टाइप में क्या दिया गया है, रेडियो दिया गया है। ये आईडी वीडी आप इग्नोर करो फिलहाल के लिए, सिर्फ नेम पे फोकस करो। ऑलराइट, नेम पे फोकस करो। यहाँ पे देखो नेम में क्या दिया है, एफ ए फैब लैंग्वेज दिया है और यहाँ पे वैल्यू में HTML डाला गया है। ऑलराइट, ओके, अब यहाँ पे देखो फॉर में दिखा, फॉर में क्या लिखा गया है आपका HTML लिखा गया है। ऑलराइट, तो अब यहाँ पे देखो, सॉरी यहाँ पे क्या आईडी से आपका लेबल कनेक्ट किया गया है एक्चुअली। तो यहाँ पे देखो आप, ये क्या है, आईडी का जो नेम है HTML और यहाँ पे फॉर HTML, यानी कि ये दोनों नेम सेम है। तो अब देखो कि कभी भी हम जब रेडियो बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे सिर्फ क्लिक करेंगे तो ही वो चेक होता है। बट जैसे ही मैं यहाँ पे देखोगे तो ये लेबल को कनेक्ट किया मैंने, ये जो लेबल है आपका, जो मैं बाकी का एक काम करता हूँ निकाल देता हूँ आपको फिर समझेगा। तो यहाँ पे देखो ये HTML लिखा है, इससे क्या हुआ है, ये देखो यहाँ पे जो HTML लेबल में लिखा है यहाँ पे जनरेट हो रहा है, और ये रेडियो बटन कहाँ से आ रहा है, ये इनपुट टाइप रेडियो से आ रहा है, राइट। अब देखो जैसे कि यहाँ पे क्या लिखा है, आईडी में HTML लिखा है और फॉर में HTML लिखा है। तो अब सिर्फ मैं यहाँ पे HTML पे क्लिक कर रहा हूँ, देखो HTML जो टेक्स्ट है उस पर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे रेडियो बटन भी क्लिक हो रहा है। यानी कि यहाँ पे अगर आपने इस लेबल को इनपुट बॉक्स से कनेक्ट करना है तो आप उसका फॉर एट्रीब्यूट से कनेक्ट कर सकते हो और आईडी से भी कनेक्ट कर सकते हो। अगर मैं यहाँ से आईडी निकाल दूँ तो आईडी में जो HTML है वो निकाल दूँ तो देखो यहाँ पे क्या मैं HTML पे क्लिक करूँगा तो ये चलेगा क्या, नहीं चल रहा है देखो। ऑलराइट, तो ये था थोड़ा एक्स्ट्रा जानकारी जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड का था एक्चुअली।
ये हो गया आपका इनपुट बॉक्स। अगर इनपुट में टाइप में आप टेक्स्ट दोगे तो टेक्स्ट जनरेट होगा। उसके बाद इनपुट में अगर टाइप में आप पासवर्ड डालोगे, अगर इनपुट टाइप में आप पासवर्ड डालोगे तो क्या जनरेट होगा, यहाँ पे देखो पासवर्ड। पासवर्ड में क्या होता है, कैसे पहचानोगे कि पासवर्ड टाइप है, तो यहाँ पे डॉट डॉट आता है पासवर्ड में। देखो टाइप में आप पासवर्ड डाल दोगे तो ऑटोमेटिक वो पासवर्ड टेक्स्ट बना देगा। ऑलराइट, उसके बाद आता है यहाँ पे सबमिट बटन। सबमिट बटन ये हम लोगों ने इलेवेंथ में पढ़ा था। सबमिट बटन क्या होता है, एक यहाँ पे देखोगे तो सबमिट बटन जनरेट कर रहा है। तो कैसे जनरेट होगा, आप इनपुट टाइप में क्या डाल दोगे, सबमिट डाल दोगे तो ये सबमिट बटन डाल होगा। और यहाँ पे वैल्यू में जो भी डालोगे वो यहाँ पे दिखेगा आपको। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका इनपुट टाइप सबमिट। और सबमिट बटन का यूज़ क्या होता है, यहाँ पे आपके फॉर्म को सबमिट करने के लिए होता है। कभी भी आपने देखा रहेगा नीचे सबमिट बटन आता है जब भी आप कोई भी फॉर्म भरते हो, तो यहाँ पे देखो तो सबमिट करने पे ये जो जो वैल्यूज़ है वो सारी सबमिट होती हैं। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने इलेवेंथ में पढ़ी थी, फिर भी मैं रिवाइज कर रहा हूँ ताकि आपको याद रहे। उसके बाद आते हैं हम रीसेट बटन। रीसेट बटन क्या करता है, आप सपोज यहाँ पे कुछ भी फॉर्म भरे हो, मैं रीसेट पे क्लिक कर रहा हूँ, देखो ओके यहाँ पे ऑलराइट, यहाँ पे पहले से ही वैल्यूज़ भरी हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे रीसेट बटन का काम दिखाता हूँ मैं, जैसे कि यहाँ पे कुछ भी डालता हूँ मैं और यहाँ पे कुछ भी डालता हूँ और रीसेट करता हूँ तो सब कुछ जैसा था वैसा हो गया, राइट। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे क्या दिख रहा है, जॉन एंड डियो, राइट। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट क्या रहे, कुछ कुछ ना कुछ यहाँ पे टेक्स्ट दिख रहा है, बट यहाँ पे जैसे ही मैं सपोज कुछ चेंज करता हूँ और यहाँ पे भी कुछ चेंज करता हूँ और रीसेट पे क्लिक करता हूँ तो जैसा था वैसा हो जाता है वापस। ऑलराइट, तो रीसेट बटन का काम होता है वापस सब कुछ रीसेट करना। ऑलराइट, तो यहाँ पे रीसेट बटन बनाने के लिए कुछ नहीं करना है आपको, इनपुट टाइप में सिर्फ रीसेट लिखना है, दैट्स इट. नाम से ही आपको याद होना चाहिए कि रीसेट बटन क्या करता है, उसके बाद सबमिट बटन क्या करता है, कलर पिकर क्या करता है। सर टीपीएस बुक की पीडीएफ दीजिए। यस, इस लेक्चर के बाद मैं ट्राई करूंगा, बट इतना बड़ा पीडीएफ पूरा बुक स्कैन करके कैसे देना है वो देखता हूं मैं, अगर पॉसिबल हुआ तो देता हूं मैं। इनपुट टाइप रेडियो, अगर रेडियो आए तो क्या होगा, ये रेडियो बटन जनरेट होगा। देखो तो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया यहाँ पे आपको, अगर आप इनपुट टाइप में रेडियो डाल दोगे तो ये क्या जनरेट करेगा, रेडियो बटन जनरेट करेगा। इसमें वैल्यू डाल दोगे तो यहाँ पे ये वैल्यू आएगा, और ये HTML जो आ रहा है ये वैल्यू डालने से नहीं आता है, याद रखना। यहाँ पे जो HTML display हो रहा है ये वैल्यू डालने से नहीं डिस्प्ले हो रहा है, ये लेबल से हो रहा है। अगर मैं यहाँ से वैल्यू निकाल दूँ तो क्या HTML रहेगा नहीं, तो देखो फिर भी HTML है, क्यों? क्योंकि वो आ रहा है आपके लेबल टैग से आ रहा है। Alright sir, I have TPS का पीडीएफ, तो मेरे आप मुझे एक काम करो, टीपीएस का जो भी पीडीएफ आप मेरे को डीएम करो, मैं ग्रुप में डाल दूंगा, वहां से सब लोग डाउनलोड कर लेंगे। ऑलराइट, Input type check box, check box का काम है सिंपली चेक। यहाँ पे देखो ऐसा कुछ दिखता है आपका चेक बॉक्स, इस पे क्लिक करोगे तो देखो ऐसा कुछ होता है। तो जो अभी रेडियो बटन और इनपुट बॉक्स में दोनों में क्या होता है, देखो डिफरेंस क्या होता है। रेडियो में आप सिर्फ कोई एक ही सिलेक्ट कर सकते हो, बट चेक बॉक्स में आप मल्टीपल सिलेक्ट कर सकते हो। यानी कि सपोज करो आपका जो एग्जाम में आने वाला है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और एक सिंगल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि उसमें आप एक ही आंसर सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कौन बनेगा करोड़पति में सिर्फ एक ही आंसर चूज करते हो। मल्टीपल चॉइस में क्या होता है, आप मल्टीपल ऑप्शन चूज कर सकते हो। ओके, मल्टीपल ऑप्शन आपको अवेलेबल रहेगा, उसमें से मल्टीपल ऑप्शन सही रहेंगे। तो चेकबॉक्स बनाना है तो सिंपली आप टाइप में चेकबॉक्स लिख दोगे। फिर उसके बाद आता है इनपुट टाइप बटन। बटन सिर्फ क्या करेगा, आपको बटन जनरेट करेगा। और यहाँ पे जो क्लिक मी है वो क्या करेगा आपको यहाँ पे वैल्यू, अगर यहाँ पे वैल्यू के अंदर क्लिक मी डालोगे तो ये क्या होगा, इसके अंदर टेक्स्ट जनरेट करके देगा। देखो क्लिक मी है, जैसे यहाँ पे मैंने डाल दिया निकाल के Code Ka Dose, और इसको वापस हम रन करेंगे तो यहाँ पे देखो Code Ka Dose आ गया वैल्यू में। और ये बटन कहाँ से जनरेट होता है, इनपुट टाइप आप क्या करोगे, बटन डालोगे तो बटन जनरेट होगा। ऑलराइट, तो इतना समझ में आया कि आप लोग को? कंफर्म करो, इतना समझ में आया कि आपको? फिर इसके बाद देखो input type colour picker. Colour picker क्या होता है, कलर पिकर ऑब्वियसली क्या करेगा, कलर पिक करके देगा। यहाँ पे इनपुट टाइप में अपने कलर डाल दिया तो क्या करेगा, ये कलर पिकर जनरेट करके देगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो ये क्या हुआ, एक कलर पिकर है, इस पे क्लिक किया तो देखो ऐसा आया। आप क्या कर सकते हो, कोई भी यहाँ से कलर भी पिक कर सकते हो, यहाँ से भी कोई कलर पिक कर सकते हो, ठीक है। तो आपको ये वाला अगर जनरेट करना है तो आपको क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे, सिंपली इनपुट टाइप में कलर, दैट्स इट. ओके, यहाँ पे और बाय डिफॉल्ट कलर अगर आपको देना है तो यहाँ पे वैल्यू में बाय डिफॉल्ट कलर आप डाल दो, राइट। यहाँ पे वैल्यू में जो भी बाय डिफॉल्ट कलर डालोगे, यहाँ पे देखो ये क्या है, रेड डाला हुआ है, इसलिए यहाँ पे रेड आ रहा है। यहाँ पे अगर मैं व्हाइट कर दूँ तो, या ब्लैक कर दूँ, व्हाइट जो ब्लैक का कोडिंग आता है वो छः बार या तीन बार आपका ये आता है जीरो जीरो। तो यहाँ पे देखो ये पूरा का पूरा ब्लैक हो गया। तो बाय डिफॉल्ट वैल्यू डालना है तो यहाँ पे वैल्यू डालोगे, जो भी कलर का कोड डालोगे वो बाय डिफॉल्ट में आएगा। ऑलराइट, उसके बाद आते हैं यहाँ पे देखो कलर मैंने कवर कर दिया। उसके बाद और कौन सा था यहाँ पे, डेट एंड ऑल बाकी है, राइट। तो फटाफट अब जाते हैं। अब समझ में आ रहा है तुमको कि इनपुट टाइप जो होता है उसके थ्रू आप बहुत सारे जो होते हैं टैग्स या जो बहुत सारे कंट्रोल्स जनरेट कर सकते हो। यस, रेडियो बटन से आप मल्टीपल ऑप्शन सिलेक्ट नहीं कर सकते, सिर्फ एक ही ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। अब इनपुट टाइप में डेट आया, डेट क्या करेगा आपको, डेट पिक करना है फॉर्म में, आपका बर्थ डेट सिलेक्ट करना है सपोज, तो उसके लिए आपको आएगा डेट पिकर आप यूज करोगे। तो यहाँ पे देखो डेट पिकर कुछ ऐसा दिखता है, दिख रहा है इसमें। देखो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो ये क्या आ गया, कैलेंडर आ गया। यहाँ से आप अपना डेट सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे बर्थडे सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे मैरिज एनिवर्सरी सिलेक्ट कर सकते हो, ऑलराइट, यहाँ पे पासिंग डेट सिलेक्ट कर सकते हो, जो भी सिलेक्ट करना है यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। अब इसको जनरेट कैसे करना है, कुछ नहीं करना है रे बाबा, सिर्फ यहाँ पे क्या करना है, इनपुट टाइप में डेट डाल देना है, ये जनरेट हो जाएगा। ऑलराइट, सिर्फ इनपुट टाइप में आप डेट डाल दोगे और डिफ़ॉल्ट वैल्यू यहाँ पे डालोगे तो डिफ़ॉल्ट डेट सिलेक्टेड रहेगा, अदरवाइज ये ऐसा कुछ दिखेगा, D D M M Y Y by default ऐसा दिखाएगा आपको डेट, ठीक है। उसके बाद आता है यहाँ पे देखो आप क्या कर सकते हो, डेट के अंदर जो डेट पिकर है इसके अंदर मिनिमम और मैक्सिमम डाल सकते हो। ये एट्रीब्यूट्स भी हम लोग पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे देखो आपको पढ़ना है क्या, मिन और मैक्स, ये एट्रीब्यूट्स होते हैं किसके, डेट पिकर के। यानी कि आप डाल सकते हो यहाँ पे, अगर आपने सपोज जो डेट पिकर है यहाँ पे सपोज इनपुट डेट और यहाँ पे डाला है आपने मिनिमम वैल्यू 2001 जनवरी, ओके, अगर आपने ये डेट डाला है, राइट, मिनिमम डेट यहाँ तक ही रहेगा। तो अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ एंटर अ डेट आफ्टर, तो यहाँ पे देखो तो 2000 पे जाते हैं हम लोग, 2000 सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे इसको थोड़ा बड़ा करते हैं। हाँ आप देखो यहाँ पे सपोज मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ डेट और ईयर सिलेक्ट करता हूँ मैं 2000, ओके 2000 सिलेक्ट करता हूँ। ओके 2000 में मैं क्या सिलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे देखोगे तो, या फिर एक काम करता हूँ नाइन टू थाउजेंड के पहले सिलेक्ट करता हूँ, 2000 पहले का देखो यहाँ पे देखो 2000 पहले का अलाउड ही नहीं है। क्यों नहीं अलाउड हो रहा है, यहाँ पे 2000 पहले आ ही नहीं रहा है। क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे मिन में डाला गया है कि आपको जो अलाउड है वो 2000 बाद का डेट ही अलाउड है। अगर मैं यहाँ पे 2000 यहाँ पे 2019 डाल दूँ, अब देखोगे तो क्या होगा, 2019 के पहले का डेट आप सिलेक्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो 2019 तक ही आ रहा है, इसके पहले आ ही नहीं रहा है। तो मिनिमम मतलब क्या होगा कि मिनिमम कितना डेट मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ, उसके ऊपर उसके पीछे मैं नहीं जा सकता। तो यहाँ पे आप मिनिमम में वही स्पेसिफाई करोगे कि कौन सा डेट मैं मिनिमम सिलेक्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देखोगे तो Y Y D D, Y Y M M और डी डी के फॉर्मेट में आपको डालना पड़ेगा, यानी कि पहले ईयर डालना पड़ेगा, फिर यहाँ पे आपको मंथ डालना पड़ेगा, फिर यहाँ पे आपको डेट डालना पड़ेगा। इसके पहले ही मैं इसके पहले की डेट मैं सिलेक्ट नहीं करता। अगर मैं यहाँ पे मैक्स डालता हूँ तो मैक्स डालता हूँ यानी कि मैं इसके आगे का कोई डेट सिलेक्ट नहीं कर सकता हूँ। तो ये तो बहुत 1979 का है, राइट। तो मैं क्या करता हूँ इसके आगे यानी कि अभी 2022 चल रहा है तो 2000 यहाँ पे 23 डालता हूँ, सपोज सॉरी यहाँ पे 2023 डालता हूँ। अब देखो क्या मैं यहाँ पे देखो तो 2023 का मैं डेट सिलेक्ट कर सकता हूँ, यहाँ पे 2023 तक ही सिलेक्ट कर, उसके बाद नहीं आ रहा है, कोई भी डेट नहीं आ रहा है। आपको अगर दिख रहा होगा तो यहाँ पे देखो लास्ट में 2000, अगर मैं ईयर सिलेक्ट कर रहा हूँ 2023 के बाद कोई भी डेट मैं सिलेक्ट नहीं कर सकता। ऑलराइट, 2000 अगर मैं यहाँ पे डाल दूँ सिर्फ 2022 तो 2022 के बाद मुझे कुछ भी नहीं दिखेगा।
फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो डायरेक्ट 2022 ही दिख रहा है। तो ये समझ में आ गया कि आपको मिन एंड मैक्स, मिन में क्या करना है आपको यहाँ पे Y Y Y D D, so Y Y Y M M और डी डी के हिसाब से आपको डालोगे मिन एंड मैक्स वैल्यू, तो उतने रेंज में ही आप वैल्यूज़ को सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये मिन एंड मैक्स क्या है, एट्रीब्यूट है किसके, डेट के, जो हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। Min and max, specify the maximum value for an input field, specify the minimum value for an input field. मतलब किसी भी इनपुट फील्ड में आप मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कितना सिलेक्ट कर सकते हो। एग्जाम में आ सकता है मिन एंड मैक्स का क्या यूजेस है, तो आप बता सकते हो कि अगर हम लोगों ने मिन एंड मैक्स यहाँ पे डेट में डाला तो उससे मिनिमम वैल्यू सिलेक्ट नहीं कर सकते, मैक्स अगर यहाँ पे डाला हम लोग ने डेट के अंदर तो उससे मैक्सिमम डेट सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं। What is B R? B R मतलब ब्रेक टैग, वो क्या करता है, लाइन ब्रेक करता है। जैसे आप एंटर मारते हो तो लाइन ब्रेक होता है, वैसे बी आर यूज किया जाता है लाइन ब्रेक करने के लिए। ऑलराइट, उसके बाद आता है आपका नेक्स्ट टैग, हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट टैग देखते हैं date time local. Date time local क्या करता है, सेम डेट जैसा है वैसा ही होता है। देखो D D M M Y Y, सिर्फ इसमें डिफरेंस ये है कि यहाँ पे आप अपना टाइम भी सिलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि कौन से डेट को आप पैदा हुए थे और कौन से टाइम को आप पैदा हुए थे वो भी यहाँ पे सिलेक्ट करना है तो कर सकते हो। सेम चीज यहाँ पे मिन एंड मैक्स एट्रीब्यूट भी यूज कर सकते हो। ऑलराइट, तो देखो यहाँ पे आप डेट भी सिलेक्ट कर सकते हो और ऊपर से टाइम भी सिलेक्ट कर सकते हो। ऑलराइट, तो ये आपको प्रोवाइड करता है क्या, डेट टाइम दोनों। इसका टाइप क्या होता है, इनपुट टैग, इसके अंदर टाइप, टाइप के अंदर आपको डेट टाइम और लोकल लिखना है। लोकल मतलब क्या होगा, जो भी आपके कंप्यूटर का टाइम रहेगा वो उसके हिसाब से आपको टाइम बताएगा। ऑलराइट, तो इसका टाइप होता है डेट टाइम लोकल, याद रखना। एग्जाम में पूछ सकता है कि अगर मुझे डेट एंड टाइम दोनों सिलेक्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, कौन सा ऐसा टैग है, तो आप लिखोगे input type date time local. सिर्फ डेट सिलेक्ट करना है तो सिर्फ यहाँ पे लिखोगे डेट। ऑलराइट, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट टैग के ऊपर। नेक्स्ट क्या है, मेल। मेल तो सबको पता रहेगा, जब हम इनपुट टाइप में यहाँ पे देखो इनपुट टाइप में मेल डालेंगे, सॉरी इनपुट टाइप में ईमेल डालेंगे, तो इनपुट टाइप में ईमेल डालोगे तो क्या होगा क्या, ये सिर्फ ईमेल ही लेगा और उसके अलावा कुछ नहीं लेगा। अगर मैं यहाँ पे ऐसा डालता हूँ और यहाँ पे देखो सबमिट करता हूँ तो क्या बोल रहा है यहाँ पे ये, please include at the rate in the email address. क्यों ऐसा बोला ये, क्योंकि आपको पता है कि जो ईमेल एड्रेस होता है उसके अंदर एट द रेट होता ही होता है, तो ये राइट फॉर्मेट नहीं है ईमेल एड्रेस का। यानी कि जब भी हम लोग फॉर्म बनाते हैं, यहाँ पे देखो क्या किया है, एक फॉर्म टैग लिया है, उसके अंदर एक्शन लिया है, उसके अंदर ये तो क्या होगा वहाँ पे सबमिट होगा, ये छोड़ दो अभी। यहाँ पे लेबल लिया है, फिर इनपुट टाइप में ईमेल लिया है, फिर एक सबमिट बटन लिया है, ठीक है। सबमिट बटन जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ, मेरा जो क्या कर रहा है ये वैलिडेट कर रहा है। क्या वैलिडेट कर रहा है कि ये जो इनपुट, ये जो इनपुट बॉक्स में तूने वैल्यू एंटर किया है, क्या वो सही वैल्यू है, क्या वो ईमेल के फॉर्मेट में है।
आपको देख के लग रहा है क्या ये ईमेल फॉर्मेट में है? नहीं है, राइट। इसका मतलब ये क्या है, वैलिडेट करके बता रहा है कि भाई तुमने गलत वैल्यू एंटर किया है, इसके अंदर एट द रेट भी डालो। तो यानी कि मैं अगर यहाँ पे लिखता हूँ Rahul at the rate Gmail dot com, तो यहाँ पे ये अब देखोगे तो वैलिडेशन नहीं होगा। अब ये दूसरे पेज पे चले गया सबमिट करने पे, तो वो दूसरे पेज पे क्यों गया वो सब आप उस पर ध्यान मत दो। बट यहाँ पे जो ई यहाँ पे इनपुट बॉक्स है वो क्या कर रहा है, वो क्या करता है, अगर आपने ईमेल डाल दिया तो वो ईमेल ही लेगा, उसके अलावा और कुछ नहीं लेगा, ठीक है, और कोई भी चीज़ नहीं लेगा। तो ये वैलिडेट करके आपको बताएगा कि ये ईमेल आईडी भाई ऐसा होता है, ऐसा डालो इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट टैग के ऊपर आते हैं इनपुट टाइप फाइल। अगर आपने इनपुट टाइप में फाइल डाल दिया तो ये क्या करेगा, आपको अलाउ करेगा कि आप फाइल अपलोड कर सकते हो। आपने देखा रहेगा आप फाइल कैसे अपलोड करते हो Forms के अंदर, तो अगर नहीं देखा रहेगा तो मैं यहाँ पे दिखा दूँ, ऐसा कुछ आता है आपको इमेज या फाइल अपलोड करने के लिए ऐसा कुछ दिखता है, राइट। तो चूज फाइल करके ऑप्शन आएगा आपको, तो उसके लिए आपको लिखना पड़ेगा क्या, इनपुट टाइप फाइल, ऑलराइट। और यहाँ पे हम जैसे ही चूज फाइल करेंगे तो देखो ये क्या करेगा, आपको एक ऐसा विंडो ओपन करेगा जहाँ पे आप फाइल ऐसे सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और मैं सबमिट करूंगा तो ये मुझे दूसरे पेज पे लेके जाएगा। तो दैट इज नॉट मैटर. यहाँ पे क्या मैटर करता है कि अगर आपने इनपुट टाइप में फाइल लिखा तो क्या देगा ये, ऐसा चूज फाइल ऑप्शन देगा जिससे आप क्या कर सकते हो, फाइल सिलेक्ट कर सकते हो, जिसके अंदर फाइल अपलोड कर सकते हो। अगर आपको वेबसाइट पे फाइल अपलोड करना है तो आप लिखोगे इनपुट टाइप फाइल। तो ये सब दिमाग में घुस रहा है क्या, आपको क्या लग रहा है कि इसको रट्टा मारने की जरूरत है या ऐसे ही याद हो जाएगा आपको? इनपुट टाइप हिडन, हिडन क्या करता है आपका, defines hidden input field, okay, जिससे क्या होता है आपका इनपुट फील्ड विजिबल ही नहीं होता है। फॉर एग्जांपल इनपुट टाइप अगर मैंने हिडन डाल दिया तो क्या होगा, यहाँ पे देखो पहला जो है इनपुट टाइप टेक्स्ट है तो वो विजिबल है यहाँ पे, फिर दूसरा टाइप इनपुट टाइप हिडन है तो यहाँ पे आपका जो इनपुट टाइप पूरा है का पूरा गायब हो गया। तो ये आपके सिलेबस में फिलहाल हिडन तो नहीं है। उसके बाद हम डायरेक्टली जाते हैं इनपुट टाइप मंथ, तो यहाँ पे देखो इनपुट टाइप आपका मंथ था तो मंथ डालोगे तो क्या होगा, यहाँ से आप सिर्फ मंथ सिलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, ऑलराइट, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, सिर्फ मंथ आपको ऑप्शन देगा, यहाँ से सिर्फ मंथ सिलेक्ट कर सकते हो। ऑलराइट, जुलाई 2022, जुलाई अगस्त 2022, तो आपको पूरा पूरा डेट सिलेक्ट करना है तो इनपुट टाइप में डेट डालोगे, पूरा पूरा डेट एंड टाइम दोनों सिलेक्ट करना है तो date time at the rate local underscore local डालोगे। अगर आपको सिर्फ मंथ सिलेक्ट करना है तो इनपुट टाइप में क्या लिखोगे, यहाँ पे input type month, that's it, okay. अब देखो रेंज, रेंज एट्रीब्यूट क्या करता है, आपने देखा रहेगा रेंज सिलेक्ट करने के लिए ओके, यहाँ पे टाइप नंबर है, रेंज यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे तो रेंज एट्रीब्यूट क्या करेगा, रेंज एट्रीब्यूट अगर डालोगे, इनपुट टाइप अगर उसकी वैल्यू रेंज डालोगे, रेंज डालोगे तो ऐसा कुछ स्लाइडर आएगा, यानी कि आपको बोलेगा कि आपकी इनकम कितनी है, तो आप बताओगे कि इतने से इतने के रेंज में है, ज़ीरो से लेके फिफ्टी के रेंज में है। इसमें भी आप यूज़ कर सकते हो क्या, min and max. Okay, min and max इसमें डालोगे, यहाँ पे देखो ज़ीरो एंड फिफ्टी दिया है, तो आपको जो वैल्यू दिखाएगा ना ये ज़ीरो से लेके फिफ्टी तक दिखाएगा, ये वैल्यू ज़ीरो से फिफ्टी तक है। अगर मैं यहाँ पे डाल दूँ ज़ीरो से हंड्रेड, तो ये जो वैल्यू हो जाएगी अपनी क्या हो जाएगी, ज़ीरो से लेके हंड्रेड। ऑलराइट, सिलेक्टेड वैल्यू देखो कितनी है, मिन एंड मैक्स, तो इसके ऊपर देखो मिनिमम वैल्यू ये क्या है, सबमिट करने पे अभी वैल्यू ज़ीरो है। अगर मैं वापस जाता हूँ, इसकी वैल्यू बढ़ाते हैं तो यहाँ पे देखो 87 आ रहा है, यहाँ पे वैल्यू कितना आ रहा है 87। फिर इसके बाद मैं इसको इधर करता हूँ तो देखो कितना वैल्यू है 25। और इसका वैल्यू अगर मैं यहाँ पे 200 करता हूँ तो मैं यहाँ पे अगर यहाँ पे लिखता हूँ तो देखो 178 आ रहा है। यानी कि आप क्या कर सकते हो, अगर इनपुट टाइप यहाँ पे रेंज देते हो और उसके अंदर मिन देते हो ज़ीरो और मैक्स देते हो 200, तो क्या होगा, आप ज़ीरो से लेके 200 के बीच में वैल्यू सिलेक्ट कर सकते हो। ऑलराइट, अब थोड़ा फटाफट जाते हैं क्योंकि आपको समझ में आ गया कि इनपुट टाइप से कैसे जनरेट होता है सारी चीज़ें। फिर इसके बाद आ जाता है, हम लोगों ने ऊपर क्या क्या छोड़ा था, इनपुट टाइप नंबर। नंबर दोगे तो आप क्या कर सकते हो, ये इनपुट बॉक्स आपको सिर्फ नंबर अलाउ करेगा यहाँ पे एंटर करने। देखो मैं यहाँ पे कुछ भी वैल्यू यहाँ पे और एंटर करने, जैसे देखो नंबर डाला है तो यहाँ पे सिर्फ नंबर अलाउ कर रहा है, और मैं यहाँ पे नंबर के अलावा सपोज कुछ और टाइप कर रहा हूँ तो कुछ टाइप नहीं हो रहा है। ऑलराइट, तो यहाँ पे सिर्फ इनपुट टाइप अगर नंबर डालोगे तो यहाँ पे सिर्फ आपको नंबर अलाउ करेगा। और यहाँ पे भी आप मिन मैक्स सिलेक्ट कर सकते हो, मिनिमम आप वन डाल सकते हो, मैक्सिमम आप फाइव डाल सकते हो। ऑलराइट, अगर किसी वैल्यू में आप मिनिमम मैक्सिमम वैल्यू डालते हो तो क्या होगा, देखो मिनिमम मैक्सिमम हम लोग कहाँ कहाँ यूज़ किए, डेट टाइम यूज़ कर सकते हो। आप खुद से सोचो कि मिन मैक्स का यूज़ कहाँ है, स्लाइडर यानी कि आपको कोई नंबर सिलेक्ट करना है या डेट सिलेक्ट करना है तो ही आपको मिन मैक्स का यूज़ होने वाला है। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखो मैक्सिमम वैल्यू फाइव दिया है तो मैं फाइव से ऊपर सेलेक्ट कर रहा हूँ, क्या देखो फाइव के ऊपर वैल्यूज जा ही नहीं रही है, मैं कितना भी क्लिक कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आप मिन मैक्स का यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, उसके बाद आता है आपका, देखो ये सारे क्या है एट्रीब्यूट्स है जो हम लोग यूज़ करने वाले हैं। चेक्ड, चेक्ड जो यूज़ होता है आपका चेक बॉक्स या रेडियो बटन में यूज़ होता है। ऑलराइट, उसके बाद डिसेबल्ड, अगर किसी भी इनपुट बॉक्स या इनपुट टाइप किसी भी एट्रीब्यूट का जो किसी भी कंट्रोल को आपको डिसेबल करना है उसके अंदर सिर्फ डिसेबल डाल दो, वो डिसेबल हो जाएगा। फिर मैक्स हम लोगों ने देखा, मैक्स लेंथ देखने वाले हैं, पैटर्न भी देखने वाले हैं, रीड ओनली, ये सारी चीज़ देखने वाले हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पे देखो आप, यहाँ से सारी चीज़ें हम लोग यूज़ करने वाले हैं।
अब यहाँ पे उसके बाद इनपुट टाइप रेंज हम लोग ने देख लिया, इनपुट टाइप सर्च, सर्च आपके सिलेबस में नहीं है तो हम लोग नहीं देखते हैं उसको, ठीक है, क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, हमको क्या करना है, एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना है, राइट। अब इनपुट टाइप अगर आपने टेल डाल दिया तो ये क्या करेगा, आपको सिर्फ टेलीफोन नंबर बताएगा। आप इसके अंदर टेलीफोन नंबर डाल सकते हो, राइट। इसके अंदर आप क्या एंटर कर सकते हो, टेलीफोन नंबर। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो इनपुट टाइप में मैंने टेल डाला है, उसके बाद यहाँ पे देखो कुछ तो लिखा है मैंने, यहाँ पे प्लेस होल्डर एट्रीब्यूट्स लिख, लिखा है। तो प्लेस होल्डर एट्रीब्यूट्स क्या करता है, तो प्लेस होल्डर एट्रीब्यूट आपको बताता है कि इसके अंदर आपको क्या टाइप करना है। एक प्लेस होल्डर टाइप ऐसा दिख रहा है, देखो यहाँ पे जो भी लिखा है मैंने वो यहाँ पे ऐसा दिख रहा है। फिर मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप करूंगा तो चले जाता है, ऑलराइट। वो बताता है कि आपको किस वे में इसके अंदर टाइपिंग करना है या क्या टाइप करना है, ऑलराइट। तो यहाँ पे देखो इसने बोला कि इसी फॉर्मेट में आपको टाइप करना है। तो प्लेस होल्डर में मैं कुछ भी डाल सकता हूँ एक्चुअली, कुछ भी। अगर यहाँ पे देखो कोई ऐसा कुछ डाला तो यहाँ पे देखो प्लेस होल्डर में जो डाला यहाँ पे वो डिस्प्ले होता है, बट वो वैल्यू नहीं होता, वो ऐसा प्लेस होल्डर दिखता है उस किसी भी वैल्यू की जगह पे, ऑलराइट। तो अब देखो प्लेस होल्डर का मतलब क्या था, वो क्यों बोल रहा है कि ऐसा ही टाइप करो, क्योंकि वो बोल रहा है कि आपका जो टेलीफोन नंबर है उसी फॉर्मेट में आपको टाइप करना है, ऑलराइट। तो आप यहाँ पे इसी फॉर्मेट में वो कैसे वैलिडेट करेगा, अगर यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे कुछ भी और नंबर टाइप करता हूँ तो देखो क्या आ रहा है, ऑलराइट। एक सेकंड ना, ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे देखो मैंने कुछ भी टाइप किया है तो ये देखो सबमिट करता हूँ तो क्या बोल रहा है, please match the format requested. Alright, आपको एक एट्रीब्यूट है, कौन सा एट्रीब्यूट है, पैटर्न करके आपने देखा रहेगा आपके बुक में देखो एक एट्रीब्यूट से क्या है, पैटर्न। पैटर्न एट्रीब्यूट्स क्या करता है, आप जिस पैटर्न में यहाँ पे स्पेसिफाई करोगे वो उसको मैच करता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो इसने क्या लिखा है, आपको पहला जो तीन नंबर है यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, आपको जो पहला तीन नंबर है उसको क्या लिखना है, जीरो से नाइन वैल्यू लिखना है, राइट। तो पहला तीन नंबर यहाँ पे देखोगे तो आपको लिखना है ऐसे, आपको पैटर्न वैसे पूछा नहीं जाएगा, बस इतना पूछा जाएगा पैटर्न होता क्या है, तो फिर समझ लो कि पैटर्न होता है। यहाँ पे पैटर्न में मैंने क्या लिखा है, देखो पहले स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जीरो टू नाइन और इसमें जीरो टू नाइन कितने नंबर्स एंटर करने हैं आपको, थ्री नंबर्स एंटर करने हैं, यानी इसका मतलब। फिर इसके बाद आपका डैश होना चाहिए, फिर उसके बाद जीरो टू नाइन क्या होना चाहिए, दो नंबर और होने चाहिए। फिर इसके बाद वापस डैश होना चाहिए। फिर इसका जीरो टू नाइन तीन नंबर होने चाहिए। आपको इसी फॉर्मेट में यहाँ पे वैल्यूज एंटर करनी है। इसके अलावा कोई भी वैल्यू अगर एंटर करोगे तो वो क्या करेगा, आपको एरर देगा। पैटर्न क्या करता है, मैच, अगर आपने पैटर्न डाल दिया तो उसको मैच करता है और बोलता है कि इसी फॉर्मेट में वैल्यू डालनी है। इसका मतलब क्या हुआ, जीरो टू नाइन आपको तीन नंबर एंटर करनी है। तो यहाँ पे जीरो टू नाइन देखो तीन एंटर, कोई भी जीरो से नाइन लेके तीन नंबर एंटर करता हूँ मैं। सपोज यहाँ पे अगर मैं वन टू थ्री एंटर करता हूँ, उसके बाद क्या बोला है उसने कि डैश डालो, यहाँ पे डैश डालने बोला है, राइट। तो हमको यहाँ पे डैश डालना पड़ेगा। फिर इसके बाद बोला है कि जीरो टू नाइन आप दो नंबर और एंटर करो, तो जीरो टू नाइन हम दो नंबर और एंटर कर देते हैं। और फिर बोला जीरो से नाइन के बीच में कोई भी तीन नंबर और एंटर करो, बट डैश डाल के, तो डैश डाल दिया, जीरो से नाइन के बीच में हम तीन नंबर कोई भी एक एंटर करेंगे। ओके, तो अब देखो सबमिट करेंगे तो ये मेरा चल गया ऐसा। तो फोन नंबर ये जो है मैंने एंटर किया है, अदरवाइज ये वर्क नहीं करे। यानी कि पैटर्न क्या करता है, मैच करता है आप जो भी इनपुट फील्ड में वैल्यूज डाल रहे हो। अगर इसी पैटर्न को मैं यहाँ पे लास्ट में ये वाला डैश निकाल देता हूँ, ऑलराइट, तो देखोगे तो ये मैच करेगा क्या, वन टू थ्री यहाँ पे सपोज डाल दिया, फिर यहाँ पे दो नंबर, फिर ऐसा, ऑलराइट। फिर आप देखेंगे तो मैच कर रहा है। ओके, मैंने यहाँ पे इसको रीलोड नहीं किया, तो यहाँ पे देखो क्या करना है, एक दो तीन नंबर डाल दिया, फिर इसके बाद दो नंबर डाल दिया, फिर डैश नहीं डालते हैं और तीन नंबर डालते हैं। तो अभी देखो वर्क कर रहा है। तो मतलब आप जो भी यहाँ पे पैटर्न में डालोगे उसको मैच करता है, जिसको रेगुलर एक्सप्रेशन भी बोल सकते हो या रेजेक्स भी बोलते हो, वो आपके सिलेबस में नहीं है। फिर भी आप समझ लो कि पैटर्न क्या करता है। पैटर्न जो भी आप इनपुट बॉक्स में डालते हो वो उसको मैच सबमिट करते टाइम मैच करेगा कि क्या आपने सही डाला है। अगर सही नहीं डाला तो वो आपको ऐसा एरर देगा, ठीक है। ऑलराइट गाइस, श्योर, ये हो गया आपका इनपुट टाइप टेल। उसके बाद आता है इनपुट टाइम टाइम। टाइम के अंदर जैसे कि मैंने बताया कि आप इसमें क्या कर सकते हो, सिर्फ टाइम सेलेक्ट कर सकते हो, ये आपको समझ में आ गया रहेगा। ओके, टाइम में कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ टाइम सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है, जैसे डेट टाइम में पूरा मिलता था। तो इससे ये आप खुद से देख सकते हो। ये सारे लिंक्स जो है ना ये मैं डाल दूंगा आपको प्रॉपर एक पीडीएफ के साथ, वहां पे आप क्लिक करके एक एक एग्जाम्पल देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। टाइम हो गया, उसके बाद यूआरएल। यूआरएल मतलब होता है यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। इसका मतलब क्या, यानी कि आपको अगर इनपुट टाइप में कोई भी यूआरएल डालना है वो भी डाल सकते हो, समझे। जैसे कि आपको सर्च बॉक्स आता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे ऐसा सर्च बॉक्स आता है, इसमें आप क्या करते हो, मोस्टली सर्च करते हो या फिर यूआरएल डालते हो, तो इससे आपका वेबसाइट सर्च होता है। सेम एग्जाम्पल ये है आपका सेम काम ये भी करता है जो मैंने आपको बताया यूआरएल। यहाँ पे आप देखो मैं ऐसे कुछ भी नंबर डालता हूँ, सॉरी वैल्यू डालता हूँ तो ये बोल रहा है प्लीज़ एंटर अ यूआरएल। ये वैलिडेट करेगा भाई, इसके अंदर तुम यूआरएल के अलावा और कुछ नहीं डाल सकते, ठीक है। तो सबमिट करते टाइम ये वैलिडेशन सारे होते हैं Forms के अंदर। तो यहाँ पे अगर मैंने इनपुट टाइप यूआरएल डाला है तो यूआरएल का एक फॉर्मेट होता है, यानी कि आपको W W W dot demo dot com ऐसा कुछ डालना पड़ेगा, यानी कि ये फॉर्मेट में डालना पड़ेगा तभी आपका जो वेबसाइट है वो चलेगा। देखो ये भी फॉर्मेट नहीं लगेगा, यानी कि वो प्रॉपर फॉर्मेट चाहिए यूआरएल का। तो यूआरएल का जो प्रॉपर फॉर्मेट होता है वो मैंने आपको इलेवेंथ में पढ़ाया था, वो होता है एच टी टी पी, ओके, या H T T P S colon slash slash, ऐसा रहेगा तो ही वर्क करेगा। यानी कि आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा यूआरएल का फॉर्मेट जो होता है एच टी टी पी एस से लेके पूरा डब्ल्यू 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 नहीं डालोगे तो भी चलता है, बट जो यूआरएल होता है हमेशा एच टी टी पी से स्टार्ट होता है, H T T P colon slash slash फिर ही चलेगा ये, ठीक है। तो ये हो गया आपका यूआरएल। अगर टाइप में आपको पूछा गया कि यूआरएल क्या होता है, फॉर एग्जांपल ये। उसके बाद आता है आपका यूआरएल हो गया, फिर टाइप वीक। वीक में आप सिर्फ वीक सिलेक्ट कर सकते हो, ये सिंपल है, जैसे मैंने मंथ का बताया वैसे ही है। वीक अलग अलग वीक्स आप देखोगे तो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, देखो यहाँ पे, ऑलराइट। तो अब जाते हैं नेक्स्ट। इसमें मोस्टली हम लोगों ने क्या क्या कवर कर दिया, डेट रेंज एंड ऑल सब कुछ कवर कर दिया, राइट। इमेज, इमेज हम लोगों ने नहीं कवर किया, डेट कवर किया, ईमेल कवर कर लिया, फिर रेंज डेट ये भी कवर कर लिया, टाइम वीक भी कवर कर लिया। सर्च भी है क्या? ओके, मैंने मुझे लगा सर्च नहीं है आपके सिलेबस में, सर्च भी देख लेते हैं। सर्च क्या करता है, सिंपली आपको कोई सर्च बॉक्स बनाना है तो उसके लिए आप लिखोगे सर्च, टाइप में क्या लिखोगे सर्च, दैट्स इट. और इसके बाद सबमिट करेंगे तो देखो अगर कुछ नहीं सर्च किया तो, या फिर यहाँ पे देखो कुछ सर्च कर रहा हूँ मैं, सपोज यहाँ पे लिखता हूँ डेमो लिख रहा हूँ, तो यहाँ पे सर्च बॉक्स में देखो क्या आ रहा है, इनपुट बॉक्स और सर्च बॉक्स में क्या डिफरेंस है। देखो सर्च बॉक्स जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है तो यहाँ पे क्या आ रहा है, क्रॉस बटन आ रहा है, यानी कि मैं इस पर क्लिक करूँगा तो वापस चले जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे वापस डेमो सर्च करूँगा तो वापस आ जाता है। ऑलराइट, यही होता है इनपुट टाइप और जो नॉर्मल इनपुट टाइप जो टेक्स्ट होता है और जो सर्च बॉक्स होता है वो दोनों क्या होते हैं, ऑलमोस्ट सेम होते हैं, सिर्फ यहाँ पे जैसे मैं डेमो या कुछ भी सर्च करता हूँ तो ये को यहाँ पे क्रॉस आता है, राइट। तो ये डिफरेंस है आपका सर्च में। उसके बाद और क्या बचा इसके अंदर, सर्च हो गया, फाइल हो गया, टेल हो गया। ओके, इमेज के अंदर आप जैसे नॉर्मली फाइल एंटर करते थे वैसे ही आप क्या कर सकते हो, इमेज के अंदर आप इमेज सिलेक्ट कर सकते हो, राइट। तो ये सारे जो है सॉरी इनपुट इनपुट टाइप के जो वैल्यूज थे अलग अलग, आई होप सब कुछ समझ में आ गया आपको। कुछ भी डाउट है तो आपको ये लिंक दे दूंगा, इसके अंदर सारे टाइप्स आपको मिलेंगे, जितने भी टाइप्स मैंने यहाँ पे पढ़ाए हैं सब कुछ आपके टाइप मिल जाएंगे, ऑलराइट।
सारे टाइप यहाँ से आप एक एक करके ओपन करके इसका डेमो देख सकते हो। तो I hope सारे पॉइंट्स आपके क्लियर हो गए रहेंगे। File, search, week, time, mostly tell input type का साथ मो, वो mostly tell input type use type के साथ यूज़ करते हैं। वो मतलब क्या? पैटर्न, यस पैटर्न मोस्टली उसके साथ यूज़ करते हैं, या फिर आप कोई भी ऐसा मतलब नंबर आपको किसी टाइप में चाहिए तो उस उसके आप यूज़ कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें होती है एक्चुअली, बहुत सारे सिनारियो होते हैं। फिलहाल के लिए जो मैंने बताया वो सिनारियो आप लेके चल सकते हो input type, no doubt, very good. बढ़ते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे देखोगे तो इनपुट रेस्ट्रिक्शंस, यानी कि ये जो इनपुट टाइप है जितने, उसमें क्या होते हैं बहुत सारे और रेस्ट्रिक्शंस ऐड कर सकते हो, यानी कि आप उसके अंदर और भी वैलिडेशन ऐड कर सकते हो। यहाँ पे ऑलरेडी आपका फॉर्म तो वैलिडेट कर रहा है, और भी उसके अंदर रेस्ट्रिक्ट कर सकते हो। कैसे रेस्ट्रिक्ट कर सकते हो? जैसे इसके अंदर आप डिसेबल डाल सकते हो, डिसेबल जैसे डालोगे वो क्या हो जाएगा, डिसेबल हो जाएगा। मिन मैक्स तो हम लोगों ने देखा, पैटर्न भी देख लिया। रीड ओनली क्या हो जाएगा, उससे आप देख सकते हो, उसके अंदर एडिट नहीं कर सकते। प्लेस होल्डर हम लोग ने देखा, रीड ओनली हम लोग देखते हैं अभी। फिर इसके बाद रिक्वायर्ड, ये सारी चीज़ें हम लोग एक एक करके देखते हैं फटाफट। देखो इनपुट टाइप्स के जितने भी एट्रीब्यूट्स है फटाफट देखते हैं। वैल्यू तो सब लोग ने देखा, राइट। अगर इनपुट टाइप में सपोज यहाँ पे इनपुट टाइप मैंने टेक्स्ट दिया है और वैल्यू यहाँ पे जॉन दिया है, तो यहाँ पे क्या आएगा देखो, बाय डिफॉल्ट आपका जॉन आएगा, ठीक है। वैल्यू आप देख देते हो तो उसका बाय डिफॉल्ट आता है, जो भी रहता है जिस टाइप का आपका इनपुट टाइप है। रीड ओनली, अगर आपने इनपुट टाइप को सपोज इनपुट टाइप टेक्स्ट लिया है, उसमें आपने रीड ओनली डाल दिया है, तो क्या होगा, ये सिर्फ रीड ओनली होगा, इसको आप एडिट नहीं कर सकते। देखो मैं एडिट करने को ट्राई कर रहा हूँ, नहीं हो रहा है। तो जिसमें भी आप रीड ओनली डालोगे वो सिर्फ रीड ओनली रहेगा, वो एडिटेबल नहीं बढ़ेगा। डिसेबल जैसे कि मैंने बोला वो क्या हो जाएगा, डिसेबल, ठीक है। तो आप रीड ओनली और डिसेबल में कंफ्यूज नहीं होना। डिसेबल मतलब वो कुछ भी, देखो डिसेबल का जो कलर आता है वो भी अलग हो जाता है, यानी कि आप इसमें इसमें भी कुछ भी नहीं कर सकते। डिसेबल जैसे डाल दिया आपने यहाँ पे, तो यहाँ पे आप कुछ भी नहीं कर सकते और इसका कलर भी चेंज हो जाता है। ऑलराइट, उसके बाद आता है यहाँ पे डिसेबल के बाद size attribute. Size attribute mostly देखोगे तो यहाँ पे अगर मैंने देखो size is equal to fifty डाला है किसके अंदर, इनपुट टाइप टेक्स्ट के अंदर, तो क्या होगा यहाँ पे देखोगे तो इसकी साइज देखोगे कितनी बड़ी हो गई, और इसके अंदर मैं 50 लेटर्स टाइप कर सकता हूँ। ओके, 50 से ज़्यादा भी टाइप कर सकते, बट साइज़ क्या करता है, आपके इनपुट का साइज़ बढ़ा देता है, मतलब जो लेंथ बोल सकते हैं ना, विड्थ, वो बढ़ा देता है। जैसे यहाँ पे मैं 100 डालूंगा तो इसका भी विड्थ बढ़ जाएगा। अभी 4 डाला था, यहाँ पे देखो कितना बड़ा हो गया है। साइज़ क्या करता है, आप हर एक को जो इनपुट बॉक्स होता है उस साइज़ के हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हो। इसके अंदर अलग से विड्थ विड्थ भी डाल सकते हो, बस साइज़ इसका जो है बेस्ट एट्रीब्यूट है, उसको अगर आपको बड़ा छोटा करना है तो। Size attribute work with the following input type, किसके किसके साथ वर्क करता है, जो टेक्स्ट होता है उसके साथ वर्क करता है, इनपुट टाइप टेक्स्ट, फिर सर्च, टेलीफोन नंबर, फिर यूआरएल, ईमेल एड्रेस, पासवर्ड, ऑलराइट, ये सारी चीज़ के साथ आपका टाइप एट्रीब्यूट वर्क करता है। डेट टाइम ये सब के साथ नहीं करता है।
उसके बाद आता है मैक्स मैक्स लेंथ एट्रीब्यूट। इसमें क्या होता है, आप सपोज मैंने यहाँ पे क्या किया है, इनपुट टाइप दिया है, ओके, इसके अंदर तो मैक्स लेंथ नहीं दिया, इसके अंदर दिया है। जो पिन है, पिन का मैक्स लेंथ यहाँ पे फोर दिया, क्योंकि पिन नंबर क्या आप ज़्यादा एंटर नहीं कर सकते, ऑलराइट, पिन नंबर ज़्यादा एंटर नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ पे पिन का लेंथ फोर दिया है। तो मैं मोस्टली चार से पाँच नंबर का पिन नंबर होता है, तो यहाँ पे साइज मैक्स लेंथ फोर दिया है, तो आप इससे ज़्यादा एंटर नहीं कर सकते। देखो पिन नंबर मैं एंटर कर रहा हूँ, बट चार से ज़्यादा मुझे एंटर नहीं करना। मैक्स लेंथ मतलब उससे ज़्यादा एंटर नहीं कर सकते आप, मैक्स लेंथ मतलब यही होता है। मिन मैक्स हम लोग ने देखा डेट टाइम के अंदर हम लोग यूज़ कर रहे थे, राइट। किसके अंदर यूज़ कर सकते हो आप, नंबर के अंदर यूज़ कर सकते हो, रेंज के अंदर यूज़ कर सकते हो, डेट के अंदर, डेट टाइम के अंदर, मंथ के अंदर, टाइम के अंदर और वीक के अंदर, मतलब डेट टाइम वाले जितने थे उस सबके अंदर यूज़ कर सकते हो मिन मैक्स, और ऊपर से आप उसको यूज़ कर सकते हो किसके अंदर, रेंज के अंदर यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, उसके बाद आता है मल्टीपल, यानी कि अगर आपको सपोज यहाँ पे चूज फाइल वाला जो ऑप्शन है, इनपुट टाइप फाइल, इसके अंदर मल्टीपल फाइल आपको चूज करनी है। यानी कि देखो एक दो तीन फाइल मैं चूज कर रहा हूँ और इसको ओपन कर रहा हूँ, तो तीन तीन फाइल देखो कितनी फाइल मैंने सिलेक्ट की, तीन। तो मल्टीपल फाइल आपको सिलेक्ट करनी है, उस केस में आप मल्टीपल डाल सकते हो। For example input type file लिया है और इसमें डाल दिया है क्या, मल्टीपल। ऑलराइट, ये हो गया। उसके बाद पैटर्न तो हम लोगों ने देखा और प्लेस होल्डर भी देखा। प्लेस होल्डर क्या करता है, रिक्वायर्ड एट्रीब्यूट्स क्या होता है, ओके, बहुत ही इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है। रिक्वायर्ड क्या करता है, आपने सपोज इनपुट टाइप बनाया है, उसके अंदर उसको ब्लैंक छोड़ दिया, उसको सबमिट कर रहे हो, तो क्या बोल रहा है, please fill in this field, यानी कि आप उसको छोड़ नहीं सकते, ये रिक्वायर्ड है। या आपने कभी भी फॉर्म के अंदर देखा रहेगा स्टार मार्क आता है, रेड करके स्टार मार्क आता है। मैक्स लेंथ के पहले कराइए sir please repeat, max length के पहले, मैक्स लेंथ के पहले क्या था, ओके, तो यहाँ पे आपका अगर ने रिक्वायर्ड डाल दिया किसी भी इनपुट फील्ड में, ये रिक्वायर्ड किसी भी सबके साथ जाता है, तो किसी में भी रिक्वायर्ड डाल दिया इनपुट टाइप में, तो आपको ये चीज़ अगर वहाँ पे रेडियो बटन रहे तो उसको सिलेक्ट करना ही पड़ेगा, चेक बॉक्स रहेगा तो उसको चेक करना ही पड़ेगा। ऑलराइट, तो जिसमें भी आपने रिक्वायर्ड डाल दिया उसको ऐसा बोलेगा वो कि please fill in this field, यानी कि ये रिक्वायर्ड फील्ड आप इसको यूज़ करो। तो देखो किसके किसके साथ यूज़ करते हो, टेक्स्ट के साथ, सर्च के साथ, यूआरएल के साथ, टेलीफोन के साथ, ईमेल, पासवर्ड, ऑलमोस्ट मोस्टली सबके साथ यूज़ होता है required. Step attribute, step attribute आपके अंदर है क्या, ये स्टेप नहीं है, राइट, तो स्टेप नहीं देखते हैं हम लोग। उसके बाद बढ़ते हैं next, auto focus. Auto focus है तो ऑटो फोकस देख लेते हैं। यानी कि ऑटो फोकस अगर आपने इनपुट टाइप में सपोज यहाँ पे देखो इनपुट टाइप में अगर टेक्स्ट दिया है और यहाँ पे ऑटो फोकस दिया है, तो जैसे ही मैं यहाँ पे इसको लोड करता हूँ तो यहाँ पे देखना, मैं अगर टाइप करता हूँ, ये क्या हुआ, एक मिनट, इसको लोड, जैसे मैं देखो लोड किया वहाँ पे कर्सर आ गया और जैसे टाइप कर रहा हूँ वहाँ पे ही टाइप हो रहा है। ऑटो फोकस मतलब आपको आपका जो पेज है, आपका फॉर्म है, लोड होते ही आपका जो कर्सर है वो कहाँ फोकस होना चाहिए, कौन से इनपुट बॉक्स में फोकस होना चाहिए। मोस्टली आप ट्राई करते हो कि पहला जो इनपुट बॉक्स है वहाँ पे ऑटोमेटिक फोकस जाना चाहिए। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं इसको रिलोड करता हूँ, देखो तो मेरा इसको रिलोड करने पे कहाँ पे फोकस जा रहा है, देखो पहले पे ही जा रहा है। और इसमें पहले पे मैं विदाउट क्लिक में उस पर क्या कर रहा हूँ, एंटर कर सकता हूँ कोई भी वैल्यू। तो जिस भी आप जिस भी इसके अंदर डाल दोगे, ये ऑटो फोकस सपोज यहाँ से निकाल के मैं डाल देता हूँ नेक्स्ट वाले इनपुट बॉक्स में। ऑलराइट, और इसको मैं रन करता हूँ। एक्चुअली यहाँ पे रन नहीं, ये रीलोड करने पे होता है, ऑटो फोकस वर्क करता है, क्योंकि रीलोड करने पे पूरा पेज ही आपका रीलोड हो जाता है। तो फॉर एग्जांपल मैं इसको कॉपी करके अगर यहाँ पे ले लेते हैं, राइट, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ, और राइट एक काम करता हूँ मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ ऑटो फोकस का जो वैल्यू है। यहाँ पे देखो, तो मैंने क्या किया, देखो ऑटो फोकस को फिलहाल यहाँ पे अगर रिलोड करूँगा तो यहाँ पे फोकस होगा, ठीक है, यहाँ पे फोकस हो जाएगा। ओके, एक काम करते हैं, ब्राउज़र में ओपन करते हैं, ठीक है। तो देखो जैसे यहाँ पे रिलोड हो रहा है, कहाँ पे फोकस जा रहा है, पहले इनपुट बॉक्स पे जा रहा है। अगर ये फोकस निकाल दूँ और मैं डाल दूँ कहाँ पे, इनपुट टाइप यहाँ पे, तो अब देखना ये, इसको मैं वापस से ब्राउज़र में अगर रिलोड करता हूँ तो देखो ऑटो फोकस अब कहाँ गया, सेकंड पे गया, ठीक है। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखो ऑटो फोकस यहाँ पे डायरेक्टली कहाँ पे चले गया, सेकंड नंबर पे चले गया। इतना अच्छा सर हमारे कॉलेज में भी नहीं होता है। गाइस ये तो मैं बहुत भगा भगा के सिखा रहा हूँ, मोस्टली कुछ भी टाइप नहीं कर रहा हूँ, आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, नहीं तो हर एक चीज़ मैं टाइप करके सिखाता हूँ आपको। अगर देखना है तो अलेवेंथ स्टैंडर्ड का मेरा जो फर्स्ट चैप्टर का प्लेलिस्ट है वो जाके देखोगे तो आपको एक एक चीज़ क्लियर हो जाएगा। बट यहाँ पे अपने पास टाइम नहीं है, वन शॉट में सब कुछ आपको समझ में भी आना चाहिए और याद भी रहना चाहिए, तो मैं वैसा ट्राई कर रहा हूँ मेरे पास क्योंकि इतना टाइम नहीं है, राइट। तो इसलिए मैंने डायरेक्टली डब्ल्यू थ्री स्कूल से ही सिखा रहा हूँ, और डब्ल्यू थ्री जो आपका पूरा बुक बना है ना वो भी डब्ल्यू थ्री स्कूल से ही उठा के बनाया हुआ है, जितना आप देखोगे तो। तो ये था ऑटो फोकस। उसके बाद हाइट एंड विड्थ, ये तो सबको पता है यार, हाइट डालेंगे तो हाइट बढ़ जाएगा, विड्थ डालेंगे तो विड्थ बढ़ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, अगर मैंने यहाँ पे इस input type image, input type image में मैंने विड्थ डाल दिया तो यहाँ पे क्या हो गया, इसका विड्थ देखो इतना आ गया। ओके, यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, कोई भी, ओके ये बटन है एक्चुअली, इनपुट टाइप इमेज यहाँ पे, ओके किधर गया यार, हाँ तो यहाँ पे देखो विड्थ एट्रीब्यूट यूज़ हुआ है, विड्थ एंड हाइट। अगर मैं इसको यहाँ पे 148 कर दूँ तो देखो इसका विड्थ एंड हाइट कितना हो जाता है। ये देखो इसका विड्थ बढ़ गया। अगर मैं इसको भी 148, हाइट को भी 148 कर दूँ, इसका हाइट भी बढ़ जाएगा। ओके, तो इमेज एट्रीब्यूट यहाँ पे मैंने टाइप इमेज शायद नहीं बताता, राइट। तो टाइप इमेज में क्या होता है, आप जैसे इनपुट टाइप इमेज डालोगे और इसके अंदर क्या होता है, एक और एट्रीब्यूट यूज़ करना पड़ता है, यहाँ पे एस आर सी यूज़ करना पड़ेगा, यानी कि आपको इमेज का पार्ट डालना पड़ेगा। तो जैसे ही आप ऐसा करोगे तो आपको ये बटन बनेगा इमेज का, राइट। अगर आपको अपने बटन के अंदर इमेज यूज़ करना है तो आप क्या कर सकते हो, ऐसा कुछ यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका width and height. List attribute क्या होता है ये तो हम लोग बाद में देखेंगे, ये लिस्ट एट्रीब्यूट नहीं आना चाहिए। ओके, सब टैब्स क्लोज करते हैं पहले क्योंकि बहुत सारे टैब्स ओपन हो गए हैं। हाइट एंड विड्थ, फिर इसके बाद लिस्ट एट्रीब्यूट। ओके, उसके बाद देखते हैं ऑटो कंप्लीट। ऑटो कंप्लीट क्या करता है ये तो सबको पता रहेगा। आपने सपोज यहाँ पे कुछ सर्च किया मैंने, तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, ये ऑटो कंप्लीट कर रहा है, राइट। गूगल सर्च क्या करता है, जैसे मैं यहाँ पे डेमो सर्च करूंगा तो गूगल सर्च अपने आप डिटेक्ट करता है और उसको ऑटो कंप्लीट करता है। वैसे ही आपका ऑटो कंप्लीट एट्रीब्यूट होता है। ऑटो कंप्लीट में जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे डाला गया है पहला जो इनपुट, यहाँ पे देखो इनपुट टाइप, यहाँ पे ईमेल के अंदर ऑटो कंप्लीट डाला है, यहाँ पे ऑटो कंप्लीट एक्चुअली ऑफ किया गया है, तो मैं क्या करता हूँ इसको निकाल देता हूँ। ओके, तो ऑटो कंप्लीट आप क्या कर सकते हो, एक एक इन, इनपुट बॉक्स में डाल सकते हो या फिर ऑटो कंप्लीट आप फॉर्म के ऊपर भी डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे देखो एग्जांपल में पूरा फॉर्म के ऊपर डाल दिया गया। अगर मैं यहाँ पे सपोज सर्च करता हूँ, देखो दिख रहा है ये ऑटोमेटिक आ रहा है, जो भी मैंने यहाँ पे पहले टाइप किया रहेगा वो ऑटोमेटिक यहाँ आएगा। डेमो टाइप किया और नेक्स्ट टाइम मैं क्लिक करूँगा तो डेमो यहाँ पे जैसे ही मैं डी टाइप करूँगा, ओके यहाँ पे अभी देखो यहाँ पे जैसे मैं देखो जो भी मैं टाइप करूँगा वो मेरे को नेक्स्ट टाइम क्या करेगा, आपको बताएगा कि ये ऑटो कंप्लीट में आपको ये सिलेक्ट करना है क्या, आप वो सारी वो सारी चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हो। तो ऑटो कंप्लीट मतलब क्या होता है, ऑटो सजेशन देता है आपको। सर सी एस से ज़्यादा अच्छा IT है क्या, इलेवेंथ में या सॉरी ट्वेल्थ में, या फिर आपको क्या बोल रहे हो ट्वेल्थ HSC की बात कर रहे हो या फिर ग्रेजुएशन की बात कर रहे हो। ऑटो कंप्लीट के बाद आता है आपका यहाँ पे ऑलमोस्ट सब कुछ खत्म हो गया है, मिन मैक्स हाइट एंड और सब देख लिया हम लोग ने। तो देख लेते हैं क्या, हाइट विड्थ देख लिया, मल्टीपल देख लिया, उसके बाद auto focus, auto complete, required भी देख लिया। ऑलराइट, ऑलमोस्ट सब कुछ मैंने हम लोग ने क्या किया, जो भी इनपुट रेस्ट्रिक्शन वाले जितने भी थे सब कुछ कवर कर दिया है।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट, यहाँ पे देखोगे तो ये एग्जांपल है आपका इनपुट टाइप का। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, इसको कॉपी करके okay forms dot H T M L में रख लिया है। अब देखो इसका आउटपुट क्या आता है, ये तो फर्स्ट नेम लास्ट नेम दिखा रहा है, यही है क्या? हाँ यही है, right. First name last name, okay fine, okay no problem. क्या है ये देखो, इसको मैं आउटपुट में आपको दिखाता हूँ। तो ये जो आपका यहाँ पे कोड है, कभी कभी देखो आपको जो लास्ट का सातवां क्वेश्चन नंबर सातवां या आठवां रहता है, राइट, आठवें में आपको क्या आता है, प्रोग्राम्स आते हैं पाँच पाँच मार्क के। तो एक प्रोग्राम आपका HTML का आएगा और एक प्रोग्राम आपको जावास्क्रिप्ट का आएगा, ठीक है। तो वो दोनों करके जाना। यहाँ पे देखोगे तो ये प्रोग्राम ऐसा भी आ सकता है। यहाँ पे क्या किया है, सिंपली अलग अलग जो इनपुट टाइप मैंने आपको समझाए हैं वही इनपुट टाइप्स यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पे नेम दिया गया है, input type text, auto complete, यहाँ पे अलग अलग देखो जितने भी चीज़ें मैंने समझाई है सब कुछ इसके अंदर डाली गई हैं। ये सारा चीज़ मैं आपको एक पीडीएफ बना के या फिर इसका लिंक मैं शेयर कर दूंगा जहाँ से आप रेफर कर सकते हो, सारे प्रोग्राम्स अपने आप रन करके भी देख सकते हो ये सारी चीज़ें। ऑलराइट, इसके अंदर सिर्फ ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ेगी आपको। तो ये हो गया ऐसा, देखो सेम आपका जो यहाँ पे जनरेट हो रहा है सेम चीज़ यहाँ पे, यहाँ पे इमेज नहीं दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे देखोगे तो इनपुट टाइप इमेज है और ये इमेज मेरे पास फिलहाल नहीं है, इसलिए ये ब्रोकन इमेज दिख रहा है यहाँ पे। ऑलराइट, ग्रेजुएशन में मेरे हिसाब से दोनों ऑलमोस्ट इक्वल है, बट सीएस में क्या होता है आपको मोस्टली फिजिक्स केमिस्ट्री फिजिक्स भी रहता है या मैथ्स ज़्यादा रहता है थोड़ा। तो अगर हमको मैथ्स विस नहीं पढ़ना है तो आप B S C I T सिर्फ करोगे तो वहाँ पे सिर्फ IT वाले सब्जेक्ट रहेंगे। ऑलराइट, उसके बाद आते हैं एट्रीब्यूट्स ऑफ मेटा टैग आ जाते हैं हम। मेटा टैग क्या होता है, मेटा टैग क्या होता है किसी ने पढ़ा है? मेटा टैग मतलब क्या होता है, ये क्या करता है मेटा टैग, ये एग्जाम पे बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। मेटा टैग क्या होता है? Meta tag is a tag in HTML that describes some of the aspect of the content of web page. तो देखो मेटा टैग में जो भी लिखोगे आप ये वेब पेज पे दिखता नहीं है, ओके। ये क्या होता है, एक तरह का जादू समझ लो होता है। मेटा टैग आप HTML में लिखोगे तो वो दिखेगा नहीं, ओके। बट ये क्या करेगा, आपका जो वेब पेज है इसका सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में यूज होता है। अब बोलोगे सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है, तो गाइस सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन मतलब आपके वेबसाइट की रैंकिंग बढ़ाने के लिए, यानी कि आप सपोज कुछ भी सर्च कर रहे हो, आपका IT exam चल रहा है, राइट। अब IT exam चल रहा है तो उसमें आप सर्च करोगे कि 12th IT Maharevision या कुछ IT lectures, ऐसा सब सर्च करोगे तो वहाँ पे देखो जिसका जिसका जिसके वीडियो में ज़्यादा कीवर्ड्स रहेंगे, जिसके वीडियो में ज़्यादा ज़्यादा रिलेवेंट वर्ड्स रहेंगे, वही सर्च होके आपको ज़्यादा दिखेंगे ऊपर, राइट। तो गूगल यूट्यूब क्या करता है, जिसके ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, जिसके ज़्यादा कमेंट्स आते हैं, जिसके ज़्यादा लाइक्स आते हैं, या जिसके मैचिंग एकदम वर्ड्स रहते हैं जिसके वीडियो में या डिस्क्रिप्शन में या उसके टैग्स में, तो उसका रैंकिंग बढ़ा देता है वीडियो को, उसके ऊपर सबसे लिस्ट कराता है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन यही काम करता है, यानी कि मेटा टैग में भी यही होता है। जैसे कि वीडियो में हम लोग अलग अलग टाइप के टैग्स यूज़ करते हैं, hash tags and all use करते हैं, तो मेटा टैग में भी आप अपने वेबसाइट में भी ऐसा सब चीज़ें डाल सकते हो। हैश टैग नहीं डाल सकते बट कीवर्ड्स डाल सकते हो कि आपका वेबसाइट किस चीज़ से रिलेटेड है, ओके, डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो, इसका ऑथर कौन है, ये सारी चीज़ें आप डाल सकते हो। तो मेटा टैग क्या होता है, is a HTML tag that describe how aspect of the content of web page, मतलब वेब पेज के जो कंटेंट है वो कैसे हैं। ऑलराइट, ये मोस्टली किसके अंदर यूज होता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन या सर्च इंजन के लिए यूज होता है, या ये एग्जाम में आता है meta tag fill in the blanks में, या आपको मल्टीपल चॉइस में पूछा जा सकता है, ओके, या फिर सर्च इंफॉर्मेशन के लिए यूज होता है। कभी भी क्या होता है कि जो गूगल के क्रॉलर्स या गूगल का जो एल्गोरिदम्स होते हैं वो वेबसाइट की कंटेंट क्रॉल करके या वहाँ से कॉपी करके अपने पास रखते हैं। जब कोई सर्च करता है तो उससे रिलेटेड मैचिंग जो भी वेबसाइट है उसको दिखाता है। तो उसका काम, उसमें आपका काम होता है मेटा टैग का। This is empty tag, ये क्या होता है, एक एम्प्टी टैग होता है, याद रखना। ये टैग क्या होता है, एम्प्टी टैग होता है, यानी कि ये क्या होता है, सिंगुलर टैग, यानी कि इसके अंदर और भी कोई टैग अटैच नहीं होते हैं। सिंगुलर टैग यानी कि इसका ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग नहीं होता, ये अकेला टैग होता है। जैसे कि, और ये किसके अंदर लिखा जाता है, आपका हेड टैग के अंदर लिखा जाता है। यस, एसईओ चैप्टर आपका है, वहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं। ये मेटा टैग जो होता है वहाँ पे ही काम आता है। और इसका जो ये कहाँ पे लिखा जाता है, ये ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, कभी कभी कंफ्यूज कर दिया जाएगा आपको एग्जाम में कि ये बॉडी टैग में आता है क्या मेटा टैग, नहीं। याद रखना जो मेटा टैग होता है ये आता है आपका कहाँ पे, हेड टैग के अंदर रखा लिखा जाता है। और हेड टैग के अंदर भी टाइटल के अंदर नहीं लिखा जाता है, ये सिर्फ हेड टैग के अंदर रहता है, ठीक है। तो आपको मैं एग्जाम्पल दिखा देता हूँ मेटा टैग का। देखो मेटा टैग लिखने का तरीका क्या है वो दिखा देता हूँ पहले। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो हेड टैग के अंदर आप क्या लिखोगे, मेटा टैग लिखोगे। सबको पता है ना हेड टैग क्या होता है। हेड टैग के अंदर हम लोग टाइटल लिखते हैं और जो दूसरा टैग आता है हेड टैग के अंदर वो आता है मेटा टैग। और मेटा टैग क्या है, सिंगुलर टैग है, यानी कि इसके अंदर और कोई tag opening and closing tag नहीं है, सेल्फ क्लोजिंग टैग होता है, आप मान लो इसको। तो देखो मेटा टैग में पहला एट्रीब्यूट आता है कैरेक्टर सेट। ओके, तो कैरेक्टर सेट इसमें दो टाइप के आते हैं आपके। एक होता है देखो UTF, for example UTF eight and big five. UTF eight जो होता है इसके अंदर मोस्टली जो कैरेक्टर्स यानी A B C D and all, वो जो जितने भी कैरेक्टर्स आपको रिक्वायर्ड है वो सब इसके अंदर यूज़ कर सकते हो। बिग फाइव यूज़ करोगे तो अगर आपको चाइनीज़ कैरेक्टर यूज़ करना है तो वहाँ पे बिग फाइव आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
तो जितने भी इंडियन कैरेक्टर्स हम लोग यूज़ करते हैं वो यू टी एफ एट के अंदर कवर होता है, तो हमको मोस्टली ये वाला लिखते हैं जितने भी इंडियंस हैं। ऑलराइट, उसके अंदर आता है यहाँ पे नेम। नेम जो एट्रीब्यूट है इसके अंदर आप डिस्क्रिप्शन लिखते हो, इसके अंदर बहुत सारी वैल्यूज होती है। पहला तो होता है डिस्क्रिप्शन। डिस्क्रिप्शन में आप बता सकते हो कि आपकी जो वेबसाइट है किस बारे में है। यहाँ पे पूरा कंटेंट, दूसरा एट्रीब्यूट है कंटेंट। कंटेंट में आप डिस्क्राइब करते हो किस बारे में आपका एट्रीब्यूट सॉरी वेबसाइट है, अगर यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन लिखते हो। अगर यहाँ पे नेम के अंदर आप कीवर्ड लिखते हो तो कीवर्ड लिखते हो तो यहाँ पे आपको कीवर्ड लिखना है। आपके वेबसाइट से रिलेटेड जितना भी भर भर के टी, जैसे हम लोग हैश टैग्स या फिर टैग्स बनाते हैं ना, वैसे ही यहाँ पे आपके वेबसाइट से रिलेटेड जितने भी कीवर्ड है वो भर भर के यहाँ पे आपको लिखना है, ठीक है, ताकि आपकी वेबसाइट टॉप पे रैंक करे आपकी, अगर आपकी वेबसाइट कोई सर्च करेगा तो, ठीक है। उसके बाद ऑथर, ऑथर में मतलब आपका नाम, भाई इस वेबसाइट को बनाया किसने है, आपने। अगर आपने बनाया तो आपका नाम लिखो, जिसने भी बनाया उसका नाम लिख देने का। व्यू पोर्ट क्या होता है, व्यू पोर्ट आपके इसके अंदर है कि नहीं है, शायद व्यू पोर्ट नहीं है शायद, राइट। व्यू पोर्ट का यूज़ होता है, मैंने क्या बोला, HTML फाइव जो है ये क्या है आपका मोबाइल सपोर्ट लैंग्वेज, यानी रिस्पॉन्सिव वेबसाइट बनाने के लिए मोस्टली यूज़ होता है। तो यहाँ पे व्यू पोर्ट जो होता है इसके अंदर ऐसा लिखोगे आप width device width, width device width मतलब क्या होता है, जो डिवाइस के हिसाब से एडजस्ट कर ले, इनिशियल स्केल 1.0। तो ये आपके एग्जाम सिलेबस में नहीं, फिर भी बता देता हूँ। इससे क्या होता है, आपका जो ये है वेबसाइट है ये रिस्पॉन्सिव मतलब एडजस्ट होते रहता है अकॉर्डिंग टू किसके, अकॉर्डिंग टू डिवाइसेस, ठीक है। टैबलेट रहेगा तो उसके हिसाब से। तो देखो यहाँ पे अलग अलग जो भी मैंने बताया है इसके अंदर मैंने सब समझा दिया। नेम के अंदर हम लोग क्या लिख सकते हैं, नेम के अंदर डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, ऑथर का नाम लिख सकते हैं, कीवर्ड लिख सकते हैं या कॉपीराइट भी लिख सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल नेम के अंदर हम लोग ने अगर ऑथर लिखा तो कंटेंट के अंदर उस ऑथर का नाम लिखेंगे। Alright, content, name and author ये दोनों रिलेटेड है। अगर नेम में आप लिखते हो डिस्क्रिप्शन तो आप कंटेंट में वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन लिखते हो। अगर नेम में आप ऑथर लिखते हो तो आप क्या करोगे, कंटेंट में ऑथर का नाम लिखो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे नेम में लिखा है ऑथर तो कंटेंट में लिखा है बाल भारती। अगर नेम में लिखा है डिस्क्रिप्शन तो यहाँ पे लिखा है web advance web designing, okay. उसके बाद नेम में का कीवर्ड लिखा तो यहाँ पे आप कंटेंट में कीवर्ड लिखोगे तो नेम एंड कंटेंट दोनों रिलेटेड है, याद रखना। फिर इसके बाद कैरेक्टर सेट मैंने आपको बता दिया कि क्या होता है। कैरेक्टर सेट मतलब आपको कौन कौन से कैरेक्टर्स मोस्टली आपके वेबसाइट में किस टाइप के चाइनीज कैरेक्टर यूज होंगे तो ऐसा लिखोगे बिग फाइव। और अगर नॉर्मल इंडियन कैरेक्टर्स यानी A B C D and all जो भी यूज़ होते हैं वो सब के लिए यू टी एफ एट, इसके अंदर यू टी एफ एट के अंदर इंडियन कैरेक्टर सारे कवर होते हैं। फिर एच टी टी पी इक्विवेलेंट मतलब क्या होता है, अगर आपको सपोज आपका वेबसाइट है, अगर आप लिखते हो एच टी टी पी इक्विवेलेंट तो आपका वेबसाइट अगर आपको सपोज क्या करना है, हर पाँच सेकंड तीस सेकंड में रिफ्रेश करना है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो रिफ्रेश कंटेंट क्या लिखोगे फाइव, मतलब हर पाँच सेकंड में आपका वेबसाइट रिफ्रेश होगा। फिर इसके बाद H T T P equal set cookies, यानी कि आपका वेबसाइट कुकीज़, कुकीज़ मतलब क्या होगा, आपका वेबसाइट लोकली आपके वेबसाइट को डाउनलोड करके अपने वेब ब्राउजर में रखेगा, ओके।
अगर यहाँ पे कंटेंट देखो, यहाँ पे H T T P equivalent में कंटेंट यहाँ पे टाइप लिखा है, तो यहाँ पे कंटेंट टाइप, कंटेंट में क्या लिखा है, text H T M L, okay, character set big five, यानी कि ये सब साथ में डाल दिया गया है कि क्या है कैरेक्टर सेट क्या होगा, कंटेंट मेरा क्या है बता रहे हो कि आपके वेबसाइट का कंटेंट क्या है, टेक्स्ट और HTML है, राइट। टेक्स्ट टाइप क्या है, HTML, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो एच टी टी पी इक्विवेलेंट, यानी कि आपके वेबसाइट में किस टाइप का वेबसाइट बना रहे हो उसके बारे में। फिर इसके बाद आपका जो है, सपोज मैं वेबसाइट में लॉगिन करता हूँ, उसके अंदर कुछ कुछ भी आप उसके कुकीज़ या कुछ ऐसा आता है लोकल स्टोरेज में, उसको क्या करना है आपको रिफ्रेश करना है, ओके, या फिर रिफ्रेश नहीं कर रहे हो तो आपको क्या करना है, एक्सपायर करना है, यानी कि जो भी कुकीज़ या कुकीज़ मतलब आपको मैं समझा दूँ क्या होता है। फॉर एग्जांपल आप राइट क्लिक करोगे, इंस्पेक्ट में जाओगे तो यहाँ पे आता है एप्लीकेशन के अंदर देखो लोकल स्टोरेज आता है, फिर सेशन आता है, ये सब में आप डेटा स्टोर कर सकते हो, ठीक है। ये जो लोकल स्टोरेज ये सब है, इसमें डेटा स्टोर कर सकते हो, ऑलराइट। और या फिर यहाँ पे स्टोरेज आता है, ये सब भी आप डेटा स्टोरेज, तो ये सबको क्लियर करना है आपको, ठीक है। तो यानी कि आपको एक्सपायर करना है आपको इसको पर्टिकुलर टाइम के बाद, तो यहाँ पे एक्सपायर कंटेंट लिख सकते हो, फिर यहाँ पे यूज़र आईडी डाल सकते हो, फिर एक्सपायर कभी एक्सपायर करना है उसका डेट डाल सकते हैं। यहाँ पे देखो जैसे वेडनेसडे को आपको एक्सपायर करना है तो यहाँ पे डेट डाल दिया कि इस डेट पे एक्सपायर कर देना है, ऐसा चीज़ है, ठीक है। एवरी वेडनेसडे को क्या होगा, एक्सपायर हो जाएगा अगर सिर्फ यहाँ पे वेडनेसडे डालोगे तो, ऑलराइट। तो यही सारी चीज़ें थी इसके अंदर। आपको एक मेटा टैग, राइट, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। देखो यहाँ पे जो मैंने सब बताया यहाँ पे सेम चीज़ें लिखी गई हैं। View port, H T T H T P equivalent refresh, ये बहुत बार पूछा जाता है रिफ्रेश वाला, okay, view port and alls, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे कवर कर दी। आप इसको अब पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या होता है अब मेटा टैग। सर ये चैप्टर सबसे बड़ा क्या, यह सबसे बड़ा चैप्टर यही है। ऑलराइट गाइस, इसके बाद आ जाते हैं हम CSS पे। देखो इसका यूजेस क्या है, जैसे कि इसका यूजेस यहाँ पे दिखाया गया है, यही चीज़ है। इसका यूज़ कैसे करना है, आपको ऐसे लिखना है, हेड टैग के अंदर ऐसा सब लिखना है, character set, UTF, name, view port. I hope ये समझ में आ गया रहेगा। ऑलराइट, अब आते हैं हम पढ़ने वाले हैं CSS। CSS पे आ जाते हैं। CSS क्या होता है, अब थोड़ा फास्ट जाएंगे हम लोग क्योंकि कितना टाइम हो गया, 141, यानी कि आपका साढ़े बारह स्टार्ट हुआ, राइट, ऑलमोस्ट डेढ़ घंटा होने आ गया। तो अब इसको आधा या एक घंटे में ख़त्म कर देते हैं।
ऑलराइट, तो यहाँ पे अब CSS में देखो क्या होता है। CSS मतलब क्या होता है, cascading style sheet. CSS मतलब कैस्केडिंग स्टाइल शीट। ये क्या काम करता है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। आपके वेबसाइट को अगर ब्यूटीफुल बनाना है तो हम लोग क्या यूज करेंगे, कैस्केडिंग स्टाइल शीट। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखोगे तो क्या है, CSS का फुल फॉर्म कभी कभी पूछा जाता है कि क्या फुल फॉर्म होता है, तो कैस्केडिंग स्टाइल शीट होता है। ये HTML फाइव के अंदर यूज किया जाता है। और देखो CSS stand for this, CSS describe how HTML elements are to be displayed on the screen, मतलब आपके एलिमेंट्स कैसे दिखेंगे वो सारा चीज़ यहाँ पे पूरा बताया गया है। Okay, it control the layout of the multiple web page all at once, यानी कि अगर आपको CSS के through multiple website, multiple web pages का कंटेंट मॉडिफाई करना है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि क्या CSS multiple web pages का वेबसाइट के कंटेंट, वेब पेजेस के कंटेंट को मॉडिफाई कर सकता है, तो यस, ये एक ही टाइम में बहुत सारे वेब पेजेस को मॉडिफाई कर सकता है। ओके, ये मोस्टली क्या करता है, लुक एंड फील को आपका चेंज करता है, ब्यूटीफुल बनाता है आपके वेबसाइट को। ओके, CSS दिखता कैसे है, तो देखो CSS लिखने का तरीका क्या होता है, तो पहले आपको लिखना पड़ेगा सिलेक्टर। सिलेक्टर यानी कि आपका इसके अंदर कौन सा एलिमेंट्स रहेंगे HTML के, H one tag, P tag, कौन सा, कोई भी इमेज टैग, कुछ भी हो सकता है। तो सिलेक्टर मतलब कौन से एलिमेंट्स इसके अंदर रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन ब्लॉक, इसके अंदर पूरा का पूरा आप क्या देने वाले हो, colour, okay, font size, font family, जो भी रहेगा इस करली ब्रेसेस के अंदर आपको लिखना है। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखोगे तो इसको जो करली ब्रेसेस है इसको बोला जाता है डिक्लेरेशन ब्लॉक। ये एग्जाम में पूछा जाता है सिलेक्टर क्या होता है, ये ब्लॉक क्या होता है, डिक्लेरेशन ब्लॉक क्या होता है, जिसके अंदर आप पूरा का पूरा प्रॉपर्टीज एंड वैल्यूज जो है आप इसके अंदर लिखते हो। तो देखो इसके अंदर कलर के अंदर क्या आता है, येलो आता है। फॉन्ट साइज आपका देखो क्या है, तो ये कलर क्या है यहाँ पे, कलर एक प्रॉपर्टी है और येलो क्या है उसकी एक वैल्यू है। फॉन्ट साइज क्या हो गया, एक प्रॉपर्टी हो गया। 11 पिक्सल क्या हो गया, इसकी एक वैल्यू हो गई, राइट। तो आपका जो पूरा का पूरा बोलते हैं CSS लिखने का यही तरीका है। अब CSS के भी बहुत सारे टाइप होते हैं, बहुत सारे, मतलब दो टाइप मेन होते हैं इसके, एक होता है इनलाइन CSS, एक होता है एक्सटर्नल CSS। ओके, तो देखो सिलेक्टर हम लोगों ने पढ़ा क्या होता है, selector indicate HTML element that you want to style. जिस भी एलिमेंट को आपको स्टाइल करना है वो सिलेक्टर होता है। वो H one tag, body tag, कुछ भी हो सकता है, हेड टैग एंड ऑल को छोड़ के बाकी बॉडी टैग के अंदर जितने भी टैग्स आप लिखते हो वो सारे होते हैं। उसके बाद डिक्लेरेशन ब्लॉक में हम लोगों ने देखा क्या लिखते हैं हम लोग। हम लोग ने मोस्टली जो भी प्रॉपर्टीज एंड वैल्यूज लिखते हैं, और अगर आपको मल्टीपल प्रॉपर्टीज एंड वैल्यू लिखनी है तो उसको सेमी कॉलन से आपको सेपरेट करना पड़ेगा, ठीक है।
ऑलराइट, इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट डिक्लेरेशन ब्लॉक के बाद प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी हम लोग ने देखा जैसे कलर, बैकग्राउंड कलर, फिर इसका ई, फिर इसका उसका फॉन्ट साइज, ये सब क्या है, प्रॉपर्टी होती है। वैल्यू में उसका क्या दे रहे हो, फॉन्ट साइज 32, 40, ये सब देते हो, वो उसकी वैल्यू हो जाती है। ओके, अब देखते हैं types of CSS। Types of CSS में क्या आता है आपका, एक इनलाइन CSS आता है, एक होता है एम्बेडेड स्टाइल या फिर इंटरनल CSS, ये एक होता है एक्सटर्नल CSS। ये तीन टाइप होते हैं। मोस्टली इसमें से इनलाइन CSS, एक्सटर्नल CSS ज़्यादा पूछा जाता है, फिर भी तीनों के बारे में हम बातें करेंगे यहाँ पे और इसके ऊपर मजबूत वाला डिस्कशन करेंगे। Alright, internal inline CSS, inline style sheet मतलब आप जब ये सारा जो चीज़ है ना, ये जो मैंने बताया है, इसको HTML file के अंदर ही लिखते हो तो उसको बोलते हैं इनलाइन या फिर इंटरनल CSS। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो, आ, इसका एग्जांपल के लिए यहाँ पे जाते हैं हम लोग। ओके, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हो, इसका फॉन्ट साइज मैं थोड़ा बढ़ा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे। ऑलराइट, अब देखो यहाँ पे क्या है, ये है आपका इंटरनल या इनलाइन CSS का एग्जाम्पल। तो इनलाइन CSS मतलब देखो क्या होता है, आपने नॉर्मली आपने HTML टैग लिखा, हेड टैग लिखा, हेड टैग के अंदर आपने क्या लिखा, ये स्टाइल लिखा। स्टाइल देखो ये वाला चीज़ आपने नया देखा रहेगा, स्टाइल टैग। स्टाइल टैग के अंदर हम लोग क्या करते हैं, पूरा का पूरा आपका जो है CSS लिखते हैं। तो अगर आप हेड टैग के अंदर ऐसा स्टाइल लिखते हो, स्टाइल टैग के अंदर आप देखो तो क्या लिखा है आपका, पहले तो सिलेक्टर लिखा है, सिलेक्टर में क्या लिखा है एच वन, यानी कि एच वन टैग को आपको कलर देना है क्या, रेड। अगर मैं इसका आउटपुट देखने जाऊं तो यहाँ पे देखोगे तो एच वन टैग को कितना कलर आ रहा है, रेड कलर आ रहा है। ऑलराइट, तो यहाँ पे ये सिलेक्टर हो गया, ये आपका डिक्लेरेशन ब्लॉक हो गया, ये आपकी प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी हो गई, ये उसकी वैल्यू हो गई। और इसको इनलाइन या इंटरनल CSS क्यों बोला जाता है, क्योंकि हम लोग इसको HTML file के अंदर ही लिखते हैं। ऑलराइट, अगर आपको CSS लिखना है HTML file के अंदर तो हम लोग क्या कर सकते हैं, सर आप वीएस कोड यूज़ करते हो, यस मैं वीएस कोड यूज़ करता हूँ। तो आपको क्या करना पड़ेगा, स्टाइल टैग के अंदर इसको ऐसा लिखना पड़ेगा इस, ओके, तो इनलाइन CSS लिखने का तरीका ये है। ऑलराइट, तो ये एग्जांपल हो गया, ये जो प्रोग्राम है मैंने वही उठा के वहाँ पे डाला है, तो यही उसका देखोगे तो ये सेम आउटपुट आ रहा है। उसके बाद आप क्या-क्या स्टाइल कर सकते हो CSS प्रॉपर्टीज में देखते हैं हम लोग। कलर स्टाइल कर सकते हो, यानी कि कोई भी टेक्स्ट का कलर आप स्टाइल कर सकते हो, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे एक एक फटाफट आपको दिखाऊं CSS प्रॉपर्टीज, तो देखो पहला क्या है, कलर है। तो सबको पता है कलर का क्या यूज़ है। यहाँ पे कलर का जो यूज़ है वो है आपका जो जो भी टेक्स्ट रहेगा उसको कलर देने का। तो देखो फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो टेक्स्ट को अगर कलर देना है तो आप क्या यूज़ करोगे, colour attribute sorry colour property use करोगे। अब देखो यहाँ पे जैसे एच वन टैग है, इसको कलर देना है तो हम यूज़ करेंगे क्या, एच वन कलर और कलर कोड, या फिर हम यहाँ पे येलो ग्रीन ब्लू ये भी डाल सकते हैं। ये इंटर ये इनलाइन CSS आपका इनलाइन CSS, ओके, ये आपका इनलाइन CSS का एग्जांपल मैं बता रहा हूँ आपको। ओके, तो ये हो गया कलर। देखो जहाँ पे मैंने क्या लिखा, स्टाइल टैग लिखा, स्टाइल के अंदर आपको एच वन लिखा, एच वन के अंदर कलर लिखा कर्ली ब्रेसेस में, उसके बाद उसका कलर दे दिया। तो ये एच वन टैग जो है देखोगे तो क्या हो गया, ऐसा कलर का आ गया। तो ये हो गया कलर एट। उसके बाद आता है आपका क्या, बैकग्राउंड कलर। बैकग्राउंड कलर मतलब आप जैसे अगर इसको आपने बैकग्राउंड कलर दिया, जैसे कि बॉडी बैकग्राउंड कलर येलो, तो आपका जो बॉडी रहेगा उसका पूरा का पूरा बैकग्राउंड क्या हो जाएगा, येलो हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखोगे तो अगर हम लोग यहाँ पे जाए, ओके किधर चले गया ये, हाँ यहाँ पे देखो फॉर एग्जांपल यहाँ पे बैकग्राउंड कलर ये देखो, तो यहाँ पे अगर मैंने देखो बॉडी के अंदर क्या किया, बॉडी के अंदर मैंने बैकग्राउंड कलर दिया और पूरा का पूरा आपका वेब पेज जो होगा उसमें क्या आ जाएगा, कलर आ जाएगा। ऑलराइट, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, फटाफट देखते हैं इसको। नेक्स्ट क्या है, फॉन्ट वेट। फॉन्ट वेट क्या करेगा, अगर बोल्ड इटैलिक ऐसा सब करना है, फॉर आपके फॉन्ट को बोल्ड करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, फॉन्ट वेट यूज़ करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं लिखता हूँ फॉन्ट और यहाँ पे वेट लिखता हूँ, तो देखो फॉन्ट वेट क्या होगा, यहाँ पे देखो फॉन्ट वेट दिया है। अगर मैं नॉर्मल दूंगा तो नॉर्मल आएगा, फॉन्ट वेट अगर लाइटर दूंगा तो उससे थोड़ा सा क्या होगा, वो डार्क दिखेगा। उसके बाद बोल्ड दूंगा तो ये देखो पूरा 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 फॉन्ट बोल्ड में आएगा। यहाँ पे आप वैल्यूज भी डाल सकते हो हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, तो जैसे डालोगे वैसे उसका बोल्ड क्या होगा, वो बड़ा होते जाएगा। ओके, उसके बाद आता है आपका फॉन्ट स्टाइल। इसके अंदर क्या कर सकते हो आप, जैसे कि अलग अलग आपको क्या चाहिए रहता है फॉन्ट की स्टाइल, इटैलिक, ऑब्लिक, नॉर्मल, तो इसके अंदर भी आप ये यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल फॉन्ट स्टाइल यहाँ पे जाओगे, ओके, तो यहाँ नॉर्मल, इटैलिक, ऑब्लिक, इसका एग्जांपल हम लोग देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे नॉर्मल डाला है तो नॉर्मल आ रहा है, देखो इटैलिक डाला है तो इटैलिक आ रहा है, ये है आपका ऑब्लिक, थोड़ा सा क्या हो रहा है, ये डार्क आ रहा है और इटैलिक में आ रहा है, ठीक है। तो ये आता है आपका क्या देखोगे तो Font style normal italic and oblique. फिर इसके बाद टेक्स्ट डेकोरेशन, अब मैं फटाफट आपको सिर्फ ये बता दे रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। टेक्स्ट डेकोरेशन क्या करता है, अगर आपके फॉन्ट को क्या करना है, अंडरलाइन एंड ऑल करना है, underline, over strike, under strike, ये सब करना है, स्ट्राइक करना है, तो क्या करना पड़ेगा आपको, ये यूज़ करना पड़ेगा फॉन्ट टेक्स्ट डेकोरेशन। ओके, तो यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट डेकोरेशन। देखो यहाँ पे टेक्स्ट डेकोरेशन में अगर देखो यहाँ पे क्या किया, पहला ओवरलाइन, ओवरलाइन मतलब ऊपर से लाइन जाएगा, लाइन थ्रू मतलब उसके बीच से लाइन जाएगा, अंडरलाइन मतलब अंडरलाइन नीचे से रहेगा, ओवरलाइन अंडरलाइन दोनों रहेगा तो ऊपर नीचे दोनों आएगा। ठीक है, ये टेक्स्ट डेकोरेशन हो गया। फिर टेक्स्ट अलाइन हो गया। टेक्स्ट अलाइन क्या करेगा, ये आपके टेक्स्ट को लेफ्ट राइट ये सब ये करेगा। ठीक है, मतलब उसको टेक्स्ट, अगर आपको टेक्स्ट लेफ्ट में लेके जाना है, राइट में लेके जाना है, तो आप क्या कर सकते हो, उसको अलाइन कर सकते हो। तो यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी है लेफ्ट राइट सेंटर जस्टिफाई, ये सब आप यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, इसका भी एग्जांपल अगर मैं दिखा दूँ आपको तो यहाँ पे आप जाओगे, यहाँ पे लिखना है टेक्स्ट, क्या लिखोगे, टेक्स्ट अलाइन। एक होता है अलाइन आइटम भी, उसमें डिफरेंस रख, याद रखना। टेक्स्ट अलाइन अगर आपके देखोगे तो, तो बाय डिफॉल्ट आपका जो भी रहेगा वो सब क्या रहेगा, लेफ्ट में अलाइन रहेगा। अगर आपको राइट टॉप बॉटम ये सब, टॉप बॉटम नहीं होता याद रखना, हॉरिजॉन्टली आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे सेंटर किया है तो देखो सेंटर आ गया है, उसके बाद लेफ्ट किया है तो यहाँ पे देखोगे तो ये पूरा का पूरा लेफ्ट, ये जस्टिफाई है यहाँ पे। ओके, ये सेंटर में किया गया है तो ये पूरा का पूरा सेंटर में आ गया। ये लेफ्ट अलाइन है तो पूरा का पूरा देखो लेफ्ट में आ गया, ये राइट है तो पूरा का पूरा राइट में आ गया। जस्टिफाई देखोगे तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा जस्टिफाई है। ऑलराइट, उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट, क्या है अपना फॉन्ट फैमिली, यानी कि अगर आपको फॉन्ट का स्टाइल चेंज करना अलग अलग तो उसके लिए आप फॉन्ट फैमिली यूज़ कर सकते हो। फॉन्ट साइज यानी कि आपको फॉन्ट का साइज चेंज करना है, अलग अलग फॉर्म मतलब साइज बढ़ाना है या छोटा करना है, तो उसके लिए आप लिखोगे फॉन्ट साइज, उसके बाद फॉन्ट का यहाँ पे नंबर लिखोगे। ओके, उसके बाद यहाँ पे यूनिट लिखते हो। फॉन्ट मतलब कैसे बढ़ाना है आपको, पिक्सल में बढ़ाना है, इंचेस में बढ़ाना है, मिलीमीटर में बढ़ाना है, सेंटीमीटर में बढ़ाना है, पॉइंट में बढ़ाना है। तो ये अलग अलग टाइप है, मतलब पिक्सल इन इन आई एन मतलब इंचेस, एम एम मतलब मिलीमीटर, सी एम मतलब सेंटीमीटर, पी टी मतलब पॉइंट। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखोगे तो टेन पिक्सल लिखा है, यहाँ पे आप पी एक्स यहाँ पे I I N M M C M ये सब लिख सकते हो। फिर इसके बाद आता है लेटर स्पेसिंग। अगर आपको लेटर्स के बीच में स्पेस बढ़ाना है तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हो लेटर स्पेसिंग। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आओगे देखोगे तो लेटर स्पेसिंग, यहाँ पे भी हम पिक्सल पॉइंट ऐसा में देते हैं। यहाँ पे देखो इस लेट इसके बीच में लेटर्स के बीच में देखो कितना ज़्यादा स्पेस है, ठीक है। अगर यहाँ पे देखो लेटर्स के बीच में कितना कम स्पेस है, यहाँ पे उससे कम है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा है। ऑलराइट, उसके बाद आते हैं डेफिनेशन। ओके, उसका देखो पैडिंग क्या होता है, border, background image, background repeat, margin left. इसमें से मैं पैडिंग बता देता हूँ क्या होता है, क्योंकि पैडिंग पैडिंग और मार्जिन में लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या होता है। सबको लगता है कि पैडिंग और मार्जिन सेम होता है, जी नहीं, पैडिंग मार्जिन सब कुछ अलग अलग होता है। देखो पैडिंग मार्जिन में मैं डिफरेंस बताता हूँ। देखो पैडिंग क्या होता है, पैडिंग मतलब अगर ये सपोज ये ब्लॉक है, इसके बीच में आपको जगह बढ़ानी है तो आप क्या करोगे, पैडिंग यूज़ करोगे। फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या गया, एक पैराग्राफ लिया गया है, यहाँ पे एक पैराग्राफ पी लिया गया है, इसके अंदर ई एक्स वन एक क्लास बनाया गया। अब क्लास क्या है वो मैं बताता हूँ आपको। उसके अंदर पैडिंग दिया गया है थर्टी फाइव पिक्सल, तो क्या होगा, इसके अंदर जो है ना, इसके अंदर जगह बनेगा, ये जो है ना इसके अंदर जगह बनेगा। पैडिंग और डिफ और मार्जिन में क्या डिफरेंस होता है, मार्जिन दोगे अगर तो ये क्या करेगा, ऊपर नीचे या लेफ्ट राइट, मतलब ये पूरा ब्लॉक क्या करेगा, ऊपर नीचे होगा। बट पैडिंग दोगे तो इसके आजू बाजू जगह क्या होता है, बढ़ता है। ऑलराइट, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ हंड्रेड पिक्सल, तो अभी देखना कितना ज़्यादा, देखो इस टेक्स्ट के आजू बाजू जगह क्या हो गया, बढ़ गया। बट अगर मैं मार्जिन देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल इस एच वन में, ये एच वन क्या है, एच वन के अंदर मैं मार्जिन देता हूँ, सपोज करो यहाँ पे लिखता हूँ क्या, एच वन, और उसके बाद यहाँ पे लिखता हूँ मार्जिन हंड्रेड लिखता हूँ। तो मार्जिन में क्या होता है, देखो मार्जिन लेफ्ट एंड राइट भी होता है, तो मैं इसको लेफ्ट दे देता हूँ, ठीक है, ओके, पिक्सल देना है यहाँ पे। तो अब देखो मार्जिन लेफ्ट दिया तो ये क्या हो गया, यहाँ से इधर खसक गया, यानी कि आजू बाजू कितना स्पेस चाहिए हम उसके लिए क्या करेंगे, मार मतलब आप पैडिंग में क्या होता है कि ये आपके आजू बाजू जगह क्रिएट करता है, मार्जिन क्या करता है उसको आपको ऊपर नीचे खसकाता है, यानी कि आपको आपको क्या करना है, मार्जिन देना है अगर लेफ्ट, तो वो क्या करेगा, लेफ्ट से आपको इधर खसका देगा। अब मैं बोलूँगा मार्जिन बॉटम, ठीक है, तो आपको देखो मार्जिन बॉटम दिया तो क्या हो गया, ये इधर ही है, लेकिन उसने आप इसके और इसके बीच में क्या किया, मतलब मार्जिन क्या करना है, अगर मार्जिन यूज़ करना है तो क्या होता है डिफरेंस मैं बता देता हूँ। मार्जिन मतलब अगर सपोज करो यहाँ पे आपके दो ब्लॉक है, दो डिवीजन है या दो एलिमेंट्स है, इन दोनों के बीच में अगर स्पेस बढ़ाना है तो आप क्या लिखोगे, मार्जिन। बट इस पैडिंग कब यूज़ करोगे, जब इस सपोज इस ब्लॉक को और बड़ा करना है, इस ब्लॉक में और स्पेस बढ़ाना है, तो उस केस में आप यूज़ करोगे पैडिंग। तो इस ब्लॉक के अंदर पैडिंग यूज़ करोगे तो इसके अंदर स्पेस बढ़ेगा। अगर इसमें दोगे मार्जिन लेफ्ट तो इन दोनों के बीच में स्पेस बढ़ जाएगा। समझ में आया मार्जिन और पैडिंग में डिफरेंस क्या होता है। अगर दो एलिमेंट्स के बीच में कहीं ऊपर नीचे या दाएं बाएं जगह बढ़ाना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा मार्जिन। अगर इसी एलिमेंट के अंदर आपको जगह बढ़ाना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा पैडिंग। यही डिफरेंस होता है मार्जिन और पैडिंग में। तो आपको सिर्फ यहाँ पे मार्जिन लेफ्ट दिया है, इसके अंदर भी P X, P T, centimetre यही सब होता है। पी एक्स मतलब पिक्सल होता है। ओके, उसके बाद तो बॉर्डर आता है। बॉर्डर मतलब क्या कर सकते हो आप, किसी भी एलिमेंट्स के आजू बाजू बॉर्डर डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखोगे तो बॉर्डर लिया गया है। ओके, तो बॉर्डर के भी अलग अलग इसके अंदर टाइप्स होते हैं, वो मैं बता देता हूँ आपको। देखो यहाँ पे ये बॉर्डर का एग्जाम्पल है, इसमें आप क्या क्या कर सकते हो। देखो बॉर्डर विड्थ, बॉर्डर स्टाइल, ये सब भी डाल सकते हैं। फिलहाल हम लोग बॉर्डर देखते हैं। तो देखो किसी का भी बॉर्डर डालना है तो ऐसा कर डाल सकते हो आप। डॉटेड बॉर्डर डालना है तो यहाँ पे आप लिखोगे क्या, देखो बॉर्डर में क्या लिखना है, पहले आपको कितना बॉर्डर की साइज कितनी रहेगी वो लिखोगे। उसके बाद आपको लिखना है सॉलिड रहेगा, डॉटेड रहेगा। अगर यहाँ पे डॉटेड लिखोगे तो यहाँ पे बॉर्डर आपका डॉटेड आएगा, सॉलिड लिखोगे तो आपका बॉर्डर सॉलिड आएगा। ठीक है, उसके बाद आप क्या करोगे, बॉर्डर का कलर डाल सकते हो, थर्ड पैरामीटर। तो यहाँ पे आपका बॉर्डर का जो भी यहाँ पे स्पेसिफाई करोगे वहाँ पे कलर आएगा। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका बॉर्डर। यहाँ पे solid, double, groove, ridge, insert, ये सब चीज़ आप यूज़ कर सकते हो बॉर्डर के अंदर। फॉर एग्जांपल हर एक का एग्जांपल अगर मैं आपको बताऊँ CSS बॉर्डर में, तो देखो यहाँ पे देखो हर एक एग्जांपल, ये क्या है आपका डॉटेड बॉर्डर है, ये आपका क्या है डैश बॉर्डर है, इसके अंदर डैश डैश आता है, ये सॉलिड बॉर्डर है। उसके बाद ये है आपका डबल बॉर्डर, दो दो बॉर्डर आ रहा है। ग्रुप बॉर्डर मतलब देखोगे तो थोड़ा यहाँ पे अलग सा दिख रहा है बॉर्डर। रिज बॉर्डर मतलब क्या दिख रहा है यहाँ पे देखोगे तो एक थ्री में दिख रहा है, थोड़ा थ्री इफेक्ट आ रहा है आपको। इंसर्ट इंसर्ट बॉर्डर मतलब देखोगे तो ये थोड़ा अंदर की तरफ दिख रहा है बॉर्डर। आउटसाइड बॉर्डर मतलब थोड़ा उठा हुआ दिख रहा है। नो बॉर्डर मतलब कुछ भी बॉर्डर नहीं आएगा। हिडन मतलब बॉर्डर इसमें भी नहीं दिखेगा। मिक्स बॉर्डर में आपको क्या करेगा, मिक्स बॉर्डर यहाँ पे डॉटेड, डबल और सॉलिड बॉर्डर दिख रहा है। तो ये सब लिखते कैसे यहाँ पे देखोगे तो बॉर्डर स्टाइल, डॉटेड, डैश, या फिर आप क्या कर सकते हो बॉर्डर का मैंने क्या बोला दूसरा प्रॉपर्टी, जैसे बॉर्डर यहाँ पे डबल, उसके बाद उसका साइज डाल सकते हो थ्री पिक्सल, उसके बाद उसका कलर भी दे सकते हो। ऑलराइट, उसके बाद आते हैं हम बैकग्राउंड इमेज। आप क्या कर सकते हो, किसी का बैकग्राउंड इमेज डाल सकते हो।
ओके, CSS सबसे बड़ा था, इसके बाद तो फटाफट हो जाएगा, कुछ है नहीं, क्योंकि CSS में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है आपको एमसीक्यू या मैच द फॉलोइंग या फिलिंग द ब्लैंक्स में, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। दो बजिया, इसको ढाई बजे तक ख़त्म करते हैं ये चैप्टर को। ऑलराइट गाइस, तो यहाँ पे आता है एक्सटर्नल सी एस, सॉरी यहाँ पे हम ना अपना बैकग्राउंड इमेज भी बाकी था, तो बैकग्राउंड इमेज भी मैं दिखा देता हूँ आपको कैसा रहता है बैकग्राउंड इमेज। किधर, ओके कहाँ पे चले गया, बहुत सारे टैब ओपन हो गए। ऑलराइट, अपने को क्या चाहिए, बैकग्राउंड इमेज, राइट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे बैकग्राउंड इमेज, यहाँ पे आ गया बैकग्राउंड इमेज। तो देखो बैकग्राउंड इमेज यूज़ कैसे किया जाता है, सिंपल आपको लिखना है बैकग्राउंड इमेज, ऑलराइट, जिसके अंदर भी बैकग्राउंड देना है उसके अंदर लिखना है बैकग्राउंड इमेज। फिर इसके बाद यहाँ पे एक चीज़ यूज़ किया जाता है यूआरएल। यूआरएल किसका यूआरएल, ये है आपके इमेज का यूआरएल, ऑलराइट। तो इमेज का यूआरएल यानी कि यहाँ पे आपको जो भी इमेज का पाथ रहेगा वो यहाँ पे डालना है। वो आपके वेबसाइट से भी हो सकता है या फिर आपके लोकल कंप्यूटर में भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखोगे तो द बैकग्राउंड इमेज प्रॉपर्टी ऐसा, ये क्या है आपका पेपर डॉट जी I F करके डाला है। तो यहाँ पे पूरा पेपर बैकग्राउंड में पूरा कहाँ पे आ रहा है, इमेज आ रहा है, किसके अंदर आ रहा है, ये आपके बॉडी के अंदर आ रहा है, ऑलराइट। उसके बाद बैकग्राउंड कलर भी यूज़ कर सकते हो। अगर मैं बैकग्राउंड इमेज निकाल दूँ तो ये पूरा का पूरा बैकग्राउंड कलर देखोगे तो जो दिया है यहाँ पे बैकग्राउंड कलर आ रहा है। अब ये बैकग्राउंड रिपीट क्या है, बैकग्राउंड रिपीट क्या होता है, यानी कि अगर आपने लिखा बैकग्राउंड रिपीट रिपीट तो आपका जो इमेज है वो रिपीट होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बैकग्राउंड रिपीट अगर हम देखें तो यहाँ पे देखोगे तो बैकग्राउंड रिपीट सिर्फ वाई पे दिया है। बैकग्राउंड रिपीट अगर मैं नो देता हूँ तो ये रिपीट नहीं होगा, ये एक्चुअली ये इमेज से पता भी नहीं चलेगा कि रिपीट हो रहा है। यहाँ पे मैं देता हूँ कार Images, ओके, तो इस यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसका पूरा एड्रेस कॉपी कर लेते हैं, ऑलराइट, और यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देते हैं इस कार के इमेज का। और देखो अब देखो क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इमेज क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है बार बार। यहाँ पे इमेज क्या हो रहा है देखोगे तो आपका रिपीट हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा बैकग्राउंड इमेज नो रिपीट, आप देखोगे तो इमेज रिपीट नहीं हो रहा, सारा इमेज गायब हो गया, सिर्फ एक इमेज दिखेगा आपको बैकग्राउंड में। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका बैकग्राउंड रिपीट। इसमें दो आता है, एक रिपीट एक नो रिपीट। रिपीट करोगे तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, रिपीट होता है। नो रिपीट क्या होता है, मतलब वो रिपीट नहीं होगा, दैट्स इट. फिर इसके बाद आता है आपका मार्जिन लेफ्ट, ये तो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। तो मैंने सारे कवर कर दिया आपको, कलर, बैकग्राउंड, जितने भी CSS की प्रॉपर्टी थी सब कुछ कलर कवर कर दिए। अब बहुत लोग बोलेंगे सर इसको याद कैसे करना है, देखो याद कैसे करना है, मैंने जो लिंक आपको दूंगा वहाँ से आपको जाके याद कर लेना है। याद मतलब यहाँ पे याद नहीं करना है, कलर मतलब आपको फॉन्ट का कलर देना है, बैकग्राउंड कलर मतलब आपको पूरे वेब पेज का बैकग्राउंड, फॉन्ट वेट मतलब क्या होगा आपका जो फॉन्ट का बोल्ड करना है उसको बोल्ड कर सकते हो, उसके अंदर अलग अलग नंबर से आप बोल्ड कर सकते हो। स्टाइल देना है या इटैलिक, उसको अलग अलग ऑब्लिक या नॉर्मल, तो आप उसके साथ फॉन्ट स्टाइल दे सकते हो। डेकोरेशन में हम लोग अंडरलाइन, ओवर स्ट्राइक, ओके, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। टेक्स्ट अलाइन में लेफ्ट राइट अलाइन करना है, फॉन्ट फैमिली, इसके अंदर बहुत CSS के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन भर भर के पूछे जाते हैं। तो आपको सिर्फ इसके नाम से याद रखना है कि फॉन्ट साइज क्या करेंगे तो क्या होगा। एक बार आपको क्या करना है, इस लेक्चर के बाद आग बंद करना है और हर एक जो प्रॉपर्टी है वो याद करना है कि कलर क्या करता है, बैकग्राउंड कलर आपको यहाँ पढ़ना नहीं है, सिर्फ आपका पढ़ना है कि कलर क्या करेगा। तो कलर आपको आग बंद करना, पूछना अपने आप से कलर क्या करेगा, ठीक है। आपको अपने ऑटोमेटिक याद हो जाएगा, तो आपको रट्टा नहीं मारना है कि भाई ये सब क्या होता है, कोई भी चीज़ रट्टा नहीं मारना है। उसके बाद आते हैं external style sheet. External style sheet क्या होता है, इसमें हम लोग जो भी CSS use करते हैं वो सब बाहर रहता है। फॉर एग्जाम्पल इंटरनल में हम लोग कहाँ लिखते थे, स्टाइल टैग के अंदर लिखते थे, राइट। एक्सटर्नल स्टाइल शीट में हम लोग क्या करेंगे, एक style dot C S S file बनाएंगे, उसके बाद हम लोग इसको यूज़ करेंगे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ मैं, यहाँ पे मैं बनाता हूँ एक स्टाइल, यहाँ पे सपोज बना रहा हूँ मैं क्या, स्टाइल डॉट CSS. तो जैसे कि HTML का जो एक्सटेंशन होता है डॉट HTML होता है, वैसे ही आपका जो स्टाइल आपको CSS का एक्सटेंशन बनाना है, फाइल बनाना है, तो आपको लिखना पड़ेगा dot C S S. Okay, style dot C S S का मैंने एक फाइल बना लिया। अब इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, सपोज करो मैं यहाँ पे लिखता हूँ एच वन और इसके अंदर मैं लिखूँगा कलर, और यहाँ पे सपोज मैं देता हूँ येलो, ठीक है। यहाँ पे येलो कलर दे दिया। अब मुझे क्या करना है, इसको इंक्लूड करना है कहाँ पे, अपने HTML file के अंदर। सपोज मैं यहाँ पे मेटा टैग वाला जो है इसके अंदर ये सब निकाल देता हूँ मेटा टैग का, और ताकि आपको प्रॉपरली दिखे। तो यहाँ पे सपोज ये पी टैग है, इसको मैं एच वन बना देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे इसको भी एच वन बना देता हूँ। अब देखो करंटली ये कैसा दिख रहा है, ऐसा दिख रहा है। अगर मुझे इसका कलर चेंज करना है वो भी किससे? एक्सटर्नल CSS के थ्रू। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, अपना जो CSS है उसको स्टाइल डॉट CSS करके एक फ़ाइल बनाना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, स्टाइल डॉट CSS file बनाया और उसके अंदर CSS लिखा। अब यहाँ पे देखो स्टाइल टैग के अंदर नहीं लिख रहा हूँ, कहाँ लिख रहा हूँ, बाहर लिख रहा हूँ, इसलिए ये बाहर लिख रहा हूँ, इसलिए इसको बोला जाता है क्या, एक्सटर्नल स्टाइल शीट। यानी कि हम क्या कर रहे हैं, हम बाहर लिखते हैं CSS को HTML के बाहर, ठीक है। अब इसको बाहर लिखा है बट इसको क्या करना पड़ेगा, इस स्टाइल डॉट CSS और डॉट HTML file जो है मेरा, इन दोनों के बीच में एक रिलेशन बनाना पड़ेगा। तो इन दोनों के बीच में रिलेशन कैसे क्रिएट होगा, तो बहुत ही सिंपल, आपको यूज़ करना पड़ेगा ये लिंक टैग, लिखना पड़ेगा लिंक आर ई एल मतलब रिलेशन, किसके साथ रिलेशन बनाना है, स्टाइल शीट के साथ, और स्टाइल शीट का टाइप क्या है, टेक्स्ट और CSS, और उसके बाद लिखना है एच आर ई एफ मतलब उसका पाथ क्या है, स्टाइल डॉट CSS। तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, रिलेशन बनाना है इसके साथ, तो हम हेड टैग के अंदर लिखेंगे और लिंक, ठीक है, लिंक के अंदर हम लिखेंगे क्या, R E L is equal, sorry link के अंदर हम लिखेंगे R E L is equal to, यहाँ पे लिखेंगे स्टाइल शीट, ओके, यहाँ पे लिखना है आपको स्टाइल शीट। उसके बाद आपको लिखना है क्या, टाइप, इसका टाइप क्या है, टाइप क्या है इसका, टेक्स्ट, राइट, इसका टाइप है sorry text slash C S S, okay. और इसके बाद हम क्या करेंगे, उसका पार्ट डालेंगे। तो पार्ट कैसे डालेंगे, एच आर ई एफ, और इसका पाथ कहाँ पे देखो, ये स्टाइल डॉट CSS के अंदर, तो हम लिखेंगे स्टाइल डॉट CSS, ठीक है। तो ऐसा कुछ लिखा जाता है हमारा एक्सटर्नल साइड। देखो जैसे ही मैंने ये वाला लिंक किया, ये वाला स्टाइल डॉट CSS लिंक किया, वैसे ही मेरा जो हेड टैग है उसका कलर क्या हो गया, ऑटोमेटिक कितना हो गया, येलो कलर हो गया ऑटोमेटिक, ठीक है। तो ये याद रखना आपको कैसे करना है इसको। तो देखो यहाँ पे जो बताया गया सेम चीज़ आपको लिंक लिखना है, रिलेशन लिखना है कि किसके साथ रिलेशन बना रहे हैं, तो हम लोग स्टाइल शीट के साथ रिलेशन बना रहे हैं। उसके बाद टाइप क्या है उसका, टेक्स्ट एंड CSS। उसके बाद एच आर ई एफ क्या है, स्टाइल डॉट CSS। ऑलराइट, उसके अंदर फिर हम लोग क्या डालेंगे, हेडिंग डालेंगे। हेडिंग के अंदर जो भी लिखा था हमारा वो, मतलब इस CSS के अंदर जो भी लिखा था, क्या लिखा था हम लोग ने, colour is equal to, colour में हम लोग ने येलो डाला था तो हमारा कलर येलो हो गया। अगर मैं यहाँ पे देखोगे तो रेड डालूंगा तो ये रेड हो जाएगा, ठीक है, देखो रेड हो गया। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका external style sheet. Alright, I hope आपको समझ में आ गया रहेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो An external CSS can be written in any text editor and must be saved within a .css extension. तो एग्जाम में पूछा जाता है कि एक्सटर्नल CSS फाइल कौन से एक्सटेंशन के फाइल में लिखा जाता है, तो .css एक्सटेंशन में इसको लिखा जाता है, याद रखना। ऑलराइट, फॉर एग्जाम्पल हम लोग ने स्टाइल डॉट CSS बनाया था।
जिसके पास पीसी ना हो वो लोग, तो मैंने वेबसाइट का लिंक दिया, वो वेबसाइट खोलो, आप मोबाइल में भी ओपन करोगे वहाँ पे भी चलता है। ओके, वो वेबसाइट का मैं लिंक डाल दूंगा Telegram पे, सारा कुछ Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे सारे अपडेट्स आने वाले हैं। आज ही मैं दूसरा चैप्टर और तीसरा चैप्टर भी कराने वाला हूँ, ठीक है, इसलिए Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। तो फटाफट सब लोग Telegram लिंक ज्वाइन कर लो। ओके, जाओ Telegram ग्रुप ज्वाइन करो, सारे अपडेट्स आपके आगे के वहीं आएंगे। फिर इसके बाद आता है CSS ID selector. अब आईडी सिलेक्टर क्या होता है यहाँ पे, ओके, तो यहाँ पे हम लोग दो टाइप पढ़ने वाले हैं, एक क्लास सिलेक्टर पढ़ने वाले हैं और एक आईडी सिलेक्टर पढ़ने वाले हैं। तो आईडी सिलेक्टर में सिंपली हम लोग क्या यूज़ करते हैं, आईडी यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने ऐसा कुछ देखा रहेगा, पी टैग है, इसके अंदर हम लोगों ने क्या लिखा है, आईडी, ओके, पैरा वन। तो ये आईडी सिलेक्टर क्या होता है मैं बताता हूँ। तो आईडी सिलेक्टर क्या होता है, जो स्टाइल डॉट CSS हम लोग बनाते हैं वहाँ से हम लोग को दो चीज़ बनानी पड़ती है, एक तो क्लास बनाना पड़ता है या फिर आईडी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम लोग ने क्या किया, यहाँ पे डायरेक्टली जो भी टैग था उसका नाम लिख दिया। बट अगर आपको सपोज डायरेक्टली टैग नहीं यूज़ करना है तो यहाँ पे दो चीज़ यूज़ कर सकते हो, एक तो आप हैशटैग यूज़ कर सकते हो, ठीक है, या फिर एक आप यूज़ कर सकते हो डॉट। ये दोनों में से कोई भी एक चीज़ यूज़ कर सकते हो। तो जो डॉट होता है ना, ये आपका क्लास के साथ यूज़ होता है, और जो आईडी होता है ना, ये आपका आईडी के साथ यूज़ होता है। तो ठीक है, यहाँ पे फॉर एग्जांपल यहाँ पे क्या दिया है, ID selector select the ID attribute of HTML element, select the specific element. अगर आपको किसी भी स्पेसिफिक एलिमेंट को सिलेक्ट करना है तो आईडी एट्रीब्यूट्स यूज़ करना पड़ेगा। और ये जो आईडी एट्रीब्यूट्स होते हैं वो क्या होते हैं, आईडी सिलेक्टर्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो यूनिक होते हैं, ठीक है, वो आप रिपीट नहीं कर सकते, यानी कि एक आईडी सिलेक्टर सिर्फ एक ही का यूज़ कर सकते हो। और जो क्लास सिलेक्टर होते हैं ना, ये आप एक देखो यहाँ पे क्लास इंट्रो यहाँ पे भी डाला है, क्लास इंट्रो यहाँ पे भी डाला है, यानी कि क्लास सिलेक्टर आप मल्टीपल टैग के साथ या मल्टीपल एलिमेंट के साथ यूज़ कर सकते हो, बट आईडी सिर्फ आप एक ही के साथ यूज़ कर सकते हो। पहले इसका यूज़ देखते हैं हम लोग क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे क्या दिया है, देखो आईडी पैरा वन दिया है, फिर इसके बाद यहाँ पे पैरा वन में क्या लिखा है, टेक्स्ट अलाइन सेंटर एंड। तो हम लोग भी क्या करते हैं, यहाँ पे एक आईडी बनाते हैं। आईडी बनाने का तरीका क्या है, देखो आईडी बनाने के लिए हम लोग लिखना पड़ेगा हैश टैग, उसके बाद पैरा वन। नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं, जैसे Facebook एंड ऑल पे हैश टैग लगाते हैं, वैसे ही यहाँ पे भी हैश टैग लगाना है और कुछ नहीं। यहाँ पे लिखेंगे हैश टैग और यहाँ पे सपोज पैरा वन लिखता हूँ मैं, और पैरा वन के बाद हम लिखेंगे ऐसा करली ब्रेसेस, और करली ब्रेसेस के अंदर हम देखो जैसे कि यहाँ पे लिखा है सब कुछ सेम तो नहीं लिखेंगे, कुछ अलग लिखते हैं। यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं कलर, आ, ये वाला ऐसा कुछ कलर देते हैं। उसके बाद आपको अगर दूसरा प्रॉपर्टी लिखना है तो आपको सिंपली क्या लिखना पड़ता है, सेमी कोलन। उसके बाद हम लिखेंगे टेक्स्ट अलाइन ठीक है, टेक्स्ट अलाइन कहाँ जाएगा, सेंटर रहेगा। ऑलराइट, अब देखो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, एक आईडी सिलेक्टर बनाया पैरा वन। तो आईडी सिलेक्टर बनाने का तरीका याद रखना, हमेशा हैशटैग से बनाया जाता है। ऑलराइट, अब ये चीज़ आप लिख सकते हो इंटरनल यानी सॉरी इनलाइन CSS में भी लिख सकते हो, या फिर आप इसको एक्सटर्नल CSS में ऐसा बना सकते हो। ऑलराइट, अब मैंने यहाँ पे पैरा वन का यूज़ कैसे करना है वो मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ ID is equal to para one, तो अब देखो इसका कलर चेंज हो गया और ये अलाइन हो गया सेंटर। ठीक है, तो काम आपका अगर आपको CSS की प्रॉपर्टीज लिखना है थ्रू आईडी सिलेक्टर, तो आपको लिखना पड़ेगा क्या, हैशटैग, फिर उसके बाद अपने मन से कुछ भी अपना नाम या किसका भी नाम, या मोस्टली क्या यहाँ पे रिलेटेड लिखना है आपको पैरा वन। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, कलर डालना है। ठीक है, कलर मतलब जो भी CSS की प्रॉपर्टी है वहाँ पे आपको डाल देना है, टेक्स्ट अलाइन जो भी CSS की प्रॉपर्टी है आपको इस कर्ली ब्रेसेस के अंदर लिखना है। और जो ये पैरा वन है उसको क्या करना है, ऐसा ID is equal to para one लिखोगे, उसके बाद ऑटोमेटिक आपका रिजल्ट दिखने लगेगा। ठीक है, ऑलराइट, आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई, आईडी सिलेक्टर क्या होता है। तो यहाँ पे पैरा वन रहेगा। अब हम देखते हैं क्लास सिलेक्टर। तो क्लास सिलेक्टर बनाया कैसे जाता है? क्लास सिलेक्टर देखो क्या कहते हैं, डॉट्स, जैसे कि आईडी सिलेक्टर हैश टैग से बनाया जाता है, वैसे ही क्लास सिलेक्टर जो होता है डॉट से बनाया जाता है। यहाँ पे लिखा डॉट और यहाँ पे लिखेंगे पैरा टू, सपोज लिखता हूँ मैं, यहाँ पे लिख दिया मैंने पैरा टू, और वैसे ही जैसे मैंने बनाया था, सिर्फ यहाँ पे फ़र्क क्या है, हैश और डॉट का फ़र्क है, बाकी चीज़ें यहाँ पे मैं सेम लिख देता हूँ सपोज, और इसका कलर कुछ और देते हैं हम लोग, सपोज ब्लू दे देता हूँ, ऑलराइट, और इसको अलाइन राइट दे देता हूँ। और पैरा टू हम लोग यूज़ कैसे करेंगे, तो पैरा टू हम लोग यूज़ करेंगे, सपोज मैं एक और यहाँ पे पी टैग ले लेता हूँ और पी टैग के अंदर लिखता हूँ हेलो पैरा लिख देता हूँ। और यहाँ पे क्लास टैग यूज़ करने का, क्लास सिलेक्टर यूज़ करने का क्या तरीका, यहाँ पे लिखोगे क्लास, जैसे यहाँ पे आईडी सिलेक्टर के लिए आईडी लिखते थे, वैसे ही यहाँ पे क्लास सिलेक्टर के लिए क्लास लिखोगे। ठीक है, और उसके बाद क्लास का नाम क्या था भाई बोलो, क्लास का नाम था आपका पैरा टू, तो यहाँ पे आप लिख दोगे पैरा टू, दैट्स इट. जैसे ही देखो पैरा टू लिखा, यहाँ पे क्या गया हेलो पैरा, और ये क्या हो गया राइट अलाइन हो गया, क्योंकि मैंने यहाँ पे लिखा था क्या टेक्स्ट अलाइन राइट और कलर दिया था ब्लू, तो यहाँ पे ब्लू आ रहा है। ऑलराइट गाइस, तो यही डिफरेंस होता है आपका आईडी सिलेक्टर और क्लास सिलेक्टर में। अब यहाँ पे सपोज मैं एक और एच वन टैग बनाता हूँ वेस्ट, और यहाँ पे लिखता हूँ I am H two tag, suppose H two tag बनाता हूँ यहाँ पे ऐसा, और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं एच टू और यहाँ पे एच टू। तो पैरा वन जो होगा देखोगे ना, तो नॉर्मली क्या होता है, जो आईडी सिलेक्टर होगा वो आपको दो दो जगह यूज़ नहीं करना है, क्योंकि इससे आप डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल जो होता है उसमें इशू आने लगेगा। तो आपको जो भी आईडी होता है ना, सिर्फ एक ही जहाँ पे यूज़ करो वहीं पे यूज़ करना है, हर जगह यूज़ नहीं करना है।
इसलिए जो होता है आईडी सिलेक्टर हमेशा सबका यूनिक होना चाहिए। तो हम यहाँ पे अगर आईडी सिलेक्टर दो दो डालेंगे ना तो ये रॉन्ग हो जाएगा। यहाँ पे भी ID selector para one para one same नहीं होना चाहिए। अगर आपको यहाँ पे यूज़ करना है तो क्या करना पड़ेगा, उसका नाम अलग लिखना पड़ेगा, ठीक है। दो दो आईडी मतलब सेम आईडी सिलेक्टर मैं दो दो जगह यूज़ नहीं कर सकता हूँ, अलग होना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पैरा वन या पैरा, यहाँ पे कुछ और पैरा थ्री यूज़ करना पड़ेगा। ऐसा पैरा वन यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि पैरा वन इसके साथ एसोसिएट हो चुका है। एक ही के साथ आप एक HTML एलिमेंट के साथ एक आईडी सिलेक्टर यूज़ होता है और आईडी सिलेक्टर हमेशा यूनिक होता है। क्लास सिलेक्टर जो होता है आप मल्टीपल यूज़ कर सकते हो, या फिर मैं यहाँ पे देखो क्लास सिलेक्टर में यहाँ पे अगर मल्टीपल जगह यूज़ करना है तो मैं क्लास सिलेक्टर यूज़ करूँगा। ऑलराइट, यही डिफरेंस होता है आईडी सिलेक्टर और क्लास सिलेक्टर में। ओके, देखो ID selector select the ID attribute of an HTML element to select a specific element. ID is always unique within the page, so it is unique element. ID क्या होता है, हमेशा क्या होता है, यूनिक होता है, इसलिए यूनिक एलिमेंट के साथ यूज किया जाता है। It is written within the hash character, इसको हैश कैरेक्टर के अंदर लिखा जाता है जैसे कि मैंने बताया। ओके, अब आते हैं क्लास सिलेक्टर। क्लास सिलेक्टर क्या कहता है, the class selector select HTML element within a specific class attribute. ये क्लास एट्रीब्यूट के अंदर लिखा जाता है और इसको कैसे यूज किया जाता है, पीरियड कैरेक्टर से, या फिर डॉट कैरेक्टर बोल सकते हो या फिर पीरियड कैरेक्टर बोल सकते हो। Alright, the class selector use when you want to change a group of element within your HTML page. Okay, देखो डिफरेंस याद रखना, आईडी सिलेक्टर मतलब यूनिक एलिमेंट्स के साथ आपको यूज करना है, और अगर आपको मल्टीपल ग्रुप ऑफ एलिमेंट के साथ यूज करना है तो आप यूज करोगे class selector. Alright, for example यहाँ पे आप देखोगे तो एक इंट्रो बनाया क्लास, एक क्लास इंट्रो बनाया गया है, उसके अंदर टेक्स्ट अलाइंस दिया गया है, सेंटर और कलर ब्लू दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे क्लास इंट्रो एच वन में डाल दिया गया है, क्लास इंट्रो पी में भी डाल दिया गया, यानी कि ग्रुप ऑफ एलिमेंट के साथ यूज किया जा रहा है सिर्फ एक ही क्लास। ओके सर, पीएचपी भी होगा क्या? यस, पीएचपी भी कराएंगे। आप लोग को समझ में आ रहा है क्या? फटाफट थम्स अप या फिर कुछ ऐसा यस या नो बोलो अगर आपको नहीं समझ रहा है, फास्ट जा रहा हो, पेज चेंज करना है, कैसे करना है सब बताओ आप चैट में फटाफट बताओ। ओके, उसके बाद आते हैं next, class selector for specific element. अगर मैं किसी भी एलिमेंट के लिए क्लास सिलेक्टर बना रहा हूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा? फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एग्जाम्पल में हम लोग देख लेते हैं। ओके, सपोज मुझे सिर्फ पी के लिए क्या करना है, देखो पैरामीटर पैरा टू यहाँ पे भी यूज हुआ, यहाँ पे भी है, यानी कि ग्रुप ऑफ एलिमेंट के साथ मेरा क्लास सिलेक्टर यूज हुआ है। बट मुझे क्या करना है, मेरे को ऐसा क्लास सिलेक्टर बनाना है जो पी के साथ ही सिर्फ यूज हो, ना कि एच टू। अगर मैं पैरा टू यहाँ पे भी डालूँ लेकिन वो इस पर अप्लाई नहीं होना चाहिए, सिर्फ पैराग्राफ टैग्स हो उसके लिए अप्लाई होना चाहिए। उस केस में हम सिर्फ क्या करेंगे, जो पैरा टू है ना, यहाँ पे क्या कर देंगे, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो क्या किया गया है, पी डॉट इंट्रो किया गया। तो आपको क्या करना है, सेफ यहाँ पे जो डॉट है इसके आगे पी लगाना है, ठीक है। अब जैसे देखो मैंने पी लगा दिया तो क्या हो गया, जैसे यहाँ पे पी लगाया तो क्या हुआ, ये जो आपका देखोगे तो ये वाला है I M S two I M S two tag, वो क्या हो गया, उसके ऊपर जो भी कलर ब्लू एंड ऑल वो सब निकल गया, क्योंकि मैंने बोल दिया कि जो पैरा टू क्लास रहेगा वो स्पेसिफिक टू पी टैग रहेगा, यानी कि पैरामीटर सॉरी पैराग्राफ टैग रहेगा, ठीक है। अगर मुझे सिर्फ एच टू टैग के स्पेसिफिक बनाना है तो मैं क्या करूँगा, एक दूसरा बना लूँगा ऐसा, इसको ही कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे लिख दूंगा पैरा थ्री और यहाँ पे लिख देंगे एच टू और इसका कलर दूसरा देते हैं ताकि आपको डिफरेंस पता चले। यहाँ पे हम लोग दे देते हैं इसको वाइट नहीं ग्रे ग्रीन दे देते हैं, ठीक है ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे मैं पैरा थ्री कर देता हूँ, तो आप देखो यहाँ पे पैरा थ्री इसका कलर चेंज हो गया। यानी कि अगर आपको कोई स्पेसिफिक एलिमेंट के लिए बनाना है तो आप कैसे बनाओगे, स्पेसिफिक एलिमेंट के लिए अगर आपको क्लास सिलेक्टर बनाना है तो आपको यहाँ पे क्लास का जैसे नाम लिखते हो वैसे ही डॉट डॉट सिलेक्टर के साथ यूज़ करना है। उसके बाद उसके पहले जो भी HTML एलिमेंट रहेगा उसको लिख दोगे, पी डॉट या जो भी है। I have T P S P D F, जिसके पास भी T P S P D F है प्लीज़ मुझे डी एम करो, ओके, डायरेक्टली Telegram पे डीएम करो। Can you repeat it again, कौन सा रिपीट करना है आपको, क्लास सिलेक्टर, आईडी सिलेक्टर तो आई थिंक समझ में आ गया। अगर आपको यहाँ पे क्या बोला गया है देखो, Class selector for specific element, अगर किसी भी क्लास सिलेक्टर को कोई स्पेसिफिक एलिमेंट के लिए यूज़ करना है तो आपको क्या करना है, ये जो है सपोज मुझे सिर्फ पैरा टू पी के साथ यूज़ करना था, राइट, तो मैंने क्या किया यहाँ पे पी डॉट लगा दिया। सिर्फ मुझे पैरा थ्री क्या करना था, इसको सिर्फ एच टू टैग के साथ यूज़ करना था, तो यहाँ पे एच टू डॉट लगा दिया, that's it. Alright guys, so बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। ये था आपका सिलेक्टर्स, उसके बाद आता है यूनिवर्सल सिलेक्टर। यूनिवर्सल सिलेक्टर बहुत ही सही चीज़ है। ये क्या करता है, यूनिवर्सल सिलेक्टर जो बनाया जाता है वो स्टार से बनाया जाता है। स्टार क्या होता है, देखो यहाँ पे दिख रहा है स्टार, यूनिवर्सल सिलेक्टर स्टार से बनाया जाता है और जहाँ पे भी स्टार लगा दोगे सब पे अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। आप जैसे कि मैं यहाँ पे एक यूनिवर्सल सिलेक्टर बनाता हूँ तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे स्टार और यहाँ पे ऐसा कर्ली ब्रेसेस और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि फॉन्ट साइज 200। अब देखना यहाँ पे, तो यहाँ पे फॉन्ट साइज जैसे कि 200 डाला, ओके, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ 600 डालता हूँ। देखो जैसे ही मैंने 600 यहाँ पे पी एक्स में डालता हूँ तो बढ़ेगा यहाँ पे, ओके बहुत बड़ा हो गया। तो जैसे देखो स्टार सिलेक्टर मैंने बनाया, या फिर इसको क्या बोल सकते हो, यूनिवर्सल सिलेक्टर। ये यूनिवर्सल सिलेक्टर क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि भाई ये पूरा यूनिवर्स, जो वेब पेज का पूरा यूनिवर्स है, तो वेब पेज का पूरा यूनिवर्स उसका पेज होता है, राइट, तो पूरे वेब पेज पे अप्लाई हो जाता है। जैसे मैंने यहाँ पे यूनिवर्सल सिलेक्टर बनाया, उसमें फॉन्ट साइज हंड्रेड दिया, तो सारा फॉन्ट साइज क्या हो गया आपका हंड्रेड का हो गया। अब यहाँ पे अगर मैं कलर देता हूँ, यहाँ पे कलर अगर मैं सबका रेड दे देता हूँ तो देखोगे तो ओके, तो अब देखोगे तो यहाँ पे कलर मॉडिफाई नहीं हो रहा है। आप बोलोगे ऐसा कैसे? आप बोले यूनिवर्सल सिलेक्टर सब पे अप्लाई हो रहा है, बट यहाँ पे देखो हर एक का मैंने अलग अलग कलर दिया है, हर एक का फॉन्ट साइज नहीं दिया था, इसलिए सबका फॉन्ट साइज अप्लाई हो गया। तो जो चीज़ें मैंने यहाँ पे ऑलरेडी दी है ना वो उस पर अप्लाई नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अगर मैं पैरा थ्री में फॉन्ट साइज दे देता हूँ और फॉन्ट साइज में टेन देता हूँ, तो देखोगे तो पैरा थ्री का फॉन्ट साइज जो मैंने यहाँ पे दिया वही आ रहा है। तो अगर सपोज जो भी यहाँ पे प्रॉपर्टीज यहाँ पे अपने यूनिवर्सल सिलेक्टर में जो अप्लाई कर रहे हो बाकी जगह नहीं दिया है वहीं पे अप्लाई होगा। फॉर एग्जाम्पल फॉन्ट साइज आपको देखोगे तो इसमें नहीं दिया है तो इस पर अप्लाई हो रहा है, इसके अंदर भी नहीं दिया है, यहाँ पे पैरा थ्री में भी नहीं दिया है तो यहाँ पे अप्लाई हो रहा है। बट यहाँ पे मैंने फॉन्ट साइज सॉरी पैरा थ्री में यहाँ पे फॉन्ट साइज दिया है तो यहाँ पे अप्लाई हो रहा है, बट यहाँ पे पैरा टू में नहीं दिया है, यानी कि ये जो ब्लू वाला है तो यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रहा है। अगर मैं यहाँ से भी निकाल दूँ तो देखोगे तो सब पे अप्लाई होने लगा, ठीक है। तो यूनिवर्सल सिलेक्टर क्या करता है, सबको आड़े में लेता है और सब पे अप्लाई होता है। बट अगर वो जो प्रॉपर्टी दिया गया है वो कहीं और भी उनको स्पेसिफाई किया गया है तो वो उस पर अप्लाई नहीं होगा। ऑलराइट गाइस, तो ये हो गया आपका क्या, यूनिवर्सल सिलेक्टर। यूनिवर्सल सिलेक्टर बनाया कैसे जाता है, ये क्या करता है, select all the element of the web page, ये सारे एलिमेंट्स को सिलेक्ट करता है। यूनिवर्सल सिलेक्टर हम लोग बनाते हैं किससे, स्टार से बनाते हैं, ठीक है, स्टार करके यूनिवर्सल, इसको वाइल्ड कार्ड भी बोला जाता है। ऑलराइट, इसे क्या बोला जाता है, दूसरा नाम इसका वाइल्ड कार्ड भी बोला जाता है। उसके बाद आता है हमारा ग्रुप सिलेक्टर। ग्रुप सिलेक्टर क्या करता है, सपोज करो यहाँ पे फॉर एग्जांपल देखोगे तो यहाँ पे H1 पे मैंने एक CSS लिखा, H2 पे भी सेम CSS लिखा और P पे भी सेम CSS लिखा, सेम ही है ना, राइट। H1 पे यहाँ पे क्या लिखा गया, टेक्स्ट लाइन सेंटर और कलर ब्लू, फिर H2 पे भी लिखा है text line centre colour blue, फिर P पे भी लिखा है text line centre colour blue. तो अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे रिपीट हो रहा है, राइट। यहाँ पे क्या हो रहा है, ये चीज़ें रिपीट हो रही है बार बार, ये चीज़ें यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक जो चीज़ें हैं सब रिपीट हो रही है। मतलब H1 के लिए भी सेम स्टाइल, H2 के लिए भी सेम स्टाइल और P के लिए भी सेम स्टाइल। तो अगर जब आपका लग रहा है कि ये सेम स्टाइल सब पे अप्लाई होना है तो आप क्या कर, यूज़ कर सकते हो, ग्रुप सिलेक्टर। तो ग्रुप सिलेक्टर में आपको क्या करना है, इसको एक बार लिखना है, यहाँ पे इसको वन टाइम मैंने देखो पूरा का पूरा लिख दिया। उसके बाद आपको क्या करना है कि किसका किसका ये सेम है, H1, H2 और P, तो यहाँ पे आपको H1, H2 और P लिख देना और उसके बाद डॉ यहाँ पे आपको कॉमा कॉमा करके इसको लिख देना। बस आपको देखो ये तीन बार लिखने की बजाय एक ही बार लिखना पड़ा और बाकी जिसके जिस पे जिस पे अप्लाई करना है उसको कॉमा के साथ लिख दिया, हो गया आपका काम, ठीक है। तो यहाँ पे अगर सेम चीज़ मुझे देखोगे तो यहाँ पे टेक्स्ट अलाइन कलर, ठीक है, तो ये चीज़ मुझे सब पे अप्लाई करना है। तो मैं क्या करूँगा, अगर मुझे यहाँ पे क्या क्या है मेरे पास मेटा टैग में देखो क्या क्या है, एच वन है, एच टू है, पी है, सब पे सेम स्टाइल अप्लाई करनी है तो मैं क्या करूँगा, सिंपली ये जो है ना इसको निकाल के बताता हूँ मैं किसके किसके ऊपर अप्लाई करनी है। एच वन पे है तो मैंने यहाँ पे एच वन लिख दिया तो एच वन पे अप्लाई हो गया। अब किस पे करना है, मुझे पी पे भी करना है तो मैं यहाँ पे कॉमा पी लिख दूंगा तो देखो पी पे भी अप्लाई हो गया, ठीक है। अब मुझे इस पे भी करना है, ये क्या अपना एच टू टैग है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कॉमा एच टू, इस पे भी अप्लाई हो गया। तो सब पे देखो सेम स्टाइल अप्लाई हो चुका है, ठीक है। सेम स्टाइल अगर अप्लाई अप्लाई करनी है तो आप यूज़ करोगे ग्रुप सिलेक्टर, और ग्रुप सिलेक्टर कैसे किया जाता है, आपका कॉमा के थ्रू किया जाता है। ओके, तो ये था आपका ग्रुप सिलेक्टर, मैंने कवर कर दिया। अब यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट, इसका फुल कोड है, आपको देख लेना है, आप देखोगे समझ में आएगा। पोजिशनिंग इन CSS, पोजिशनिंग क्या होता है CSS में, तो देखो पोजिशनिंग मोस्टली क्या होता है, यहाँ पे देखो स्टैटिक, फिक्स्ड और चार टाइप होती है, रिलेटिव, एब्सोल्यूट। इसमें एक और टाइप होता है स्टिकी, जो आपके सिलेबस में नहीं है। तो देखो पोजिशनिंग मतलब सिंपली आपको जो एलिमेंट्स है उसको एक जगह से दूसरी, दूसरी जगह, तीसरी जगह पोजीशन करना है। तो सिंपली यहाँ पे इसका एग्जांपल अगर मैं दूँ तो देखो स्टैटिक, रिलेटिव, फिक्स्ड और एब्सोल्यूट, ये सारी पोजीशनिंग आपके सिलेबस में है, स्टिकी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर मैंने किसी भी इसको क्या बोलते हैं, जैसे कि यहाँ पे है डिव, ये डिवीजन है, ओके, ये डिव है, इसको मैंने क्या किया, एक क्लास बनाया, उसको पोजीशन दे दिया स्टैटिक। अगर इसको स्टैटिक देता हूँ तो क्या होगा, एक्चुअली स्टैटिक बोले तो बाय डिफॉल्ट जो होता है ना सबका स्टैटिक ही होता है, ओके। तो अगर आप यहाँ पे पढ़ोगे तो क्या लिखा है यहाँ पे, this is by default positioning, यानी कि जब आप कोई भी पी टैग या कोई भी टैग बनाते हो तो बाय डिफॉल्ट जहाँ पे पोजीशन होता है वैसे रहता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ, कहाँ गया मेटा टैग, ये सारे जो एलिमेंट्स है ना एच वन, ये बाय डिफॉल्ट स्टैटिक पोजीशन है। एच टू क्या है, बाय डिफॉल्ट आपका स्टैटिक पोजीशन है। पी मतलब आप जैसे ही टैग एलिमेंट्स बनाते हो, टैग्स बनाते हो, वो सारे टैग्स क्या होते हैं बाय डिफॉल्ट उनका पोजीशन क्या होता है, स्टैटिक रहता है, ओके। अगर मैं इस लिखूं पोजीशन रिलेटिव की जगह पे मैं लिख दूं स्टैटिक, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ओके, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो बाय डिफॉल्ट स्टैटिक ही है, ठीक है। इतना याद रखना, ये बाय डिफॉल्ट क्या होता है, स्टैटिक होते हैं। इसमें और भी चीज़ें होती हैं, अगर मैं पोजिशनिंग करता हूँ तो क्या क्या होता है, पोजिशनिंग के साथ आप क्या यूज़ कर सकते हो, top, bottom, left, right, okay. हम इसको पिक्सल में दे सकते हैं। तो टॉप देखो, पहले हम लोग को क्या लिखना पड़ता है, सिलेक्टर का नाम, फिर पोजीशन क्या रहेगा, पोजीशन में आपका फिक्स्ड आ सकता है, स्टैटिक आ सकता है, ओके, एब्सोल्यूट आ सकता है, रिलेटिव आ सकता है। फिर इसका टॉप में कितना जाना है, लेफ्ट में कितना जाना है, बॉटम में कितना जाना है, ऐसा लिखा है। तो मैंने यहाँ पे देखो लिखा है सिलेक्टर्स, सारे सिलेक्टर्स लिख दिए। फिर यहाँ पे पोजीशन का नाम लिख दिया, जैसे यहाँ पे है पोजीशन। फिर इसकी वैल्यू क्या दिया मैंने, स्टैटिक। फिर इसके बाद मुझे टॉप बॉटम ऐसा अप्लाई करना। अगर मैं यहाँ पे सपोज बॉटम लिखता हूँ तो क्या ये फ़र्क पड़ेगा? बॉटम में अगर यहाँ पे लिखता हूँ वन हंड्रेड पी एक्स, तो देखो कुछ नहीं हो रहा है, किसी को कोई इफेक्ट नहीं हो रहा है, क्योंकि स्टैटिक पोजिशनिंग पे ये बॉटम लेफ्ट टॉप का कोई इफेक्ट नहीं होता, ये याद रखना guys. Bot okay, static positioning में बॉटम लेफ्ट टॉप का कोई भी इफेक्ट नहीं होता स्टैटिक में। अगर मैं इसी को लिख दूं फिक्स्ड, अगर मैं इसी को लिख दूं फिक्स, सब कुछ देखोगे तो बॉटम में आ गया, ठीक है। अगर मैं इसी को लिख दूं एब्सोल्यूट तो सब कुछ देखो वापस बॉटम में आ गया। सब इसी को मैं लिख दूं अगर रिलेटिव तो सब कुछ देखोगे तो ऊपर चले गया। तो देखो कुछ ना कुछ इफेक्ट हो रहा है अगर मैं यहाँ पे बाकी स्टैटिक के अलावा कुछ यूज़ कर रहा हूँ। बट अगर मैं स्टैटिक यूज़ करूँगा तो स्टैटिक में भाई कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता है, क्योंकि स्टैटिक जो होता है वो स्टैटिक पोजिशनिंग होता है, मतलब बाय डिफ़ॉल्ट जैसा एलिमेंट लिखते हो वैसा ही रहता है, टॉप बॉटम राइट कुछ भी इफेक्ट नहीं होता है। ऑलराइट, उसके बाद आता है आपका फिक्स पोजिशनिंग। फिक्स पोजिशनिंग में क्या होता है, यहाँ पे मतलब अगर मैं इसको फिक्स कर दूँ, एक मिनट, फिक्स पोजिशनिंग का मैं एग्जांपल ही दे देता हूँ आपको तो आपको समझ में आ जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये देखो ये फिक्स है। अब देखो यहाँ पे फिक्स पोजिशनिंग में क्या होगा, मैंने क्या लिया है, position fixed, bottom zero. Bottom zero मतलब जो भी एलिमेंट में पोजीशन फिक्स कर रहा हूँ, किस पे कर रहा हूँ, ये डिव पे कर रहा हूँ, ये डिव है, देखो ये वाला डिव है, इस पे पोजीशन फिक्स लगाया है मैंने क्लास। तो अब देखो ये कहाँ चले गया, बॉटम जीरो दिया तो नीचे चले गया। ऑलराइट, और उसके बाद यहाँ पे देखोगे तो राइट भी जीरो दिया है, तो यहाँ पे बॉटम जीरो, फिर यहाँ पे राइट मतलब जीरो चले गया। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे राइट जीरो हटा देता हूँ, तो यहाँ पे ये देखो लेफ्ट में आ गया है। अब मुझे राइट में लेके जाना है तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा राइट जीरो, ठीक है। अब मुझे टॉप पे लेके जाना है तो मैं यहाँ पे बॉटम निकाल दूंगा, तो ये देखो टॉप पे आ गया। और टॉप पे ले जाना है, इसके ऊपर भी टॉप पे ले जाना है, तो क्या करूँगा मैं यहाँ पे लिखूंगा टॉप और यहाँ पे माइनस टेन लिख दूंगा, ठीक है, टेन पी एक्स लिखते हैं। देखो और टॉप पे चले गया, तो मुझे जो इसका बाय डिफॉल्ट टॉप रहता है उससे और भी टॉप पे लेके जाना है। देखो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट मतलब इस एलिमेंट के नीचे ही फिक्स होगा वो, बट इसके ऊपर भी टॉप पे ले जाना है, तो मैं क्या करूँगा, वैल्यू को ten minus ten P X लिख दूंगा।
राइट। तो आई होप ये समझ में आ गया आपको। अब यहाँ पे आता है नेक्स्ट, फिक्स में क्या होता है, देखो इसका जो पोजीशन है ना, जहाँ पे आपने फिक्स कर दिया वैसे ही रहेगा। ऑलराइट, ये क्या होगा, स्क्रॉल स्क्रॉल कुछ नहीं होगा, ये जहाँ पे आपने इसका पोजीशन फिक्स कर दिया वैसे ही रहेगा ये। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, देखो ये स्क्रॉल नहीं हो रहा है। अब देखो इसका मैं आपको थोड़ा सा ऐसे रखता हूँ, ठीक है। अब देखो ये स्क्रॉल हो रहा है, सब कुछ स्क्रॉल हो रहा है, बट यहाँ पे आपका जो फिक्स पोजीशन का एलिमेंट है वहीं पे है, राइट। अगर मैं इसको टॉप निकाल भी दूँ, कहाँ चलेगा, ओके, इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा करता हूँ। आप देखो यहाँ पे मैं सब कुछ स्क्रॉल कर रहा हूँ, देखो सब कुछ स्क्रॉल हो रहा है, बट आपका जो फिक्स पोजीशन का एलिमेंट है वो वहीं का वहीं है, क्योंकि उसकी पोजीशन आपने फिक्स कर दी है भाई, इसके अलावा वो कहीं से हिलेगा नहीं। ये होता है आपका फिक्स पोजीशन का एग्जाम्पल, ऑलराइट। उसके बाद हम लोग देखते हैं रिलेटिव पोजीशनिंग क्या होता है। तो रिलेटिव में अगर मैं सपोज इसका पोजीशन रिलेटिव कर देता हूँ, इसको मैं रिलोड करता हूँ, इसका पोजीशन रिलेटिव कर देता हूँ, तो देखो ये कुछ वैसा कुछ और नहीं होगा, बॉटम ज़ीरो, एक मिनट, ऑलराइट। तो देखो रिलेटिव पोजीशनिंग क्या होगा, वो रिलेटिव रहेगा, यानी कि आपका फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो फिक्स पोजीशनिंग सब सबको समझा रहेगा। उसके बाद हम रिलेटिव देखते हैं। The relative positioning property is used to set the element relative relative to its normal position, यानी कि इसका नॉर्मल पोजीशन हम लोग अगर यहाँ पे देखोगे तो ये सब निकाल देता हूँ, फॉर एग्जांपल ये सब निकाल देता हूँ, ओके। इसका नॉर्मल पोजीशन क्या होगा, ये ये डिव का नॉर्मल पोजीशन क्या होगा, इस इसके नीचे, राइट। अब जब मैं यहाँ पे कुछ भी लिखता हूँ रिलेटिव बॉटम हंड्रेड पी एक्स, तो वो क्या करेगा, इस पोजीशन से रिलेटिव हर काम करेगा। तो बॉटम हंड्रेड पी एक्स मतलब अब यहाँ से ये उसका बॉटम है एकदम। अब यहाँ से मैं हंड्रेड पी एक्स डालूंगा तो ये और ऊपर जाएगा बॉटम की तरफ, जैसे कि यहाँ पे डालूंगा टू हंड्रेड, ठीक है। तो ये देखो ऊपर की तरफ गया, तो आपको दिखेगा ही नहीं एक्चुअली, यहाँ पे हंड्रेड डालता हूँ, देखो यहाँ से वो क्या किया गया, ऊपर गया, यहाँ से बॉटम मतलब बॉटम से वो टू हंड्रेड पिक्सल ऊपर गया, इसका बॉटम ये है, इसका मेन पोजीशन क्या है ये, इसलिए वहाँ से वो टू पिक्सल ऊपर गया। अगर मैं यहाँ पे टॉप डालता हूँ, टॉप हंड्रेड पिक्सल, तो ये यहाँ इसका मेन पोजीशन यहाँ से, यहाँ से क्या होगा, ये उसका टॉप पोजीशन है, यहाँ से वो नीचे जाएगा हंड्रेड पिक्सल। अगर राइट यहाँ पे ज़ीरो डाला है, ओके, राइट में ये राइट एक्चुअली हिलेगा ही नहीं, क्योंकि इसका राइट और लेफ्ट वही है, राइट, इसलिए वो नहीं हिलने वाला है, ठीक है। तो I hope आपको रिलेटिव भी समझ गया। उसके बाद एब्सोल्यूट पोजीशनिंग क्या होता है, एब्सोल्यूट मतलब वो इसके हिसाब से काम करता है, आपका पूरा विंडो के हिसाब से काम करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको एब्सोल्यूट दे तो ऑलराइट, अब देखो इसको मैंने एब्सोल्यूट दिया, उसका टॉप राइट सिर्फ निकाल देते हैं, फिर देखना। ओके, सी एब्सोल्यूट दिया। अब क्या होगा, मैंने अगर यहाँ पे लिखा टॉप या फिर लिखा बॉटम, अगर सपोज बॉटम ज़ीरो लिखता हूँ तो ये कहाँ चले जाएगा, बॉटम में चले जाएगा, ठीक है। तो ये अपने ओरिजिनल पोजीशन के हिसाब से नहीं काम करते, पूरे इसके विंडो के साथ, ये पूरा विंडो है इसके हिसाब से काम करता है कि बॉटम इस यहाँ से यहाँ तक बॉटम कौन सा है, यह है, ये है, राइट। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ राइट, राइट है ज़ीरो, तो ये क्या यहाँ चले जाएगा, राइट राइट में चले जाएगा। देखो अब राइट में चलेगा, ठीक है। तो देखो एब्सोल्यूट पोजीशन क्या करता है, this property sets an element in a specific location and it is not affected by flow of the page, ठीक है। फ्लो, पेज के फ्लो के हिसाब से इफेक्ट नहीं होता है। This property position the element at the specified coordinate relative to screen top to left corner, यानी कि ये पूरा स्क्रीन यहाँ से लेके यहाँ तक का वो उसका पोजीशन रहता है। अगर आप बॉटम दोगे तो उसको बॉटम ज़ीरो ये मानेगा, ठीक है। बॉटम ज़ीरो जैसे रिलेटिव में उसका बॉटम ज़ीरो ये था, ठीक है। अब यहाँ पे सपोज करो कि मैं यहाँ पे डिव के ऊपर एक और डिव बना देता हूँ, या फिर ओके ठीक है, इसके ऊपर डिव के ऊपर एक और डिव बना देता हूँ मैं। सपोज यहाँ पे अगर आपको दिख रहा होगा तो डिव के अंदर मैं एक और डिव बनाता हूँ। ऑलराइट, इसको मैं थोड़ा सा ये कर देते हैं, इंडेंटेंट करते हैं, और इसके बाद एक और क्लास बनाता हूँ मैं डिव फिक्स, और यहाँ पे लिखता हूँ डिव एब्सोल्यूट या रिलेटिव लिखता हूँ, और उसके बाद मैं क्या कर देता हूँ, इसको पोजीशन रिलेटिव कर देता हूँ। ऑलराइट, और ये जो है ना डिव, ये जो रिलेटिव है इसको यहाँ पे डाल देते हैं। अब देखो, अब मैंने जैसे ही ये वाला डिव के अंदर जो, जो अंदर वाला डिव है फिक्स, जो ये फिक्स नहीं था, क्या था, एब्सोल्यूट था, उसको डाल दिया। अब क्या होगा, ये जो डिव है ना ये इसके हिसाब से मूव करेगा, क्योंकि इसका पोजीशन मैंने क्या कर दिया है, रिलेटिव डाल दिया है, राइट। तो अब ये जो डिव है ना, ये वाला ग्रीन वाला, ये इसके हिसाब से मूव करेगा, यानी कि अब इसका जो बॉटम रहेगा यही रहेगा, इसका लेफ्ट और राइट यही रहेगा। अब मैं देखो यहाँ पे बॉटम हंड्रेड डालूंगा तो ये एकदम आपका जैसे एब्सोल्यूट सॉरी रिलेटिव काम कर रहा था वैसे ही काम करेगा। देखो जैसे रिलेटिव काम कर रहा है एकदम वैसे ही काम करेगा।
सर थोड़ा फास्ट जाओ, यस अभी फास्ट ही जाने वाला हूँ, टेंशन मत लो। तो ये था आपके पोजिशनिंग। उसके बाद आता है आपका फ्लोट प्रॉपर्टी। फ्लोट प्रॉपर्टी क्या करता है, आपके एलिमेंट्स को फ्लोट कराते हैं, यानी कि इधर से उधर, उधर से इधर, लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट आपको एलिमेंट्स को क्या कराना है, एडजस्ट कराना है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा फ्लोट। तो देखो float is a CSS property written in CSS file directly in the style of the element. Okay, इसके अंदर हम लोग सपोज करो एग्जांपल लेते हैं डायरेक्टली फ्लोट का, फ्लोट इन CSS। अगर यहाँ पे जाते हैं देखो, तो अगर यहाँ पे किसी भी एलिमेंट को फ्लोट कराना है लेफ्ट तो हम लिखेंगे फ्लोट लेफ्ट, किसी भी एलिमेंट को फ्लोट में राइट कराना है तो हम लिखेंगे फ्लोट राइट। तो देखो यहाँ पे फ्लोट लेफ्ट राइट नन और इनहेरिट करके प्रॉपर्टी होती है। फिलहाल हम पढ़ने वाले हैं क्या, लेफ्ट राइट और नन। नन मतलब कहीं पे भी नहीं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो क्या हुआ यहाँ पे, ओके ये थोड़ा हम्म यहाँ पे देखो मैंने क्या किया है, पहले कोड समझा देता हूँ। यहाँ पे लिया गया है एक H two tag, okay, H two tag के बाद लिया गया है, सॉरी एच टू टैग में देखो ये फ्लोट राइट लिखा गया है। उसके बाद यहाँ पे पैराग्राफ लिया गया है, ये वाला पैराग्राफ। उसके बाद यहाँ पे एक और पैराग्राफ लिखा गया है जिसके अंदर इमेज लिया गया है, ये इमेज है, और इमेज के अंदर भी बहुत सारा पैराग्राफ लिखा गया है और पैराग्राफ टैग यहाँ पे आपका क्लोज है। अब देखो यहाँ पे जो इमेज टैग है वो क्या लिखा गया है, उसको फ्लोट राइट किया है। तो इमेज टैग को लिखा गया है फ्लोट राइट, बट यहाँ पे देखोगे तो इमेज टैग यहाँ पे लेफ्ट में लिखा गया है। पहले इमेज टैग लिखा गया है, फिर इसके बाद आपका पैराग्राफ टैग लिखा गया, पैराग्राफ है। तो जब भी आपको जो भी एलिमेंट है उसको आपने अगर पहले लिखा है उसको राइट में फ्लोट कराना है, राइट, तो आपको यूज़ करना पड़ेगा क्या, फ्लोट राइट। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको और आपको फटाफट दिखाऊँ दिखाऊँ तो देखो, अगर मुझे क्या करना है, ये जो I M S two tag है इसको यहाँ पे राइट में लाना है, right, I M S two tag को क्या करना है, राइट में लाना है कि इसके welcome to H T M L five. तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा CSS में और यहाँ पे लिख दूँगा, यहाँ पे CSS में क्या क्या है, पैरा थ्री, राइट। तो यहाँ पे मैं पैरा थ्री क्लास उठाऊँगा और डॉट ऐसा लिखूँगा और यहाँ पे लिख दूँगा फ्लोट राइट। अब देखोगे तो ये क्या हो रहा है, welcome to H T M L five के बाद ये कहाँ चले गया, राइट में चले गया, I M S two, I M S two tag, right, यही था ना पैरा थ्री में। तो देखो तो पैरा थ्री में क्या है, I M S two tag, ये क्या हो गया, फ्लोट राइट, मतलब इसके राइट में फ्लोट कर रहा है कौन सा टैग, ये वाला टैग, ऑलराइट। तो अब मुझे क्या करना है, सपोज इसको भी राइट में फ्लोट करना है तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा पैरा थ्री, पैरा टू लिखता हूँ। तो अब देखो ये भी क्या हो गया, उसके राइट में फ्लोट कर रहा है। तो कुछ भी चीज़ राइट या लेफ्ट में फ्लोट करना है तो मैं अगर इसको लेफ्ट लिखता हूँ तो ये देखो ये लेफ्ट में फ्लोट हो रहा है, ठीक है। तो फ्लोट मतलब क्या, किसी भी एलिमेंट को किसी के बाजू में लाना है तो हम लोग यूज़ करते हैं क्या, फ्लोट यूज़ करते हैं, ऑलराइट।
तो यहाँ पे प्रॉपरली दिखता रहेगा आपको। ऑलराइट गाइस, तो ये हो गया आपका फ्लोट प्रॉपर्टी। यहाँ पे एग्जांपल फटाफट देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या इमेज टैग था, इसको फ्लोट किया गया है I M G float right. तो ये देखो राइट में दिख रहा है आपका। वैसे ही अगर मुझे लेफ्ट में फ्लोट करना है तो यहाँ पे लिखूंगा I M G float left. Same चीज़ था यहाँ पे, सिर्फ यहाँ पे फ्लोट लेफ्ट किया तो यहाँ पे लेफ्ट में दिख रहा है। ऑलराइट सर, और कितना घंटा चलेगा? 20 मिनट और 3 बजे तक इसको ख़त्म करते हैं। ऑलराइट, उसके बाद नो फ्लोट मतलब क्या होगा, कहीं पे भी फ्लोट नहीं होगा। देखो नो फ्लोट मतलब क्या होगा, कहीं नन मतलब फ्लोट में नन डाल दिया था आपने, कहीं पे भी फ्लोट नहीं होगा। ये था आपका फ्लोट। इसके बाद बढ़ते हैं next. This keep the element float on the left side, this keep this keep the element on the right side, और नन क्या करता है, कहीं पे भी फ्लोट नहीं करता है। Next is display property. Display property क्या करता है आपका, डिस्प्ले देखो जैसे कि एलिमेंट्स को हम लोग को डिस्प्ले करता है तो okay, display property in CSS define how the component div, hyperlink, heading ये सब कैसे डिस्प्ले होंगे। Are going to be place in the web page, it is specify how the element are displays. Okay, तो यहाँ पे देखोगे तो क्या क्या प्रॉपर्टीज आती है इसकी। पहले डिस्प्ले लिखना पड़ता है, उसके बाद वैल्यू। वैल्यू में क्या क्या लिख सकते हो, इनलाइन ब्लॉक, फिर इनलाइन ब्लॉक और नन। तो इसको हम लोग देखते हैं एग्जाम्पल के साथ। ओके, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ डिस्प्ले इन CSS. अब देखो यहाँ पे अगर मैंने यहाँ पे पहला क्या लिखा है, एच टू को डिस्प्ले नन लिखा है। ओके एक मिनट, हम्म, अब यहाँ पे पहला दिखा है पी, पी टैग को कलर रेड दिया है। जितने भी पी टैग है यहाँ पे देखोगे तो पी टैग यहाँ पे, ओके, यहाँ से यहाँ तक क्या है, एक पी टैग है, इसको कलर रेड दिया गया है। उसके बाद देखा पी ई एक्स सी और उसमें बोला गया नन, तो जहाँ पे ई एक्स सी क्या है, वन है, तो यहाँ पे देखो E X C one hello world. तो क्या यहाँ पे आपको डिस्प्ले कुछ भी हो रहा है क्या? यहाँ पे इसके अंदर देखोगे तो कुछ भी हेलो वर्ल्ड दिख रहा है क्या? नहीं। जब आप, जब भी आप डिस्प्ले नन करोगे तो वो टेक्स्ट गायब हो गया। जहाँ पे भी आप लिखोगे डिस्प्ले टेक्स्ट, डिस्प्ले नन, तो वो टेक्स्ट आपका गायब हो जाएगा। फिर इसके बाद आप लिखोगे डिस्प्ले इनलाइन, तो वो कहाँ पे देखो P E X T two, तो यहाँ पे क्या लिखा गया डिस्प्ले ई एक्स टी टू कहाँ है, ये है हेलो वर्ल्ड यहाँ पे लिखा गया, राइट। अगर आप लिखोगे डिस्प्ले इनलाइन, अगर आप लिखोगे इनलाइन तो क्या होगा, वो उसके लाइन में आएगा, एक लाइन में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो एक ही लाइन में आया है, लाइन ब्रेक नहीं हुआ है। अब इनलाइन और ब्लॉक में आपको डिफरेंस दिखेगा यहाँ पे। अब E X T three class E X T three किससे रिलेटेड है, यहाँ पे ब्लॉक है। तो जैसे ही आपने क्या लिखा, ब्लॉक लिखा, तो देखोगे तो क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो गया, देखो हेलो वर्ल्ड नए लाइन में आ गया। यहाँ पे इन लाइन मतलब एक लाइन में आया, बट ब्लॉक में क्या हो गया, ये अलग ही लाइन में आ रहा है अपना, ठीक है। तो ये डिफरेंस है इनलाइन और ब्लॉक में। फिर इनलाइन ब्लॉक में क्या डिफरेंस है आपका, देखो ये जो है E X C four inline block दिया है, यहाँ पे ई एक्स सी फोर क्या है, इनलाइन ब्लॉक है। इनलाइन ब्लॉक क्या है, इनलाइन और ब्लॉक का कंबाइन। तो इनलाइन में क्या होता है, एक ही लाइन में आता है, राइट। तो यहाँ पे देखोगे तो एक ही लाइन में आएगा आपको। तो इनलाइन ब्लॉक जो होता है ऑलमोस्ट सेम होता है आपका इनलाइन जैसा ही, ऑलराइट। तो ये था आपका डिस्प्ले प्रॉपर्टी। अगर नन कर दोगे तो क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा एलिमेंट। इनलाइन करोगे तो एक लाइन में टेक्स्ट आएगा, ब्लॉक करोगे तो अलग अलग लाइन में आएगा, और इनलाइन ब्लॉक करोगे तो क्या आएगा, वो कंबाइन आएगा। दिस वैल्यू देखो क्या लिखा है, this value is very similar to inline element but the difference that you are also able to set the width and height. Alright, ये वाला डिफरेंस याद रखना। हम लोग इनलाइन ब्लॉक और नन इन सब में विड्थ हाइट सेट नहीं कर सकते, बट अगर आप इनलाइन ब्लॉक लिखोगे तो उसमें विड्थ और हाइट सेट करते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखोगे तो मैं अगर इनलाइन एलिमेंट जो है मेरा यहाँ पे, इसमें मैं क्या करता हूँ, आपको विड्थ सेट करता हूँ सपोज, ओके। तो इनलाइन एलिमेंट है, इसमें लिखता हूँ विड्थ हंड्रेड पी एक्स। तो देखो कुछ भी इफेक्ट नहीं हो रहा है यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे हंड्रेड पी एक्स लिखता हूँ। बट अगर मैं यहाँ पे इसको इनलाइन ब्लॉक में डालता हूँ तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, चेंज हो गया। विड्थ क्या आ गया हंड्रेड पी एक्स में, यहाँ पे विड्थ आ गया इसका हंड्रेड पी एक्स। अगर मैं यहाँ पे इसको विड्थ में फोर हंड्रेड कर दूँ तो, तो इसका विड्थ देखो फोर हंड्रेड, मतलब यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक जो गैप क्रिएट है उसका ही विड्थ है। तो याद रखना यही डिफरेंस है इनलाइन। इनलाइन मतलब क्या होता है, एक लाइन में दिखाता है। ब्लॉक मतलब अगर आपने किसी में ब्लॉक डाल दिया तो ब्लॉक ब्लॉक मतलब अलग अलग लाइन में दिखाएगा। इनलाइन इनलाइन ब्लॉक क्या होता है, ये सेम होता है इनलाइन जैसा ही, बट इनलाइन और ब्लॉक में आप विड्थ यूज़ नहीं कर सकते, बट इनलाइन ब्लॉक में आप क्या कर सकते हो, विड्थ और हाइट यूज़ कर सकते हो। नन करोगे तो आपका एलिमेंट गायब हो जाएगा। ऑलराइट गाइज, ये हो गया आपका डिस्प्ले प्रॉपर्टी। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, हर एक चीज़ आपके दिमाग में बैठ रही होगी, अब आपको लग नहीं रहा होगा कि रट्टा मारना है कोई भी चीज़। ऑलराइट, इसके बाद आप जब एमसीक्यूज एंड ऑल पढ़ोगे तो आपको ऐसा ऐसा आपके दिमाग में घुसता जाएगा सब कुछ, ठीक है। तो ये सब थे एग्जाम्पल आपके यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे देखोगे तो ये है आपका एक एग्जाम्पल, क्या स्ट्रक्चर कैसे था ये हम लोग ने इलेवन में पढ़ा था। पहले आपका हेडर आता है, फिर इसके बाद यहाँ पे आपका आता है नैब बार, फिर इसके बाद यहाँ पे आपका सेक्शन आता है, फिर ये असाइड आता है, फिर इसके बाद एक आर्टिकल आता है, फिर फुटर आता है। तो सी वही एग्जाम्पल है, आप देखोगे तो मैंने इसको ओके यहाँ पे फॉर एग्जांपल देखो यहाँ पे इसको मैं अगर क्लोज करूँ तो पहले क्या आ गया आपका हेडर आ गया। तो ये हेडर कहाँ से आया आपका, ये हेडर आया है आपका यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है देखोगे तो हेडर है। ओके, उसके बाद आता है आपका नैव बार। तो यहाँ से यहाँ यहाँ से यहाँ तक देखोगे तो ये पूरा नैव बार के अंदर नैव टैग आता है नेविगेशन बार लगाने के लिए। नेविगेशन बार सबको पता रहेगा क्या होता है। नेविगेशन बार अगर नहीं पता है तो आपको बता दूं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे ये देखो ये क्या होता है, हेडर होता है, ये नैब बार होता है, ये असाइड होता है आपका, ये आपका सेक्शन होता है, आर्टिकल होता है, नीचे क्या होता है एकदम फुटर होता है। तो वही यहाँ पे दिखाया गया आपको। असाइड के अंदर ये आ जाता है आपका, ये पूरा असाइड, ओके। फिर इसके बाद यहाँ पे असाइड के बाद आपका आता है सेक्शन, तो ये पूरा आपका सेक्शन आ गया, ठीक है। यहाँ पे इसके बाद ये सेक्शन आ गया ये वाला। उसके बाद यहाँ पे आता है आपका आर्टिकल, तो आर्टिकल यहाँ पे देखोगे तो ये है, ये नीचे एक आर्टिकल है, फिर नीचे ये क्या है, फुटर है, ठीक है। ये एग्जाम में इतना नहीं पूछा जाएगा, फिर भी याद रखना जो स्ट्रक्चर में HTML के स्ट्रक्चर में क्या क्या आता है, हेडर आता है, तो यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं उसके लिए क्या, हेडर टैग, ऑलराइट, उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं हेडर टैग। अगर मुझे नेविगेशन बार बनाना है तो हम लोग यूज़ करते हैं नैव टैग। उसके अंदर अगर मुझे सेक्शंस बनाने हैं तो हम लोग सेक्शन टैग बनाते हैं, ठीक है, जो बॉडी टैग के अंदर आता है आपका, सारे बॉडी टैग के अंदर है, बट सेक्शन में आप जो लिखते हो तो बीच में दिखता है। आर्टिकल मतलब वो भी ऐसा ही कुछ होता है, देखो सेक्शन के नीचे आ गया। फिर आपको फुटर लिखना है तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा फुटर टैग। अगर आपको असाइड में कुछ, साइड में कुछ चाहिए तो उसके लिए यूज़ करना पड़ेगा असाइड, ठीक है। तो ये सारे थे आपके कुछ यहाँ पे बीच में, पता नहीं क्यों दिया है इसको, पहले भी ये तो इलेवेंथ का सब कुछ है, ओके। उसके बाद है ऑर्डर लिस्ट और नंबर लिस्ट। ऑर्डर लिस्ट और नंबर लिस्ट, ऑर्डर लिस्ट को नंबर लिस्ट को और बोला जाता है अनऑर्डर लिस्ट। हम मैं इसको आपको दिखा देता हूँ ऑर्डर्स, फटाफट इसको पाँच मिनट में ख़त्म करेंगे हम लोग। लिस्ट क्या होता है देखो यहाँ पे ऑर्डर लिस्ट और अनऑर्डर लिस्ट होता क्या है। तो अनऑर्डर लिस्ट मतलब होता है जिसके अंदर सिर्फ बुलेट्स होते हैं, कुछ ऐसा कैरेक्टर टाइप यूज होता है, कुछ ऐसा सिंबल्स यूज होता है, ठीक है। बट ऑर्डर लिस्ट जिसे हम नंबर्ड लिस्ट बोलते हैं, जिसमें one two three A B C D आपका रोमन नंबर्स ये सब यूज होता है, ठीक है। इसलिए इसको बोलते हैं अनऑर्डर। इसके अंदर ऑर्डर आपको पता चलेगा कि इसका ऑर्डर कितना है, ये कौन से ऑर्डर में है, बट इसमें आपको पता चलेगा फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है या फोर्थ है, इसलिए इसको बोलते हैं ऑर्डर लिस्ट। इसको बोलते हैं अनऑर्डर्ड क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, कोई भी ऑर्डर नहीं होता है, सिर्फ इसमें सिंबल्स होते हैं। ऑलराइट, अब उसके बाद अनऑर्डर लिस्ट कैसे बनाया जाता है, तो अनऑर्डर लिस्ट बनाया जाता है आपका यूएल टैग से। यूएल टैग से क्यों बनाया जाता है, क्योंकि इसका नाम अनऑर्डर्ड है, इसलिए यू मतलब अन अनऑर्डर, एल मतलब लिस्ट। तो अनऑर्डर लिस्ट बनाना है तो आपको यूएल टैग यूज करना पड़ेगा, उसके अंदर जो लिस्ट वाले रहेंगे सबको एल आई के अंदर यूज करना पड़ेगा, एल I tag के अंदर डाल देना पड़ेगा। ओके, यहाँ पे देखो यूएल टैग, फिर इसके बाद एल I tag के अंदर आपने जो भी लिस्टिंग बनानी है वो डाल दोगे। अगर मैं इसको रन करूंगा तो इसका देखोगे तो आउटपुट ऐसा कुछ आएगा। देखो बुलेट्स आते हैं, बाय डिफॉल्ट क्या आता है उसको बोलते हैं डिस्क, इसको क्या बोलते हैं बाय डिफॉल्ट डिस्क। इसके और, और भी टाइप्स आते हैं, जैसे कि अब देखो ऑर्डर लिस्ट भी देख लेते हैं फिलहाल। जैसे अनऑर्डर लिस्ट यूएल से बनाया जाता है, वैसे ही ऑर्डर लिस्ट बनाया जाता है ओएल से। अब यहाँ पे सिर्फ आपको ओएल और यूएल में डिफरेंस देखना है। यहाँ पे ओएल डाल दिया तो ऑर्डर लिस्ट, यूएल डाल दिया तो अनऑर्डर लिस्ट। यहाँ पे देखोगे तो आपका जैसे ही ओएल यूज करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका वन टू थ्री, ऑलराइट।
उसके बाद देखो इसमें कुछ और भी चीज़ें आपको कुछ फंक्शनलिटी और भी दिया जाता है यहाँ पे। ओके ठीक है, यहाँ पे दिया नहीं है। देखो अनऑर्डर लिस्ट में अगर मैं देखूँ तो और भी इसके अंदर क्या क्या मिलता है मुझे। स्टाइल लिस्ट टाइप, मतलब मैं disc, circle, square, by default क्या आ रहा था, डिस्क आ रहा था, बट मुझे अगर इसमें आ, सर्कल डालना है, स्क्वायर डालना है या कुछ भी नहीं डालना है तो उसके इसमें हम लोग यूज़ कर सकते हैं क्या, ये list style type. List style type क्या चाहिए मुझे, डिस्क चाहिए, तो डिस्क आया। अगर मैं यहाँ पे सर्कल डाल दूँ, अगर मैं यहाँ पे सर्कल डाल दूँ तो यहाँ पे देखो सर्कल आ रहा है। ओके, अगर मैं यहाँ पे स्क्वायर डाल दूँ तो यहाँ पे स्क्वायर आएगा, देखो स्क्वायर आ रहा है। ऑलराइट, तो ये होता है डिफरेंस आपका, different type of styles of unorderly. उसके बाद आता है आपका, ये तो हमने देखा सर्कल, स्क्वायर। आपने अगर नन डाल दिया तो कुछ भी नहीं आएगा, देखो नन डाल दिया तो सब कुछ गायब हो गया, सिर्फ लिस्ट आ रहा है, ठीक है। वैसे ही आपका देखो एक होता है नेस्टेड लिस्ट। नेस्टेड लिस्ट मतलब क्या होता है, जब हम लोग लिस्ट के अंदर लिस्ट बनाते हैं। देखो पहले यूएल टैग लिया, उसके अंदर ये लिस्ट बनाया, फिर लिस्ट के अंदर भी एक और यूएल टैग लिया, मतलब लिस्ट के अंदर अगर लिस्ट घुसाना है आपको तो आप यूज़ कर सकते हो ये नेस्टेड टैग। तो नेस्टेड टैग में कुछ डिफरेंस नहीं होता, सिर्फ लिस्ट के अंदर आप लिस्ट बनाते हो, दूस-, एक लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट। जैसे यहाँ पे कॉफ़ी है, फिर टी है, टी के भी दो तीन टाइप है, तो जैसे ब्लैक टी, ग्रीन टी। तो यहाँ पे क्या किया हम लोगों ने, इसके लिस्ट के अंदर भी एक और अलग से अनऑर्डर लिस्ट बना दिया, ठीक है। तो यही होता है डिफरेंस आपका, ये होता है nested list. Horizontal list with C S S, ये आपको तो नहीं है, इसके लिए हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम देखते हैं अन ऑर्डर लिस्ट। ऑर्डर लिस्ट में देखो सब कुछ सेम ही होता है, सिर्फ यहाँ पे आपको जो टाइप होता है वन ए ए ऐसा कुछ डाल सकते हो आप। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखो आपने टाइप में अगर वन डाला तो वन आएगा, अगर मैं यहाँ पे टाइप में ए डालता हूँ तो यहाँ पे देखो ए आएगा। यहाँ पे टाइप में अगर मैं ए की जगह पे आई डालता हूँ तो अब देखो यहाँ पे रोमन वाला वन टू थ्री आ गया। ऑलराइट गाइस, तो ये हो गया आपका ऑर्डर लिस्ट, अनऑर्डर लिस्ट। फिर इसके बाद देखो अनऑर्डर लिस्ट में ना एक आता है रिवर्स। अगर आपने इसको रिवर्स कर दिया ना तो ये जो लिस्ट दिखाना ना रिवर्स ऑर्डर में दिखेगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे लिखूंगा रिवर्स, तो देखो ये पूरा का पूरा क्या हो गया, रिवर्स हो गया, मतलब थ्री टू वन ऐसा आ गया। पहले वन टू थ्री आ रहा था, अब थ्री टू वन आ गया। ऑलराइट, फिर स्टार्ट, स्टार्ट एक और आता है इसके अंदर। स्टार्ट मतलब क्या होता है, अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया स्टार्ट और स्टार्ट में लिख दिया मैंने यहाँ पे सपोज़ ये मैंने यहाँ पे वन लिया है और स्टार्ट में लिख दिया मैंने हंड्रेड। तो ये जो लिस्ट होगा ना स्टार्ट होगा कहाँ से, हंड्रेड से। देखो हंड्रेड, नाइन्टी नाइन, फिर नाइन्टी एट, ये मैंने रिवर्स किया इसलिए उल्टा आ रहा है। इसको निकाल देते हैं और इसको रन करते हैं। तो देखो क्या आ रहा है आपका hundred, one zero one, one zero two. Alright, अगर आपको लिस्ट को कहीं और से स्टार्ट करना है तो उस केस में आप यूज़ कर सकते हो। आई होप ये भी चीज़ आपको समझ में आ गई, ये लिस्ट पूरा अपना ख़त्म हो गया। ऑलराइट गाइस, उसके बाद आता है एट्रीब्यूट्स ऑफ यूएल, ये हम लोग ने ऑलरेडी पढ़ लिया, डिस्क, ओके, फिर सर्कल, फिर सर ये हो गया स्क्वायर, फिर नन, ये सब पढ़ लिया है हम लोग ने। फिर डेफिनेशन लिस्ट क्या होता है, डेफिनेशन लिस्ट बहुत ईजी चीज़ है। फॉर एग्जांपल आपको क्या करना पड़ेगा, आपको आप लोग हेडिंग डाल के फिर इसके बाद पैराग्राफ लिखते हो, राइट। आप लोग क्या करते हो, पहले हेडिंग डालते हो उसके बाद पैराग्राफ लिखते हो। तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं डेफिनेशन लिस्ट, या फिर इसको बोल सकते हो डिस्क्रिप्शन लिस्ट। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो डिस्क्रिप्शन लिस्ट में आपको ऐसा कुछ करना है, पहले हेडिंग डालना है उसके बाद उसके बारे में लिखना है। पहले हेडिंग में आपने लिखा सो कॉफ़ी लिखा, अब कॉफ़ी के बारे में यहाँ पे लिखना है, फिर यहाँ पे मिल्क लिखा, फिर मिल्क के बारे में यहाँ पे लिखना है। तो आपको क्या करना है, डेफिनेशन लिस्ट या डिस्क्रिप्शन लिस्ट यूज़ करना पड़ेगा, जिसका टैग होता है डीएल। आपको लिखना है पहले डीएल टैग, उसके अंदर क्या हेडिंग डालना है तो उसके लिए डीटी लिखना पड़ेगा। टी टी मतलब क्या होता है, डे टाइटल, डेटा का टाइटल। टाइटल में आपका क्या चाहिए, कॉफ़ी चाहिए तो कॉफ़ी लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे डी डी, डी डी मतलब क्या होता है, description, data description. Alright, data description में आपने ये डाल दिया सपोज, तो यहाँ पे देखो डेटा डिस्क्रिप्शन दिख रहा है। उसके बाद वापस से एक और हेडिंग चाहिए तो मुझे डी टी लिखना पड़ेगा, यानी कि डेटा टाइटल, ये लिख दिया। उसके बाद डी डी वहाँ पर डेटा डिस्क्रिप्शन, तो वापस से ये लिख दिया। तो ईजी एकदम, डिस्क्रिप्शन लिस्ट एकदम हलवा है, हलवा एकदम सिंपल है भाई लोग। तो यहाँ पे देखो डी एल लिखा, डी एल मतलब डिस्क्रिप्शन लिस्ट, उसके बाद आपको हेडिंग चाहिए तो हेडिंग लिखो, फिर इसके बाद उसका डिस्क्रिप्शन, फिर हेडिंग, फिर डिस्क्रिप्शन, ऐसा लिखना है आपको। तो D D D L, D T और डी डी, ये तीन ही टैग होते हैं डिस्क्रिप्शन टैग के अंदर। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका कंप्लीट डेफिनेशन लिस्ट। और नेस्टेड लिस्ट भी मैंने आपको पढ़ा दिया, अगर लिस्ट के अंदर लिस्ट लिखना है तो कैसे लिखा जाता है, ये हो गया। अब आके हैं insertion of audio and video. अगर आपको ऑडियो और वीडियो यूज़ करना है तो कैसे करोगे, आपके वेबसाइट के अंदर आपको ऑडियो वीडियो दोनों यूज़ करना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा audio tag and video tag. ये आपके आपके HTML फाइव के अंदर ऐड हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ऑडियो टैग कैसे यूज़ करते हैं। तो ऑडियो यूज़ करने के लिए आपको सिंपली ऑडियो यूज़ करना पड़ेगा। उसके अंदर आपको आता है एक और टैग, सोर्स टैग। सोर्स के अंदर आप क्या लिखोगे, सोर्स के अंदर एक एट्रीब्यूट आता है एच आर, सॉरी एट्रीब्यूट आता है एस आर सी, जिसके अंदर आप क्या लिखोगे, जो भी आपकी ऑडियो फाइल है, ओके, जिस जो भी आपके गाने की सीडी या गाने का फाइल है, उसका जो पाथ रहेगा ना वो यहाँ पे लिखोगे, राइट। तो सब लोग तो गाना सुनते रहेंगे, राइट। आपको अगर आपको म्यूज़िक एप्लीकेशन या म्यूज़िक वेबसाइट बनाना है उस केस में आप ये ऑडियो टैग यूज़ कर सकते हो, राइट। सावन जैसा या फिर आपको गाना जैसा वेबसाइट बनाना है तो उस केस में आप ऐसा यूज़ कर सकते हो क्या, ऑडियो टैग। तो ऑडियो के अंदर आपको क्या लिखना है, सोर्स टैग लिखना है। सोर्स टैग के अंदर आपको एसआरसी लिखना है, एसआरसी के अंदर उस ऑडियो का पाथ देना। आप बोलोगे दो दो एसआर सोर्स टैग क्यों यूज़ करना है, तो दो दो इसलिए यूज़ किया था, सपोज ये वाला चला नहीं तो उसके इसमें दूसरा चलेगा, ठीक है। अब इसमें देखो अलग अलग आप जो एक्सटेंशंस है आपके ऑडियो फाइल्स क्या होती है, एम पी थ्री होती है, अलग अलग फाइल होती है, राइट, ओ जी जी होती है, एम पी थ्री होती है, ये सारी फाइल्स के एक्सटेंशन आप यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर टाइप में लिखना पड़ता है आपको आपके ऑडियो की फाइल का टाइप क्या है। तो यहाँ पे ओ जी जी है तो यहाँ पे ऑडियो का ओ जी जी लिखा, यहाँ पे एम पी थ्री है तो यहाँ पे एम पी ई जी लिखा जाता है एक्चुअली एम पी थ्री का, ठीक है। तो यहाँ पे अब देख लेते हैं कि ये सब क्या है, कंट्रोल इंट्रोल क्या है। देखो अगर आपने ऑडियो में कंट्रोल लिखा तो यहाँ पे आपको ये प्ले पॉज ये सब दिखेगा, ऑलराइट। तो ये ये सब आपको दिखेगा। देखो ये साउंड विंड का सब कंट्रोल आपको, अगर मैं कंट्रोल निकाल देता हूँ तो यहाँ पे देखोगे तो सब कुछ गायब हो गया। तो ऑडियो टैग में आपको कंट्रोल्स यूज़ करना ही है, तो यहाँ सॉरी करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको ऐसा दिखेगा क्योंकि ऑडियो में और होता ही क्या है, कंट्रोल्स के अलावा और कुछ नहीं होता है, राइट। एकदम इजी, एकदम सिंपल, एकदम हलवा, राइट। उसके बाद यहाँ पे देखो controls attributes add audio like play, pause, volume, ये सब कंट्रोल में है। सोर्स में क्या डालते हो आप, सोर्स में ऑडियो का फाइल डाल देते हो। उसके बाद इसमें आता है एक और attribute auto play. Auto play करोगे तो ये ऑटोमेटिक प्ले हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही मैं ऑटो प्ले किया तो ऑटोमेटिक या क्या हो रहा है यहाँ पे प्ले हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही आपका वेबसाइट होगा वैसे ही ये क्या हो जाएगा, प्ले हो जाएगा ऑटो प्ले में। तो ये याद रखना इसका ऑडियो का ऑटो प्ले करके एक एट्रीब्यूट होता है। उसके बाद आता है यहाँ पे म्यूटेड। अगर म्यूटेड रह गया तो ये म्यूट हो जाएगा। देखो जैसे ही मैंने यहाँ पे म्यूटेड डाला है, राइट, तो ये क्या हो गया ऑटोमेटिक, जैसे ही मैं इसको लोड करूँगा ये क्या हो गया यहाँ पे म्यूट हो गया, ठीक है। आपका आवाज़ पूरा क्या हो गया, म्यूट हो गया। उसके बाद ये सारे जो सपोर्ट्स हैं, बहुत सारे एक्चुअली जो पुराने ब्राउज़र है उसमें सपोर्ट नहीं करता था ये, बट मोस्टली अभी सारे ब्राउज़र में सपोर्ट करता है। ये कौन कौन सी आपकी ऑडियो फाइल सपोर्ट करेगा, M P three, O G G या फिर वेव फाइल होती है जो मोस्टली आपको आई पेल या सॉरी आई इसमें आई ओ एस या इसके अंदर मिल जाता है, वेव फाइल बनती है। ओ ए जी जी भी शायद उसका ही ऑडियो फॉर्मेट है। मोस्टली हम लोग एंड्रॉयड में एम पी थ्री ये सब प्ले करते हैं। ऑलराइट, तो इसका फाइल टाइप ऐसा लिखना पड़ेगा आप जो भी फाइल टाइप यूज़ कर रहे हो। तो ये था आपका ऑडियो टैग। उसके बाद देख लेते हैं वीडियो टैग कैसे यूज़ होता है।
ऑडियो के बाद हम लोग वीडियो टैग भी यूज़ कर लेते हैं। तो वीडियो टैग के लिए ऑब्वियसली जैसे ऑडियो टैग है वैसे वीडियो टैग बोलोगे तो सर ये तो कितना ईजी है। ऑब्वियसली यार ये ईजी है, आपको सिर्फ कुछ भी याद नहीं करना है, ठीक है। आपको सिर्फ थोड़ा सा आपका दिमाग लगाना है कि ऑडियो वीडियो में क्या होता है, ऑटो प्ले होता है, उसके अंदर ऑटो प्ले होएगा, म्यूट होता है तो म्यूट होता है, एट्रीब्यूट, ये सारे एट्रीब्यूट्स आपको याद रखने पड़ेंगे किसके हैं। तो आपको ये सब देख के ही पता चल जाता है क्या होता है। कंट्रोल्स मतलब क्या होगा, कंट्रोल्स मतलब पॉज, उसके बाद आपका जो वॉल्यूम बटन है, ओके, उसके बाद प्ले का जो बटन है, ये सब क्या होता है, कंट्रोल्स होते हैं। तो ये सेम ऑडियो जैसा था वैसा ही है। इसके अंदर आप विड्थ एंड हाइट भी डाल सकते हो। ऑडियो में ऐसा नहीं था, विड्थ एंड हाइट का एट्रीब्यूट्स नहीं था, बट वीडियो में विड्थ एंड हाइट है, ये डिफरेंस पूछ सकता है ऑडियो और वीडियो के अंदर, ठीक है। इसमें भी सोर्स होता है, फिर एस आर सी एट्रीब्यूट होता है इसके अंदर, फिर इसके बाद इसमें भी आप क्या करोगे, अपने वीडियो का यहाँ पे फाइल का पार्ट डाल दोगे, फिर वीडियो के फाइल का टाइप क्या है यहाँ पे आप डाल दोगे, दैट्स it. ये होता है आपका वीडियो, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ऑटो प्ले नहीं है तो इसलिए ऑटो प्ले नहीं हो रहा। अगर मैं यहाँ पे ऑटो प्ले डाल दूँ, इसमें भी आता है ऑटो प्ले करके ऑप्शन, देखो ऑटो प्ले डाला तो ये ऑटो प्ले होने लगा, ठीक है। ऑडियो वीडियो में ऑटो प्ले का याद रखना ऑप्शन होता है। अब इसमें देखो ऑटो प्ले वाला सेम जो मैंने बताया वही है, इसमें भी म्यूटेड वाला सीन होता है। तो बस यही चीज़ होता है। ये भी जैसे वहाँ पे एम पी थ्री सपोर्ट करता था, जैसे यहाँ पे एम पी फोर सपोर्ट करता है। ओ जी जी, यहाँ पे भी ओ जी जी भी क्या होता है आपका वीडियो फाइल होता है, और एक होता है वेब एम करके होता है वीडियो फाइल। तो ये सारे तीन टाइप याद रखना, ये पूछा जाता है एग्जाम में कौन कौन से टाइप के फाइल सपोर्ट करते हैं, तो ओ जी जी, वेब एम और एम पी फोर, ठीक है। ये हो गया आपका वीडियो फाइल। देखो सब कुछ कंट्रोल हो गया, सब कुछ सॉरी कवर हो गया आपका, ऑटो प्ले हो गया, कंट्रोल्स हो गया। लूप क्या करता है, लूप मतलब आपने अगर यहाँ पे लूप डाल दिया तो क्या होगा, लूप में डाल दिया तो आपका जो वीडियो है ना वो लूप में प्ले होने लगेगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम लोगों ने जो देखा था, अगर यहाँ पे मैंने यहाँ पे लूप डाल दिया, ये चीज़ सेम आपके लिए वीडियो के ऑडियो के लिए भी होता है, तो ये लूप में प्ले होगा पूरा, ठीक है, बार बार प्ले होने लगेगा। ये सब चीज़ आपको पता रहेगी। म्यूटेड मतलब म्यूट, एस आर सी मतलब हम लोग सोर्स के अंदर यूज़ करते हैं। और ये एस आर सी आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो ऑडियो के अंदर, जैसे कि यहाँ पे हम लोग यहाँ पे सोर्स डालते थे, राइट, तो ये सोर्स डालने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली ये जो है ना यहाँ पे भी डाल सकते हो और ये पूरा का पूरा ऐसे निकाल सकते हो, ठीक है, ये इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्टली भी यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, सोर्स टैग का भी यूज़ नहीं करोगे तो भी चलता है, बट अगर आपको मल्टीपल सोर्स हैं आपके तो आप उस केस में क्या कर सकते हो, सोर्स टैग का यूज़ करते हो। मल्टीपल सोर्स हैं तो ही सोर्स टैग का यूज़ करते हो, अदरवाइज अगर देखो ये मल्टीपल क्यों लिखा गया है, क्योंकि आपका अगर एप्पल यूज़ कर रहे हो तो उस केस में आपको एम पी फोर जल्दी सपोर्ट नहीं करता है, तो उस केस में अलग अलग सपोर्ट, अलग अलग ब्राउज़र सपोर्ट के लिए हम लोग यू ये क्या करते हैं, अलग अलग सोर्स फाइल अपलोड करते हैं वीडियो के साथ। अगर आपको पता है कि ठीक है ये सब जगह चलेगा तो आप डायरेक्टली ये निकाल के इसको क्या कर सकते हो, सिर्फ एसआरसी के अंदर यूज़ कर सकते हो। ऑलराइट, तीन बज चुका है, हमको और फटाफट थोड़ा इसको जाना पड़ेगा, ठीक है। फटाफट हम लोग ख़त्म करते हैं, लेकिन फटाफट का मतलब ये नहीं कि आपको समझ में नहीं आना चाहिए। सब कुछ आई होप आपको क्लियर हो गया रहेगा अभी तक। सब लोग फटाफट कंफर्म करो क्लियर हुआ है कि नहीं सब कुछ जितना मैंने अभी तक पढ़ाया है। ओके, तो सब कुछ देखो मोस्टली यहाँ पे जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं सब कुछ साथ में कवर करते जा रहा हूँ। सोर्स क्या होता है ये सब आप पढ़ोगे आप समझ में आ जाएगा। Same S R C, auto play, control, height and width, loop, muted, ये सब कवर हो गया अपना। फिर इसका एक और इसमें देखो पोस्टर करके आता है, ये मैंने नहीं बताया। पोस्टर में होता क्या, देखो पोस्टर में यहाँ पे एग्जाम्पल में आपको दिया नहीं है शायद से। तो पोस्टर में होता क्या, देखो पोस्टर में क्या होगा कि जब आपने अगर पोस्टर दिया ना, तो अगर सपोज आपका ऑडियो सॉरी ऑडियो या वीडियो फाइल सॉरी वीडियो फाइल में यूज़ होता है, तो अगर आप अगर आपका वीडियो फाइल बहुत बड़ा है, पोस्टर मतलब समझो कि इमेज देते हैं हम लोग, आपका वीडियो फाइल को लोड होने में क्या हो रहा है, बहुत टाइम लगेगा सपोज, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, एक इमेज डिस्प्ले कर सकते हो जब तक आपका जैसे थंबनेल होता है वैसे ही समझ लो कि पोस्टर होता है, ठीक है। थंबनेल ही समझ लो क्या हो गया आपका एक पोस्टर हो गया। उसके बाद प्री लोड मतलब क्या कर सकते हो आप, अपना जो वीडियो है उसको वेबसाइट जैसे ही लोड होता है वैसे ही आप चाहिए तो उसको लोड करा सकते हो, उसके लिए प्री लोड होता है। प्री लोड अगर आप ऑटो डालोगे तो वो प्री लोड होगा। अगर मेटा डाटा डालोगे, अगर मतलब आप बोलोगे कि जो ऑडियो सॉरी वीडियो है उसको उसका जो मेटा डेटा है, यानी कि जो वीडियो का फाइल का नाम या क्या जो भी है उसका टाइप, वो सब पहले ही लोड कराना है तो वो आप मेटा डेटा लोड करा सकते हो। तो प्री लोड में आप मेटा डेटा पास कर दोगे। अगर आपको कुछ भी प्रीलोड नहीं करना तो प्रीलोड में नन कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट नन होता है। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका पूरा कवर, क्या बोलते हैं, ऑडियो एंड वीडियो। उसके बाद देख लेते हैं image map. Next topic is image map. तो ये बहुत ईजी है, आपको क्या करना है, सपोज यहाँ पे मैं एग्जांपल पहले देता हूँ, फिर इसके बाद देखो इमेज के ऊपर क्या आ रहा है, यहाँ पे लिंक आ रहा है। इमेज के ऊपर आपको ऐसा एरो दिख रहा है, कहीं कहीं इमेज में देखो यहाँ पे आपको हैंड बन के आ रहा है, हर जगह नहीं, कहीं कहीं। देखो मैं ऊपर लेके जा रहा हूँ तो हैंड गायब हो रहा है, यहाँ पे आ रहा है। अगर मैं इसे क्लिक करूँगा तो ये क्या हो रहा है, दूसरे आपके फाइल पे लेके जा रहा है। तो क्या हो रहा है इस, इसमें हो क्या रहा है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, जो इमेज है उसको क्लिकेबल बना सकते हैं उसके पर्टिकुलर एरिया को, यानी कि सिर्फ इतने एरिया को मैं क्लिकेबल बना सकता हूँ, या फिर इतने एरिया को सिर्फ क्लिकेबल बना सकता हूँ, या फिर सिर्फ इतने एरिया को मैं क्लिकेबल बना सकता हूँ। अगर मुझे इमेज के किसी पर्टिकुलर एरिया को क्लिकेबल बनाना है तो उस केस में मैं इमेज मैप यूज़ कर सकता हूँ। तो इमेज मैप यूज़ कैसे किया जाता है, तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, एक इमेज यूज़ करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको निकालता हूँ, तो पहले आपको एक इमेज टैग लिखना पड़ेगा। इमेज अपने वेबसाइट में पहले तो इंक्लूड कर लो, जिसको हम लोग आईएमजी टैग के थ्रू इंक्लूड करते हैं। ऑलराइट, उसके अंदर फिर इसके बाद देखो जैसे मैं इसको रन करता हूँ, फिर भी आपका इमेज है बट आपका हैंड साइन चले गया क्योंकि मैंने यहाँ पे मैप निकाल दिया।
अब देखो यहाँ पे आपको अगर इमेज में मैपिंग करना है, मतलब क्लिकेबल बनाना है इमेज के एरिया को, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा मैप टैग, ठीक है। मैप टैग में एक एट्रीब्यूट आता है नेम। अब ये क्या है, तो ये जो एट्रीब्यूट है नेम, इसको क्या हमको मैप और इमेज को लिंक करने के लिए काम आता है। मतलब इमेज और मैप के अंदर एक रिलेशनशिप बनाना है कि ये मैप जो है इस इमेज का ही है, ठीक है। उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं नेम एट्रीब्यूट, ऑलराइट। ये नेम एट्रीब्यूट में हम लोगों ने नाम दिया, कुछ भी यहाँ पे हम नाम दे सकते हो, अपना नाम भी लिख सकते हो, बट रिलेवेंट नाम लिखना ज़रूरी होता है। तो देखो यहाँ पे जो नाम है इमेज नेम में, वही यहाँ पे भी नाम है यूज़ मैप। तो इमेज के अंदर एक और एट्रीब्यूट आता है यूज़ मैप। यूज़ मैप क्या करता है, एक अगर इमेज को मैप के साथ लिंक स्टेब्लिश करना होता है तो हम लोग यूज़ क्या करते हैं, यूज़ मैप। तो अभी यूज़ मैप में हम लोगों ने हैश टैग दे दिया वर्क मैप। तो देखो ये वर्क मैप और ये वर्क मैप का नाम सेम है, राइट। तो ये जो नाम होना चाहिए ये इस नाम से एकदम एग्जैक्ट सेम होना चाहिए। तो क्या होगा, ये जो इमेज है इस मैप से लिंक हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, सपोज ये इमेज के अंदर एक एरिया ड्रॉ करना है, शेप रेक्टेंगल शेप का एक एरिया ड्रॉ करना है, ऑलराइट। और उसके बाद इसमें जो रेक्टेंगल शेप का एरिया उसको कोऑर्डिनेट्स देंगे, उसके बाद वो क्या होगा, वहाँ पे क्लिकेबल बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, इमेज के अलग अलग एरिया को मैं क्लिकेबल बना सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखोगे तो पहला एग्जाम्पल देखो, अगर मुझे यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेक्टेंगल है, यहाँ तक मुझे क्या करना है, एक क्लिकेबल एरिया बनाना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे शेप में डालूंगा रेक्टेंगल, ऑलराइट। ये जो शेप था कहाँ गया, यहाँ पे एरिया के अंदर शेप डालूंगा, शेप के अंदर क्या डालूंगा, रेक्टेंगल। और उसके बाद कोऑर्डिनेट्स में क्या करूंगा, पहले इस कोऑर्डिनेट का मैं इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालूंगा। कोऑर्डिनेट आपको पता है एक्स वाई कोऑर्डिनेट होता है, राइट। यहाँ पे ये होगा आपका एक्स एक्सिस, ये होगा आपका वाई एक्सिस, राइट। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका एक्स वाई एक्सिस निकालना निकालना नहीं पड़ेगा, अंदाजे से आपको क्या करना पड़ेगा, डालना। सपोज इसका एक्स एंड वाई एक्सिस का वैल्यू ये है, तो मैं क्या करूँगा, एक्स एंड वाई एक्सिस का पहला वैल्यू डाल दूंगा। फिर इसके बाद मुझे यहाँ तक मैप करना है, कहाँ तक, इसको यहाँ तक मैप करना है, तो इस कोऑर्डिनेट का मैं वैल्यू डाल दूंगा। इस कोऑर्डिनेट का वैल्यू सपोज 270 एंड 35, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा, ऑलराइट। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इस पर क्लिक करने पे इस एरिया, या तो यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक इस एरिया पे क्लिक करने पे मुझे कहाँ जाना है, तो उसका यहाँ पे एच आर ई एफ में लिंक डाल दूंगा, दैट्स इट, ठीक है। तो आपको यही करना है। तो यहाँ पे भी वही किया गया है, एक एरिया लिया गया है, एरिया टैग, इसके अंदर कौन सा शेप में आपको क्या करना है, टैगिंग करना है, तो हमको रेक्टेंगल में करना है। रेक्टेंगल में हम लोग क्या करना है कि मैपिंग करना है। उसके बाद रेक्टेंगल में हम लोगों ने इस एक्सिस का एक्स वाई एक्स कोऑर्डिनेट लिया, वो डाल दिया, ये ये है। फिर यहाँ तक मैप करना है तो इसका एक्स वाई कोऑर्डिनेट लिया और डाल दिया, ठीक है। उसके बाद हमको इस पर क्लिक करने पे देखो ये दूसरे पेज पे जा रहा है, राइट। तो उसका यहाँ पे पार्ट डाल दिया एच आर ई एफ में, दैट्स इट, ठीक है। तो ये हो गया आपका इमेज मैपिंग।
अभी देखो यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक ही मैप है, इसके जैसे ही मैं बाहर लेके जाता हूँ मेरा एरो बन जाता है, हैंड हट जाता है। वैसे ही आप सर्कल बना सकते हो। सर्कल में आपको क्या करना है, कहाँ से कहाँ तक सर्कल बनाना है। सपोज यहाँ से यहाँ तक सर्कल बनाना है तो मुझे इस कोऑर्डिनेट का पहले एक्स वाई एक्सिस डालना पड़ेगा। उसके बाद मुझे कितना रेडियस तक सर्कल, कितना बड़ा सर्कल चाहिए, तो मैं यहाँ पे यहाँ पे रेडियस का वैल्यू डाल दूंगा तो ये सर्कल बन जाएगा। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखो यहाँ से यहाँ तक इसका मैपिंग के लिए हम लोगों ने रेक्टेंगल यूज़ किया। अब उसके बाद मुझे सर्कल बनाना है, देखो ये ये वाला मैपिंग करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले इसका एक कोऑर्डिनेट निकालना पड़ेगा एक्स वाई एक्सिस, फिर इसके बाद कितना आ, इसका रेडियस है, देखो रेडियस निकालना पड़ेगा। रेडियस मतलब हम लोग निकालने अंदाजे से डालेंगे सब कुछ। तो सपोज यहाँ पे 44 है तो डाल दिया। देखो तो यहाँ पे शेप में क्या लिया, सर्कल लिया और कोऑर्डिनेट में पहले एक्स वाई एक्सिस लिया और उसके बाद यहाँ पे रेडियस ले लिया। उसके बाद कहाँ पे उस पर क्लिक करने पे जाएगा वो वहाँ पे आप जाए, मतलब इमेज के अलग अलग एरिया पे क्लिक करने पे आप अलग अलग जगह पे जा सकते हो, अलग अलग पेज पे रिडायरेक्ट कर सकते हो। वैसे होता है पॉलीगॉन, पॉलीगॉन मतलब बहुत सारे कोऑर्डिनेट आप डाल सकते हो। सपोज यहाँ से यहाँ तक मुझे मैपिंग करना है तो देखो कितने सारे कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे डाल दिए। देखो बहुत सारे आप शेप में लिखोगे पॉली और कोऑर्डिनेट्स में बहुत सारे जितने भी कोऑर्डिनेट्स आपको डालने हैं डाल दो, वो पूरा मैप कर देगा। ऑलराइट, तो ये होता है आपका इमेज मैप का एग्जाम्पल। ऑलराइट गाइस, तो ये मैं इसको एग्जाम्पल आपको दिखा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल इमेज मैप में देखो रेक्टेंगल लिया, सर्कल लिया गया है और यहाँ पे ये रेक्टेंगल पे क्लिक करने पे दूसरी जगह जाता है और यहाँ पे क्लिक करने पे एक अलग जगह जा रहा है। ऑलराइट, तो नेक्स्ट है आपका यहाँ पे इमेज मैप कंप्लीट हो चुका है एंड अब जाएंगे नेक्स्ट। कुछ छूटा तो नहीं ना यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ देखो शेप कवर कर दिया, एच आर ई एफ कवर कर दिया, कोऑर्डिनेट्स कवर कर दिया, अल्ट अल्ट टैग जो होता है जैसे इमेज में यूज़ किया जाता है वैसे यूज़ किया जाता है। फिर inline frame in H T M L five, inline frames क्या होता है, देखो इनलाइन फ्रेम आपका सेकंड लास्ट टॉपिक है। इसके बाद होस्टिंग, वेब होस्टिंग क्या होता है, that's it, उसके बाद आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। इनलाइन फ्रेम्स क्या होता है, इनलाइन फ्रेम्स इन HTML, तो देखो आपने कभी ऐड देखा है, कोई वेबसाइट खोलते हैं, फॉर एग्जांपल यही वेबसाइट देख लेते हैं, तो ये वेबसाइट में देखो ऐड आ रहा है, यहाँ पे ऐड आ रहा है, और अलग अलग आपके वेबसाइट में देखो रहेगा एड्स आते हैं, तो वो एड्स कैसे डाले जाते हैं, वो एड्स आपके इनलाइन फ्रेम में डाले जाते हैं। यानी कि आपको एक डॉक्यूमेंट, एक आपको यहाँ पे देखो इसके अंदर भी एक वेबसाइट आया, इस वेबसाइट के अंदर एक और वेबसाइट डालनी है तो आप क्या यूज़ कर सकते हो, इनलाइन फ्रेम यूज़ कर सकते हो। तो हम यहाँ पे फ्रेम अगर टाइप करता हूँ, देखो तो फ्रेम टैग के एक minute, frames in HTML, और राइट, नो प्रॉब्लम, यहाँ से देखते हैं। तो देखो फ्रेम्स हम लोग क्यों यूज़ करते हैं आपको सबको पता रहेगा, मैंने अभी बताया। अगर आपको एक वेबसाइट के अंदर दूसरी वेबसाइट डालनी है तो आप यूज़ कर सकते हो फ्रेम्स, इसलिए इसका नाम लिखा गया इनलाइन फ्रेम। ऑलराइट, इसको यूज़ किया कैसे जाता है, फ्रेम टैग से यूज़ किया जाता है। ऑलराइट, अगर देखो मैं इसका एग्जाम्पल बताऊँ आपको, इसका प्रीव्यू देखते हैं। ओके, यहाँ पे तो सब कुछ बिखरा बिखरा सा है। देखो यहाँ पे An HTML frame is used display web page within a web page, मतलब एक वेबसाइट के अंदर दूसरी वेब वेबसाइट यूज़ करनी है तो आप क्या यूज़ कर सकते हो, इनलाइन फ्रेम या फिर आई फ्रेम बोला जाता है उसको। जैसे यहाँ पे देखो ये वेबसाइट है, इसके अंदर अब उसने खुद की वेबसाइट को यूज़ किया। देखो सेम वेबसाइट यहाँ पे भी हम लोग देख रहे हैं, दिख रहा है एक वेबसाइट के अंदर दूसरी वेबसाइट। तो इसको यूज़ कैसे करते हैं, आई फ्रेम बनाते हैं, आई फ्रेम लेते हैं, उसके अंदर एस आर सी यूज़ करते हैं, फिर जिस भी वेबसाइट का यू आर एल है उसके अंदर डाल दो आई फ्रेम एस आर सी, जिस भी वेबसाइट का यू आर एल है उसके अंदर डाल दो, फिर टाइटल में टाइटल डाल दो, हो जाएगा आपका आई फ्रेम तैयार। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो, ओके, तो एग्जाम यहाँ पे क्या किया हम लोग ने, एक आई फ्रेम लिया, उसके अंदर हम लोग ने S R C demo from I frame dot H T M L, मतलब इस HTML पेज के अंदर एक और HTML पेज हम लोग दिखा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे demo I frame dot H T M L का एक पेज लिया, उसके अंदर दिखाएंगे और इसका विड्थ एंड हाइट और टाइटल दे दिया। तो ये सब डिस्प्ले नहीं होगा, बट टाइटल इसका डिस्प्ले नहीं होगा, सिर्फ ऐसा दिखेगा। तो डेमो डॉट आई फ्रेम के अंदर यहाँ पे देखोगे लिखा है this is this page is display in I frame. ये कहाँ डिस्प्ले हो रहा है, आई फ्रेम के अंदर डिस्प्ले हो रहा है। ऑलराइट, तो ये बहुत ही सिंपल सा टॉपिक था आपका। तुम लोग के दिमाग में घुस रहा है क्या ये सब कि एकदम ऊपर से सब बाउंसर जा रहे हो ही जा रहा है? ओके, एक भी छक्के चौके लग रहे हैं क्या जो मैं बता रहा हूँ उस पर, या फिर सब बाउंसर बाउंसर जा रहा है? एक भी एक भी चीज़ है वो इसमें हर एक चीज़ आपका जो है आप बोल रहे हो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, हर एक चीज़ एमसीक्यू या इसमें आ सकता है। और आई फ्रेम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आई फ्रेम देख लो, CSS देख लो, देखो अभी एमसीक्यू में तो कुछ भी उठा के आपको दे सकते हैं, ठीक है। तो हर एक चीज़ आना चाहिए, हर एक चीज़ का जो छोटी छोटी बारीकी है यहाँ पे आपको आनी चाहिए। यहाँ पे देखो आई फ्रेम एलिमेंट हम लोग यूज़ करते हैं। आई अगर आपको आई फ्रेम क्रिएट करना है तो आपको यूज़ करना पड़ेगा आई फ्रेम। ऑलराइट, और आई फ्रेम में आप यहाँ पे स्क्रॉल बार, बॉर्डर, मार्जिन ये सब डाल नहीं सकते हो। आई फ्रेम में क्या होता है, विदाउट बॉर्डर या विदाउट मार्जिन होता है आई फ्रेम। और इसके अंदर देखो हम लोगों ने एसआरसी देखा, अगर आई फ्रेम के अंदर एसआरसी दोगे तो जो दूसरा वेबसाइट है वो आपके वेबसाइट के अंदर दिखने लगेगा। उसका हाइट बढ़ा सकते हो, कितना बड़ा वो आपके वेबसाइट में दिखना चाहिए, कितना उसकी, कितना उसका विड्थ होना चाहिए, कितना हाइट होना चाहिए, उसमें नेम डाल सकते हो। उसके बाद एस आर सी डॉक, ये क्या होता है वो मैं बताता हूँ। अगर सपोज वो जो आई फ्रेम आपने यूज़ किया है, फॉर एग्जांपल ये जो एग्जांपल मैंने बताया था, ओके किधर चले गया, एक minute, I frame, I frame in HTML, ठीक है। तो ये जो एग्जांपल बताया था इसमें देखो एस आर सी डॉक, इसमें हम लोग क्या करते हैं, एस आर सी के अंदर जो भी वेबसाइट हमको डिस्प्ले करनी है उसका यहाँ पे लिंक डाल देते हैं। बट अगर मैंने यहाँ पे S R C doc use किया, आई फ्रेम यहाँ पे एग्जांपल में नहीं दिया शायद से आपको, टाइटल, ठीक है, मैं यहाँ पे एग्जांपल में आपको दिखा देता हूँ। फॉर एग्जांपल ये देखोगे तो यहाँ पे क्या किया, ये वाला पेज डिस्प्ले हो रहा है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एस आर सी डॉक लिखता हूँ और इसके अंदर मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे एच वन टैग लिख सकता हूँ। तो आप देखोगे क्या हुआ, जैसे ही मैं एस आर सी डॉक लिखता हूँ वो क्या करेगा, इसको रिप्लेस कर देता है, ठीक है। तो एस आर सी डॉक क्या करता है, जो भी एस आर सी में आपने पास किया है उसको रिप्लेस करता है और इसके अंदर आप क्या करोगे, जो भी लिखोगे वो यहाँ पे डिस्प्ले होता है, ठीक है। आप इसके अंदर कोई भी HTML के टैग्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है, HTML का कोई भी टैग यूज़ कर सकते हो या फिर ऐसे ही डायरेक्टली टेक्स्ट यूज़ कर सकते हो। तो ये डिफरेंस है, याद रखना। आई फ्रेम में अगर आपने एस आर सी का जो भी यहाँ पे एस आर सी भी डाला है, एस आर सी डॉक भी डाला है, तो वो क्या करेगा, एस आर सी डॉक को पहला प्रेफरेंस देगा, भाई इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा बोलेगा है, क्योंकि हो सकता है ये उसका सगे वाला होगा, माइट बी, ठीक है। तो आप जिस जिस एस आर सी डॉक लिखोगे तो एस आर सी को इग्नोर मारा जाएगा और एस आर सी डॉक का जो भी एलिमेंट है वो डिस्प्ले किया जाएगा। और मैं अगर एस आर सी डॉक को यहाँ से निकाल देता हूँ तो देखोगे तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे डिस्प्ले हो जाता है, जैसा था वैसा ही। ऑलराइट गाइस, तो ये हो गया आपका आई फ्रेम कंप्लीट। अब आ जाते हैं हम वेब होस्टिंग की तरफ। वेब होस्टिंग क्या होता है, ये लास्ट टॉपिक है, इसके बाद आपका जो है ये एंड हो जाएगा। What is web hosting? Web hosting देखो, एक ये HTML का पार्ट नहीं है। वेब होस्टिंग होता है आपके वेबसाइट को आप इंटरनेट पे कैसे अपलोड करोगे, इंटरनेट पे सब दुनिया के दुनिया तक कैसे बताओ बताओगे आपने जो वेबसाइट बना ली है वो लोगों को कैसे पता चलेगा, राइट। आप क्या करते हो, जो HTML files and all है उसको बनाने के लिए, उसको स्टोर करने के लिए आप क्या करते हो, अपने कंप्यूटर में स्टोर करते हो, राइट। वैसे ही आपको ये जो है आपके वेबसाइट की फाइल्स एंड फोल्डर्स रहेंगे उसको स्टोर करने के लिए इंटरनेट पे कुछ तो स्पेस लगेगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इंटरनेट पे स्पेस खरीदना पड़ता है, ठीक है। तो इंटरनेट पे स्पेस कहाँ से मिलेगा, तो अलग-अलग वेबसाइट है, जैसे गोडैडी हो गया, होस्टिंगर हो गया, ये सारी वेबसाइट्स होती हैं जहाँ से आपको स्पेस मिलता है, वहाँ पे जाके आपको स्पेस खरीदना पड़ता है। तो कुछ कुछ वेबसाइट जो होती हैं स्पेस फ्री में देती है, कुछ लिमिट तक क्या होती है वेबसाइट में स्पेस फ्री होता है। कुछ लोग क्या होते हैं चार्जेस देते हैं, जैसे आपको डेडिकेटेड चाहिए, आप क्या उसके लिए आपको चार्ज किया जाएगा, ठीक है। तो वेब होस्टिंग यही होता है कि आप क्या करते हो, अपने वेबसाइट को इंटरनेट पे होस्ट करते हो। वेब होस्टिंग मतलब वेबसाइट को होस्ट करना कहाँ पे, इंटरनेट के ऊपर। Okay, in this chapter we have seen how to create website, but just creating website is not sufficient, right? One has to make the website available on the internet. सिर्फ वेबसाइट क्रिएट करना सफिशिएंट नहीं, उसको इंटरनेट पे डालना भी इंपॉर्टेंट है। These page, okay, these web pages has to be stored in the web server that is that is connected to the internet. तो जो वेब जहाँ से हम लोग स्पेस खरीदते हैं, जैसे हम लोग अपने अपने लोकल मशीन में सारे फाइल्स एंड फोल्डर रखते हैं, राइट, तो वो हमारा लोकल सर्वर है। वैसे ही हमको क्या करना पड़ेगा, एक वेब सर्वर मतलब एक वेबसाइट, अपने वेबसाइट के लिए एक सर्वर खरीदना पड़ेगा। वहाँ से हम लोग क्या करेंगे, अपने फाइल्स एंड फोल्डर को डालेंगे तो वो इंटरनेट पे दिखेगा। तो उसके लिए हम लोग को वेब सर्वर की जरूरत पड़ेगी। Okay, to be made available to others, जिससे सब लोग देख सकते हैं हमारे अलावा भी। What is web hosting? Web hosting is the service providing storage space. Web hosting क्या करता है, एक स्टोरेज प्रोवाइड करता है, यहाँ पे अपने फाइल्स, फोल्डर्स, Images सब ऐड करते हो। The website is made available on the internet with the help of web hosting. जो वेबसाइट अवेलेबल होता है इंटरनेट किसके थ्रू होता है, वेब होस्टिंग के। ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ी है, सेम चीज़ मैंने वही समझाई आपको। अब देखो वेब होस्टिंग के भी टाइप्स होते हैं, जैसे कि शेयर्ड होस्टिंग, फ्री होस्टिंग और डेडिकेटेड होस्टिंग। अब शेयर्ड होस्टिंग मतलब क्या होता है, एक ऐसा होस्टिंग होता है जैसे कि आपने होस्टिंग खरीद लिया, स्पेस खरीद लिया, उसमें आप बहुत सारे वेबसाइट्स आप होस्ट कर सकते हो, मतलब मल्टीपल लोग उस उसको शेयर कर सकते हैं। मतलब क्या करेंगे, चार पांच लोग पैसा मिला के एक शेयर्ड होस्टिंग कर लेंगे, उसमें उसमें क्या कर सकते हैं, दस पंद्रह वेबसाइट एक साथ होस्ट कर सकते हैं, उसको बोलते हैं shared hosting. It is cost effective, it give domain name to your website. Okay, तो ये क्या करता है, कॉस्ट इफेक्टिव होता है, इससे हम लोग को डोमेन नेम मिल जाता है अपने वेबसाइट का। डोमेन नेम क्या होता है, ये मैंने आपको इलेवन में पढ़ाया हुआ है, आपने पढ़ा नहीं पढ़ा है कि नहीं पता नहीं। डोमेन नेम मतलब क्या होता है, जैसे हर एक घर का एक एड्रेस होता है, राइट, हर एक घर का अपना अपना एक एड्रेस होता है, वैसे ही वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए हमको क्या मिलता है, एड्रेस मिलता है, जिसे हम बोलते हैं डोमेन नेम, राइट।
तो ये जो वेबसाइट है ये इस एड्रेस पे, इस वेब सर्वर पे स्टोर है, उसके, उसके लिए हमको एक डोमेन नेम मिलता है। उस डोमेन नेम से हम लोग क्या कर सकते हैं, उस वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे गूगल डॉट कॉम क्या है, एक डोमेन नेम है। Facebook डॉट कॉम क्या है, एक डोमेन नेम है। ऑलराइट, ई बाल भारती एक डोमेन नेम है। ऑलराइट, ये जैसे W W W dot Google dot com search करते हो तो वो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है डोमेन नेम का आपका। फ्री होस्टिंग मतलब कुछ ऐसे वेबसाइट है जो आपको फ्री में देते हैं कुछ लिमिट तक। There are some hosting website which provide some free hosting for the website for limited period of time. Okay, जैसे 30 दिन का ट्रायल या 100 दिन का ट्रायल या कुछ कुछ वेबसाइट एक एक जीबी फ्री देती है आपको होस्टिंग का स्पेस। डेडिकेटेड होस्टिंग मतलब भाई साहब आपका जैसे गूगल क्या यूज़ करता है, डेडिकेटेड होस्टिंग करता है, मतलब सिर्फ वहाँ पे गूगल की वेबसाइट ही होस्ट होगी, ऐसा होगा। जैसे आपने सर्वर खरीदा, सर्वर का स्पेस खरीदा, वहाँ पे सिर्फ अपना एक ही वेबसाइट आपका चलेगा वहाँ पे, उसे बोलते हैं dedicated hosting. Okay, you can buy your own server space but it is most expensive way to publish your website, though it is more expensive but it is given a lot of control. मतलब आप खुद का गो डैडी जाके खुद का सर्वर खरीद सकते हो वहाँ पे जाके। गो डैडी नहीं, बहुत सारे हैं, जैसे कि अमेजॉन वेब सर्विसेज हो गया, एजोर हो गया, उसके बाद और भी बहुत सारे एक्चुअली ला 100, 200, 300 ऐसे बहुत सारे वेबसाइट हज़ारों में है, आप जाके वहाँ से खरीद सकते हो। ऑलराइट, तो ये हो गया आपका चैप्टर ख़त्म यहाँ से। इसके बाद आप खुद से थोड़ा पढ़ाई करो, इसमें ये सारी चीज़ें जो मैंने पढ़ाया है वही सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिखेंगी। The O L tag is defined as, बताओ क्या होता है ओ एल टैग का, क्या डिफा-, क्या डिफाइन करता है, बताओ फटाफट सब लोग बताओ। O L tag defined as कौन सा टैग, ओ एल टैग क्या होता है, फटाफट कमेंट्स में लिखो। The unordered list is created using which tag, unordered list किस टैग से क्रिएट किया जाता है? Very good, ordered list. Unordered list कौन से टैग से क्रिएट किया जाता है वो भी आप कमेंट में फटाफट बताओ। एक दो क्वेश्चन हम लोग ऐसे ऊपर ऊपर से देखते हैं, बाकी आप खुद देखोगे तो आपको याद आ जाएँगे। Very good guys. The dash property use set position of an element, कौन सी प्रॉपर्टी होती है जिसे हम लोग एलिमेंट का पोजीशन सेट करते हैं? कौन सी प्रॉपर्टी से हम लोग एलिमेंट की पोजीशन सेट करते हैं? सब कुछ देखो इसके अंदर ही दिया गया है। The float property define the dash of the content. Float property क्या डिफाइन करता है? Float property define the dash of the content, क्या डिफाइन करता है? ये सब फटाफट फटाफट कमेंट में लिखो। उसके बाद थोड़ा सा ये देखते हैं हम लोग, फिल इन द ब्लैंक्स के अलावा इसमें मल्टीपल चॉइस भी दिया है क्या? हाँ, इसमें मल्टीपल चॉइस भी देख लेते हैं एक बार, सिंगल करेक्ट आंसर भी देख लेते हैं।
Right guys, you are going very good, मतलब समझ में आ रहा है आपको सब कुछ जो मैंने समझाया है। Okay, dash element is use to create a link, linking image. कौन सा ऐसा एलिमेंट है जिससे हम लोग लिंकिंग इमेज क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि इमेज के अंदर क्लिक करने पे वो क्या होगा, दूसरे पेज पे जाएगा। IMG tag, TD tag, map tag या use map tag. Single correct answer for the given option, एक ही करेक्ट आंसर है इसका। Dash tag is use as a embed audio file for an web page. Sound tag use होता है, ऑडियो टैग यूज होता है, या फिर वीडियो टैग या एम्बेड टैग। बोलो फटाफट। डैश एलिमेंट पूछा है, एलिमेंट यूज मैप एक एट्रीब्यूट है, ये गलत है, ये देखो एट्रीब्यूट दिया है, ये गलत है, समझे? आपको कंफ्यूज कैसे किया जा रहा है यहाँ पे, आपको एड़ा कैसे बनाया जा रहा है। ये यूज मैप एक एट्रीब्यूट है भाई लोग, यूज मैप एट्रीब्यूट है, यहाँ पे टैग बनाया है, टैग नहीं है। यूज मैप क्या है, टैग नहीं है, ठीक है। टीडी क्या होता है, वो टेबल डेटा में होता है, इमेज सिर्फ इमेज में यूज होता है। आप मैप टैग यूज करोगे तभी तो लिंक करे क्रिएट होगा इसके अंदर, ठीक है। मैप से ये एट्रीब्यूट नहीं है, देखो ये क्या है, टैग है, टैग आप, लेकिन ये क्या है एक्चुअली में एट्रीब्यूट है, बट यहाँ पे एज अ एट्रीब्यूट टैग दिया है, तो ये आपको कंफ्यूज किया जा रहा है। ये चीज़ ये ध्यान में रखोगे तो आपको समझ में आएगा। सिर्फ यहाँ पे यूज मैप लिया रहता तो थोड़ा सोचने पे आप मजबूर हो जाते हैं। Alright, the client side image map can be created using two elements. ये क्या है, मल्टीपल चॉइस है, यहाँ पे टू करेक्ट आंसर आप दे सकते हो। तो यहाँ पे देखो इमेज मैप करने बनाने के लिए कौन से ऐसे दो एलिमेंट यूज किए जाते हैं, एलिमेंट की बात हो रही है, एट्रीब्यूट नहीं। कौन से ऐसे दो एलिमेंट यूज किए जाते हैं? क्या इमेज, इमेज टैग होता है क्या? ऐसा इमेज नहीं होता, I am G tag होता है। यूज मैप टैग होता है क्या? नहीं, एट्रीब्यूट होता है। सर्वर टैग होता है क्या? नहीं होता है। पहला एरिया टैग होता है, यस एरिया टैग, और कौन सा मैप टैग, ये दो ही होते हैं यार, ठीक है। तो देखो यहाँ पे आपको एलिमिनेट करना है, एलिमिनेट कैसे करना है, यूज मैप आपने देखा रहेगा, कोई कोई यूज मैप लिख के आएगा, भाई यूज मैप कैसे होगा, यूज मैप एक एट्रीब्यूट है, यहाँ पे आपको ऐसा दिया है तो ये टैग बन जाता है। तो क्या यूज मैप का टैग है क्या? नहीं है। सर्वर टैग आपने पढ़ा क्या? नहीं है। इमेज टैग नहीं होता, I M G tag होता है, ठीक है। ऑलराइट, तो ये सारे हो गए आपके। देखो आप देखोगे तो खुद समझ में आएगा, ऐसे ही चीज आपको क्या करना है, ये सब चीज़ें एलिमिनेट करनी है। ऑलराइट, देखो इनपुट टाइप इमेज, इससे क्या बनता है, इसका मैच किससे होगा बोलो? इंसर्टिंग एन इमेज नहीं, सिर्फ इमेज इंसर्ट करने के लिए हम लोग आईएमजी टैग यूज़ करते हैं, तो इसको ऐसा हो जाएगा। अगर इमेज के साथ बटन बनाना है तो हम लोग क्या करेंगे, इसको यूज़ करेंगे, right, IMG as a submit button. Alright, use map क्यों यूज़ किया जाता है? Use map client side image map के लिए हम लोग यूज़ करते हैं use map, client side image mapping के लिए। यूएल क्यों यूज़ किया जाता है? बुलेट लिस्ट के लिए यूज़ किया जाता है। कलर्स क्यों यूज़ किया जाता है? कलर्स CSS प्रॉपर्टी होती है। ऑलराइट, इजी है, राइट। अब देखोगे या ये अगर जिसने मेरा पूरा लेक्चर अटेंड किया तो अब आप, आप खुद से अगर करोगे तो आपको समझ में आएगा कि सारी चीज़ें क्या है। तो गाइज इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। आपके कोई भी डाउट, कोई भी प्रॉब्लम, Telegram ग्रुप ज्वाइन करो, वहाँ पे सारा आपको मिल जाएगा, सारा जो भी चीज़ें हैं। Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे सब कुछ मिलेगा गाइज। और Telegram का लिंक मैं डाल देता हूँ आपको, Telegram का लिंक मैं चैट में डाल देता हूँ। Telegram पे ज्वाइन हो जाओ, सारे अपडेट्स सारे सब कुछ वहाँ पे ही मिलेंगे आपको। ये मेरा Telegram का लिंक है, फटाफट सब लोग Telegram ज्वाइन करो। जितने भी नोट्स, जितने भी वीडियो के नेक्स्ट लेक्चर के अपडेट्स, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सब कुछ आपको Telegram पे मिलेगा। ऑलराइट, तो गाइस इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मोस्टली आज ही नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट लेक्चर होने वाला है। ऑलराइट, तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.